और आ कि नमस्कार दोस्तों मैं दिख विजय संग आप सब का बहुत स्वागत करता हूं दिख विजय एकुनॉमिक से आप लोग कैसे चल लिए है आपकी जीत की तैयारी दोस्तों मैं आज का वीडियो एक बहुत ही बेसिक कोंसेप्ट के ऊपर बनाने वाला कई बार उसे बच्चे पूछते हैं कि sir what is different between economics and economics जब हम competition में जाते हैं तो कहा जाता है Indian economy के पूछे जाएंगे और जब हम academic में पढ़ते हैं तो हम economics को पढ़ते हैं तो actually earth सास्त और earth बेवस्था में क्या फरक है दोनों के subject matter क्या है दोनों के scope क्या है दोनों किसके उपर focus करते हैं sir इसको clear कर दिजे तो दोस्तों इस basic वीडियो में मैं ये बताऊंगा कि earth बेवस्था और earth सास्त एक दूसरे से अलग कैसे है दोनों के subject matter क्या है दोनों में पढ़ते क्या है और basically economy जो है जो economy है उसके constraints कौन से है और वो कितने प्रकार की होती है इस बहुत ही मातोपूर वीडियो को बिल्कुल last तक देखिए और अगर दिगवीजाई एकनॉमिका को आपने subscribe नहीं किया है तो दिगवीजाई एकनॉमिका को subscribe करिए ताकि economic related high quality की वीडियो आपको मिल सकें और आपके नामी में बहतर कर सकें तो दोस्तों आईए हम चलते हैं और बात करते हैं कि दोनों के वीच फरक क्या है एक है economics एक है economics अर्थ सास्थ और दूसरा है economy अर्थ बेवस्था जब दोस्तों हम economics की बात करते हैं अर्थ सास्थ की बात करते हैं और जब हम अर्थ बेहुस्था की बात करते हैं तो basically उस models and theory के implication की बात application की बात कर रहे होते हैं जो उसका एक practical side होता है Actually हम economics में, अर्थ सास्थ में ये रेखते हैं कि कोई जो economic agent है उसका behavior, उसका activities क्या है Actually economics ये सिखाता है कि कोई भी economic agent चाहे वो कोई individuals हो, चाहे वो forms हो, चाहे वो government हो वो actually किस तरीके से अपनी जो इसकार्च factor of production है जो उत्पादन के सिमित सादन है उसका सबसे बहतर प्रयोग करे जिससे की satisfaction label, welfare का label सबसे ज़्यादा हो तो actually जो meaning के रूप में देखिएगा तो economics एक ऐसा science है या फिर आप इसको ऐसा जो है, social science बोल सकते हैं जो studies करता है, behavior and activities of any individual, किसी एक व्यक्ति का individual या फिर forms का, या फिर government का जो अपने सिमित सादनों के द्वारा maximum production को प्राप्त करने का प्रयास करते हैं इसका मतलब यह हुआ, जो यह सास्त्र है जो एक बिधा है, यह सिखाता है उस models and theory को, जिसके आधार पे किसी देश के लोग, फर्मे, उद्दोग या सरकारे अपने साधनों को अच्छे से यूज करते हुए maximum production प्राप्त करें जिससे कि उनका satisfaction का level बहतर हो सके तो कुल मिला जो लागे, जो economics हो गया, वो एक science हो गया एक संगठित ज्यान हो गया जो कि दिखाता है लोगों के फर्मों के फर्म्स के या government के behavior को उनके activities को, जो उनके संसाधन मौजूद है सिमित संसाधन, आप जानते हैं कि किसी भी व्यक्ति, समाज, देश की जो अवसेक्ताओं है, वो unlimited है लेकिन उस अवसेक्ताओं को fulfill करने की जो साधन है, वो limited है पापा आपको देते हैं 4000 रुपे महीने में और करते हैं बेटा जाके जीलो अपनी जिन्दगी अरे हमको तो 40,000 रुपे महीने चाहिए, लेकिन आप उस 4000 रुपे का सबसे 72 रुपियों करते हैं ताकि आप अपने satisfaction को बहा दे, आप ये decide करते हैं कि 4000 रुपे में मुझे books purchase करनी है 4000 रुपे में मुझे बिजली का धिल वरना है, या 4000 रुपे में मुझे mobile purchase करना है It depends upon you, this is preference order decided by you Economics ये सिखाता है कि हमारे limited resources का सबसे बहतर preference order क्या होगा हमारी activities क्या होगी, हमारा behavior क्या होगा, जिससे हम अपने satisfaction को बढ़ा ले लेकिन जग दोस्तों हम economy की बात करते हैं और तब ब्यवस्था की बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि actually किसी specific region में, किसी समाज या देश में किस तरह की economic activities हो रही है किस तरह के आर्थिक क्रिया कलाप कर रहे हैं जब हम आर्थिक क्रिया कलापों को किसी geographical space में, किसी समुदाय या देश में देखते हैं तो उस समुदाय देशिया छेत्र को हम एकोनॉमी करते हैं। इसका मतलब एकोनॉमी में एक behavioral part आ गया कि economic activities किस तरह से हो रही है। आर्थिक क्रिया कलाब किस तरह से हो रही है। आर्थिक क्रिया कलाब का मतलब वहाँ पे actually किस तरह से production हो रहा है। किस तरीके से production का distribution हो रहा है। और किस तरीके से इसका consumption हो रहा है। जब हम यह देखते हैं कि किसी समाज में बहवारी कस्तर पे उत्पादन का उत्पादन वितरण और उप्यो किस तरह के से हो रहा है। उसका pattern क्या है। तो उस अस्थान बिसेश के activities को हम economic activities कहते हैं। हम उसको हम economy कहेंगे। जब हम देखेंगे कि किसी रीजन में agriculture कैसे हो रहा है। इंडस्ट्री में किसी का production हो रहा है। या फिर उनका trade distribution कैसे हो रहा है। तो इस application को इस behavioral part को हम economy कहेंगे। तो परिभासा के रुप में मीनिक के रुप में आप समझ गये हैं कि economics एक science है, एक संगठित बहवारिक knowledge है जो दिखाता है कि individual firm या government किस तरीके से अपने behavior या activities को करते हैं। जिससे minimum या फिर जो limited resource है उसका सबसे बहतर यूज किया जा सके। जबकि अर्थ डिवस्था एक economic activities से संबंदित है किसी एक अस्थान विशेज से एक region विशेज से या geographical area या देश से। दूसरा प्रसन है कि actually ये है क्या तो जो economics से दोस्तों basically ये models and theory हैं। आप देखते हैं कि किस तरीके से decision किया जाए। उसके लिए growth क्या होगा। उसके लिए हम models बनाते हैं थीरी बनाते हैं। हम देखते हैं कि कोई देश किस तरीके से growth कर सकता है। उसके factor आप production से किस तरीके से हम बहतर यूज कर सकते हैं। तो उसके ओपर different type के models बनाते हैं और theory बनाते हैं। तो basically जो economics है related with models and theory वहीं पे जो economy हैं। उस models और theory का बहवारिक प्रियोग है। बहवारिक जो है उसका प्रियोग है। मतलब उसका implication है। इसी models and theory का अगर आप देखेंगे ये बहवारिक प्रियोग क्या है तो economy है। जब आप models and theory परते हैं तो economy में आप यूज करते हैं। उस models theory को कि किस तरीके से agriculture हो, किस तरीके से industry हो, किस तरीके से trade हो। तो एक जहां बिलकुल models हो रहा है, दूसरा उसका बहवारिक रूप हो रहा है। अब प्रसनेक ये focus किस पे करता है। ये focus करता है कि उत्पादन के साधनों के बहतर उपयोग के लिए हमारा decision क्या होगा। ये प्रियोग करता है economy कि उत्पादन के साधन का समाज में बितरण कैसा है। कि किस तरीका decision लेगा एक economic agent। आप लोग पढ़े होंगे तो बिल्कुल पहले ही हम लेजंशन लेते हैं कि जितने भी economic agent है R.R.Wesner सभी बहुत धीक है। यहाँ पे हम देखते हैं कि फोकस करते हैं कि economic agent decision कैसे ले रहा है। हम यहाँ पे देख रहे हैं कि उस economy में factor आप production का किस तरीके से वितर है। कुल विला जुला के जब आप पढ़ते हो तो आप पढ़ते हो Indian economy लेकिन आप पढ़ते हो micro economics आप पढ़ते हो public economics लेकिन आप पढ़ते हैं Indian economy, industrial economy तो दोस्तों बस इतना समझ लो जहां models and theory की बात आ रही है वो economics है। जहां उस models and theory का अनुप्रियोगारा है उसका applied farmer उसका अनुप्रियोगारा है वो economy है। हम economy में देख रहे हैं कि किस तरीके से उत्पादम हो रहा है, उसका किस तरीके से भितरह हो रहा है, उसका किस तरीके से उपभोग हो रहा है। आप Indian economy में क्या पढ़ते हैं, agriculture पढ़ते हैं, industry पढ़ते हैं, trade पढ़ते हैं, consumption का pattern पढ़ते हैं, investment का pattern पढ़ते हैं। तो ये जो चीजे हैं वो स्थेरी एंड मॉडल्स का अनुप्रियोग हो गया और साथे साथ एकोनामी में हम ये भी देखते हैं कि एकोनामी में किस तरीके से फ्रेक्टर आप प्रोडक्शन या जो रिसोर्स है उसका एलोकेशन हो रहा है अब मैं यहाँ पे जो कुछ बहुत ही इंपोर्टेंट प्रसन पूछे जाते रहे हैं उसके उपर आपको फोकस कर दूँ क्योंकि ये लेक्टर बहुत बढ़ा हो जाएगा इसलिए मैं इस लेक्टर को आगे भी एक लेक्टर बनाओंगा थोड़ा सा इसको हम दो भागू में भी भाजित कर दे हुए पहले मैं बता रहा हूँ जो एकोनामी है जो अर्थ व्यवस्था है एकोनामी है जो अर्थ व्यवस्था है उसके पार्ट कौन कौन है इसके बिसे में मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ इकोनामी का मतलब क्या हो गया दोस्तों अर्थ व्यवस्था हो गया अब जो ये अर्थ व्यवस्था है इकोनामी बिसिकली इसके दो तरीके से आप इसे डिवाइट कर सकते हो एक को आप कहते हो capitalist economy capitalist economy capitalist economy का हो गया पूजी वादी अर्थ व्यवस्था हिंदी पूजी वादी अर्थभेवस्ता और दूसरा एक और आ गया दोस्तों एको कहते हैं हम socialist economy और इसके लिए जो हिंदी सब्द यूज किया जाता है समाजवादी अर्थभेवस्ता समाजवादी अर्थबे उस था अब इन दोनों में क्या फरक है आई ये इस पर बात करें कि वोगी बहुत ज्यादा प्रस्म इसके उपर पूछे जाते रहे है देखें कैपिटलिस्टिक नामी का जो प्रडेता रहा है वो रहा है युएस ओके ना आप देखते हैं जो सयुक्तवाज अमेरिका रहा है युनाइटेड इसके अमेरिका वो कैपिटलिस्टिक का जो है मुख्या रहा है अगुआ रहा है इसी तरह चाइना साउथ कोरिया यह जो देश रहे हैं यह जो है आगे लेके गए हैं समाज वात तो आएक कैपिटलिस्टिक की बात करें प्रतिक व्यक्ति अपने जो है कल्यान को कैसे अधी करें यहां पर फोकस पॉइंट होता है इंडिविजिवल इंट्रेस्ट को किस तरह प्रतिक व्यक्ति अपने को सैटिसफाइड कर रहा है यहां पर जो इसका अब्जेक्टिव है वो है सोसल वेलफेर समाजी कल्यान होती है free market कि बेश्टिक नामी होती है और जहां पे समाधिवाती अर्थिवेवस्था की बात करेंगे बैसिकली यह गौर्वर्मेंट बेश्टिक नामी होती है अब बहुत ध्यान से समझेगा देखिए मैंने कहा अर्थिवेवस्था के दो रूपों के बात करें एक कैपिटलिस्टिक नामी दूसरा सोसलिस्टिक नामी दोनों में जो अंतर है वो इसके उपर है कि किसी देश में उत्पादन के साधन तथा resources के उपर किसका ownership है और उस पे control और management किसके उपर है देखिए जो मैंने का capitalist की नामी जिसमें आप US की बारवा नाम सुनते हैं ऐसा देश जहां उत्पादन के साधनों factor of production और जो resource है उसको market के हाथों में सौपाग गया और market को ये power दिया गया कि वो decide करे कि कि कितना production होगा cover production होगा और किस वस्तु का production होगा determined by market free market based इपना में प्रतेक वे अपना कल्यारादी करना चाहता है वो ध्यांस सुनिए रहा है इसमें जो producer है वो चाहता है कि अपना interest जादा हो consumer चाहता है मेरा interest जादा हो और इसमें जो mechanism है जो इन दोनों के बीच में एक दूसरे को satisfied करेग और मार्केट है मार्केट जो है दोनों के बीच में कड़ी के रुप में काम करेगी और दोनों के satisfaction को अधिक करने का प्रयास करेगी यहाँ पे जो demand होगा उसके guiding production होगा इसमें government interview नहीं करेगी कि किस चीज का production हो कितना production हो उसकी cost क्या हो यह सारी चीज़ें किस चीज का production हो क कितना production हो और production की cost क्या हो all are determined by market forces market forces की जब मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर यह करता हो कि demand जिस चीज की जादा होगी उसकी जादा production होगी और दूसरे बहुत ध्यांस सुनिएगा अगर किसी चीज की market demand high है बहुत ध्यांस सुनिएगा अगर market demand high है तो उस product के prices enhance हो जाएग तो market क्या करेगा उस goods and services का production high कर देगा उत्पादन जाता हो जाएगा और जब goods and services का उस बस्तूर सेवा का production high हो जाएगा तो अपने आप वो goods and services की जो प्राइस है वो लो हो जाएगी देखिए यह self-correcting measurement है एक self-correcting mechanism है जिसमें बाजार सब कुछ कर लेता है एडम स्मित साब 1776 में किताब लिखते है अगर इंडिविज्वल इंट्रेस्ट से प्रिरित होता है तो प्रतेक व्यक्ति अपना करना अधिक करना चाहता है तो यहाँ पे जो market best system है वो best है market जो best system है जो बाजार पढ़ा ली है वो क्या करेगी एक individual hand के रुप में काम करेगी बहुत ध्यान से सुनिएगा the terms in visual hand address हाथ determined by produced by Adam Smith साहब Adam Smith करते है जो बाजार है और जो बाजार का address हाथ है वो सब कुछ ठीक कर लेता है देखें बाजार का address हाथ का मतलब है power of demand and power of supply बहुत साधा important होता है market सब कुछ कर लेता है आपके देखें होंगे अभी दो साल पहले दाल की किमिते 200 रुप्य हो गई थी 200 रुप्य हो गई थी तो अगले बाद दाल का production बहुत हुआ production बहुत हुआ तो फिर prices नीचे चलिए यह जो automatic correction है वो government नहीं कर रही है यह market कर रहा है market सब कुछ सही कर देता है market में एक छुपी वी power होती है जो self correcting करती है मतला चीजों को अपने आप व्यवस्थित कर लेती है आटो करेक्ट कर लेती है इसी demand and supply के power को ही Adam इसमें सहाब individual hand करते है देखें जो capitalist नामी है वो इसी individual hand या प्री market प्रडाली के उपर काम करता है इसमें government का production के उपर, consumption के उपर, distribution के उपर management उतना नहीं होता है बहुत कब limited management होता है government ये manage करता है कि actually जो private खिलाड़ी है जो private players है वो जो प्रतियस परदा करें वो rational प्रतियस परदा करें और consumer को कहीं से भी कोई problem ना create करें, actually production distribution क्या हो ये तो decide करेगा private player लेकिन government ये decide करेगी कि free competition हो और कहीं इस competition में consumer का hit जो है adversely effect नहीं हो, तो कुल निलाजुला के जब हम कहें उत्पादन के साधनों के उपर private sector का control हो, resource पे हो और government जो है एक limited role play करें तो इसको हम कहते हैं capitalism, दूसरा इसका उल्टा है socialist, socialist का मतलब होता है कि जब हम उत्पादन के साधनों पे government का नियंत्रण मालें, जब resources को पर government का नियंत्रण मालें, और कितना production हो, किस चीज का production हो, उसके prices क्या हो, are regulated by government authority, जब government authority ये decision करे कि क्या बने बनेगा, कितना बनेगा, इसका उत्पादन कैसे होगा, उसकी कास्ट कम रखनी है, या फिर ज़्यादा रखनी है, लोगों को रोजगार कैसे देना है, poverty elevation कैसे करना है, लोगों को किस तरीके से एक net safety wall में हमनों रखे, किस तरीके से एक net security उनको provide करें, ताकि समाज का जो त जाता है, समाज में equally distributed factor of production, दिखें, यहाँ पे दो सब्द आप लोग सुने होंगे, socialist economy में, एक socialism की बात आप करते हैं, और एक communalism की बात करते हैं, दोनों ही इसी प्रणाली से बात की जाती है, और दोनों को left का आ जाता है, जाहें आप socialism की बात करें, चाहें, communism की बात करें, दोनों काते हैं left, इसलिए left काते हैं, क्योंकि दोनों का मानना है कि government का भियोध होना चाहिए, government का production के उपर, distributions के उपर, ओके न, क्या होना चाहिए, government का जो है, socialism और communism में, government का जो है, उसके उपर अधिपत्य होना चाहिए, तो यहाँ पे socialist economy में, welfare महत्वपूर होता है, social welfare ज के साधनों के उपर, या फिर उसके production के उपर, distributions के उपर, government की authority है, market इसमें बहुत कम role play कर रहा है, देखें, यहाँ पे बात यह होई, कि एक government की बात कर रहा है, sector की, और एक private market, दोनों के बीच एक और भी economic की बात होती है, that is mixed economy, जैसे भारत को कहा जाता है, कि India is the best example of mixed economy, और private दोनों आ जाएं, तो ऐसे में एक तीसरी अर्थ व्योस्था उबर के सामने आती है, जिसको हम mixed economy या मिस्टित अर्थ व्योस्था करते हैं, भारत जो है, मिस्टित अर्थ व्योस्था का सबसे बहतर example दुनिया में माना जाता है, ऐसा क्यों दोस्तों, भारत दुनिया म सबसे बहतर quaardination ہے, समन में है, यहाँ पे आपको ऐसे भी सेक्टर मिलेंगे, जो बिल्कुल government के हाथ हमे है, आपको कुछ ऐसे भी सेक्ćर मिले जो बिल्गुल प्राइवट सेक्ٹर में और कुछ ऐसे भी मिलेंगे जो दोणों के क्वाडिनेशन से चलने होते इसी प्रडालीमिक्स्ट इकोनामी होती हैं जिसमें कौाडिनेशन आप प्राइवेट और गोर्रमेंट जिसमें कैपिटलिज़न और Socialist का सबसे बहतर Coordination हो इसमें तीन एरिया पाए जाएंगे पहला एरिया वो होगा जो Fully Private के अंतरकत काम करेगा दूसरा एरिया वो होगा जो Government का अंतरकत काम करेगा और तीसरा एरिया वो होगा जो दोनों के Coordination से मिलके काम करना होगा जैसे मैं Example के रुप में बताता हूँ कि इंडिया सबसे बहतर Example क्यों है अगर आप Education की बात कर लें तो Education में Government के College है Central University है राजियों के अपनी डिग्री Colleges है Primary Schools भी है लेकिन आप यहाँ CMS भी देखते हैं यहाँ Jaipurya भी देखते हैं तो यहाँ पर अमबाली का exude भी देखते हैं तो यहाँ पर Government भी है प्रांबेट भी दोनों का Coordination है आप Health में आजाएगे Government भी देख रहे हैं आप SPI को देख रहे हैं आप EMS को देख रहे हैं दूसरी तरह Climate में आप lith guard को भी देख रहे हैं आप Apollo को भी देख रहे हैं, आप MEDANDA को भी देख रहे हैं, दोनों ही हैं, अगर सिर्फ Government की आप बात करिए, तो railway में आप Government को देख रहे हैं, Atomic Energy में देख रहे हैं, Space में देख रहे हैं, और सिर्फ Private में देखे हैं, तो आप लगभग लगभग यो चीज आपके सामने देख यहाहें इसेरी इक विंश्रा जेह बहुत बहुत है। टीसरी एरिए इंडिया बहुत बहुत doing육 गानी का मिषरिओ न मिश्डिक नामी का। मेरा दोस्ट is के interview में गया तो इससे ही पूचा kept बड़े मजदार आईए उसकी चर्चक ने मेरा दोस्त आईएस के इंट्रिवू में गया तो उससे यही पुछा गया कि आप ये बताओ कि capitalist और socialist economy क्या होती है और mixed economic है उन्होंने बहुत अच्छे से बताया जो मैंने आपसे चर्चक किया तो उसने कहा कि mixed economy वो है जिसमें government और जिसमें government और private का coordination हो तो बोड़े ने पूछा कि आप example है ये capitalist economica तो उसने इवेश से का नाम ले लिया आप पैसिमी यूरोपी देशों का नाम ले लिया और जब उसने socialism की बात की तो आप जानते हैं चाइना जो है South Korea है ओके ये जो देश है ये जो बेसिकली जो है आपके socialism पे चलते हैं तो बोड़े ने पूछा कि दुनिया के सभी देशों में एक बहुत बड़ा private sector है तो छोटा government sector तो ही लाइक कि जाम पली है ऐसा तो बोड़े ने कि बाट इसका मतलब इक नामी है क्योंकि दोनों में कोई देश ऐसा है नहीं जिसमें सिर्फ government यह और दूसरा कोई भी ऐसा देश नहीं जिसमें सिर्फ प्राइवेट हो government नो इसका मतलब दुनिया के सारीक नामी मिक्षिक नामी है तो यह वतरे हैं नहीं सोसलीजर में भी बड़ा गवर्मेंट होगा तो छोटा प्राइबेट होगा लेकिन जो सबसे महत्तोपूर है वह आप यह समझेए कि जब तक कोई देश अपने पालियमेंटरी प्रोसीजर से अपने सेल्फ को डिक्लियर न कर दे कि वी आर मिक्षिक नामी तब तक आप उसे म मोलोपुली स्टेबलिस नहीं होने देंगे हम सरम की सुरक्षा करेंगे हम जो है उत्पादन के साधनों को समाजी करण की बात करेंगे इसका मतलब हम बैंकों का देखिए बीमा को बिल्कुल नेसनलाइज करके रख़्े हुए हैं हमने सरम के सोसर को रोकने का पूरा प्रया कर सकते हैं इसका मतलब दुनिया के तमाम मिक्स्ट एकनामी को आप नहीं कहेंगे क्योंकि उन्होंने प्रस्ट पूछे जाते रहे हैं एक वीडियो और भी मैं बताऊंगा जिसमें बताऊंगा कि एकोनोमिक्स क्या है उसके ब्रांच कौन कौन से है उसको किस तरीके से है तो इसको मैं नेक्स वीडियो पे रखूंगा नहीं तो यह वीडियो बहुत बढ़ा फोट हो जा रहा था इस वीडियो में हमने अपने आपको केनित रखा है इकोनोमी के उपर एकोनौमिक्स का वीडियो तो नक्ष पूरे छब्दाओं के साथ जो भगवाल में आपको छब्दा दिये उसको इसी बार यूज कर लीजिए इसी जन्व में यूज करिए यही बहतर समय है समय को पहचानिए समय को रिस्पेक्ट करिए समय आपका बहुत रिस्पेक्ट करेगा समय को रिस्पेक्ट नही करेगा तब पच्टाए क्या हो जब चिडिया चुक गई खेट अभी समय है चिडिया खेट नहीं चुकी है लग जाओ कुछ कर जाओ तो दोस्तों आईए यहाँ पर हम बात करते हैं कि क्या है कल कि वीडियो में बिल्कुल क्लियर था आपको कि एक उनामिक्स बिसिकली से जिसका मॉडल से थिरी से संबंदित है जबकि इक इप्लिमेंटेशन इसका बहोरिक पक्ष्य बसक्रीजिस में हम इकनामिक एक्टिविटी की बात कर रहे थे कि कि किस तरीके के इस या government के लिए decision making प्रक्रिया के रूप में होता है कि वो अपने limited resources का सबसे best possible use कैसे करें जिससे कि satisfaction level, utility का level सबसे ज़्यादा maximize हो जाए दोस्तों इस परिभासा को आने में एक सदक लगा है एक दसक लगा है, एक सदिया लगी है तो उस परंपरा को इसी करम में हम पढ़ते हैं सबसे पहले जो economics का परिभासा दिया गया वो classical economist के द्वारा दिया गया उसके बाद new classical economist इसमें कुस्संसोदर करते हैं उसके बाद modern economist ने इसको सबसे परिमार्जित रूप दिया और प्रोफेसर जेके महता जो इलाहाबाद इनवस्टी के economics के head भी रहा चुके है इन्होंने एक अलग रूप में ही ब्याख्या किया कि economics क्या है तो इन चलंबध तरीके से आए इसकी हम करते हैं बात तो सबसे पहले जब मैं कहता हूँ classical तो classical economist में एडामी स्मित, डेविड रिकार्डो, जी एसमिल और माल्थस आते हैं इनका जो परिभासा है classical economist का वो basically wealth based है धन सम्बंदी है इनका परिभासा जो है wealth based है ये धन सम्बंदी परिभासा देते हैं जब मैं बात करता हूँ new classical का तो new classical ऐसी economist है जो classical के बाद आते हैं classical, new classical में basically Marshall, Pigu और Canon है और Marshall और Pigu, Canon ने जो अर्थसास का परिभासा दिया है वो wealth based दिया है या फिर कल्यार पर आधारित किया है कल्यार पर आधारित दिया है सबसे पहले हम इन दो परिभासाओं को समझ लेते हैं उसके बाद हम modern और जी के मेंता पर आएंगे तो आएंगे समझते हैं वो classical classical जब मैं सब्द कहाता हूँ तो Karl Marx ने classical सब्द का प्रियोग किया था और Karl Marx का कहाना है कि डेविड रिकार्डो के जो पुरवर्ती है वो classical कहे जाएंगे और डेविड रिकार्डो के पुरवर्ती एडिसमीथ है डेविड रिकार्डो हैं मिल और मालतास है तो यह लोग जो हैं बेसिकली क्लाичесcal कहे जाते हैं एडि самой डेविड रिकार्डो ये असमिल और मालतास एडिसमीथ को हम hadah de raf economics काते हैny 1966 में इनकी फेमस सत्रे स 小िस्टयों इनकी फेमस बूक आती है पुरा नाम तो यह है किताब से ही पता लगता है किताब का नाम ही है आगे नेचर में प्रिक्षर करें और देशों के धन का कारण क्या है इसको पता लगाते है यही जो है सब्जेक्ट मेंटर है एडमी स्मित ने इकोनोमिक में की पल करना की थी देखिए पुछा जा सकता है आपसे प्रस इकोनोमिक में आर्थिक मनुसे इकोनोमिक में का कंसेप्ट दिया था एडमी स्मित है एडमी स्मित कहते थे प्रतेक मनुसे आर्थिक होता है और वो जो भी काम करता है वो धन स्रिजन के लिए करता है ऐसे में क्लास्कल एकिनामिस एडमी स्मित यहां लेसर स्फेर की बात भी कर रहा है प्रतियक व्यक्ति आर्थिक है और प्रतियक व्यक्ति अगर अपने ही स्वार्थ के लिए इंट्रेस्ट के लिए काम करेगा तो कहीं न कहीं यहाँ पर रॉल कम होगा और प्राइबिट का रॉल जादा होगा तो कुल मिला जुला के wealth based definition है classical economics की classical economics जितने भी है इसमें डेविड रिकार्डो सब का मानना यही है कि अर्थ सास्त्री या अर्थ सास्त्री यह बताएगा कि किसी भी देश का धन कैसे दिखो और धन का उपभोग और बितरन का pattern क्या होगा जब मैं कहता हूँ कि wealth of nations में economic man की परिकल्पना की गई थी तो यहाँ एक चीज और भी महत्रपूर हो जाता है जब हम कहते हैं कि अर्थ सास्त का प्रमुक देश ही है धन अधिक्तम करना तो यहाँ पर आप सोचिए जड़ा classical economics में classical economics में क्या है धन बहुत ज़्यादा महत्रपूर है थोड़ा साइए इसको रेस्टन दरीजे से में बात करें जब मैं कहता हूँ कि classical जो है धन के उपर अपने आपको केंदित करते हैं तो यहाँ पे classical में दो चीज हूँने कि आप सुनते हूँने दो चीजिँ आप सुनते हूंगे एक होता है प्राइमरी चीज प्राइमरी का मतलब मैं और एक है तो ins क्या है, ins का मतलब उद्देश क्या है, उद्देश क्या है, या फिर साध्य क्या है, और फिर मैं पूछता हूं mean क्या है, mean का मतलब साध्य क्या है, एक ही चीज़ है, बहुत ध्याद समझेगा, जो ins है, classical का, ins, जो ins है उनका, जो उद्देश है, या फिर जो साध्य है, ज तो यह जो मीन है, जो माध्यम है, वो है मैन, बहुत ध्यान से इस बात को सुनिएगा आप लुजा, क्लासिकल एक नामिष्ट की एक आडिमार बात करिएगा, तो जो प्राइमरी है, जो प्रात्मिक है, या फिर जो इन्स है, जो अल्टिमेट गोल है, that is wealth creation, और उस wealth को करेगा कोन, secondary, man, इसका मतलब जो मनुष्य है, वो धन उगाएगा, और धन कठा करना उसका प्रात्मिक कुद्यस है, it means to say, ends, our objective is wealth creation, and means, factor is man, हम लोग जो है, secondary हो गया, मनुष्य के हैं से केंडरी हो गया, मनुष्य के हैं से केंडरी हो गया, प्रात्मिक हो गया, आर्थिक मनुष्य प्रात्मिक धन है, secondary, दुतियक हो गया, आप धन क्यों कमाते हैं, आप धन इसलिए कमाते हैं कि आप खुशी रहें, हमारी खुशी प्रात्मिक है, जबकि ये बताते हैं कि जो प्रात्मिक है, जो इंस है, वो धन है, दुतियक जो है, हम लोग है मनुष्य, इसी परिभासा क वो जब New Classical आते हैं, तो इसका सही रूप प्रदान करते हैं, New Classical में मार्सल, पीगू और तैनन है, और इन्हों ने अर्थसाइस के परिभासा को कल्याण प्याथाइद किया, इनके अरुसार, इकनामिक से ऐसा साइन्स है, जो बताता है कि किसी देश का समाज का कल्याण कैसे रिखोगा, धन अधिक नहीं कल्याण, ऐसे में ये लोग जो इंस की बात करते हैं, जो साध्य की बात करते हैं, जहां वो पहुँचना चाहते हैं, वो है वेलफेर, और जो साधन है, जो मीन है, सधन है वो हो गया है वो हर वे या फिर यह सका मतलब जो ऑगे जिस परीभासा काने का काम किया है New classical काते हैं कि कि हमारा साध्य है जह हम पहुचना चाहते हैं वो हमारी खुची है हमारा विलफेर है कल्यान है और जो पहुचाता है जो तरह सधल उमणिया उख है कि किसी इक्मामिक में समाज में धनका बितर्ब कैसे वे इक्टार से बहता हो और साथ ही उस समुदाय का समाज का देश का कल्यार के सधी को यह सिखाते हैं एकोनोमिक्स तो कुल भी लाजुला कि जो क्लासिकल डिफिनीशन है उससे बितर डिफिनीशन नियू क्लासिकल ने दिया क्लासिकल क्लासिकल की बातों को अपने आर्गूमेंट को देते हैं तो उसके आर्गूमेंट का जो बेस होता है दूस्तों वह बेस होता है क्लासिकल और दार्सनिक औनाज में देते हैं यू क्लासिकल उसी को एक साइस्ट कहταा गया कि क्लासिकल और न्यू क्लासिकल क्लासिकल किस तरह की परिभासा देते हैं क्लासिकल जिसमें एडम I.S.W. को मिल और माल्थस हैं उन्होंने परिभासा को धन पे केंदित कर दिया धन सम्मंदित विग्ञान का है जब कि न्यू क्लासिकल मार्सल पीगु कैलन ने सबसे बिर्धतर परिभासा दिया गया है और मौडर क Şimdi के डीने अपने नते सब से उपन नाम आता है और फिर इस्टीगलर और तीन लोग माडन सब्रोप on तो चलिए सबसे पहले जो सबसे फेमस परिभासा है जो अर्थसास का सबसे बहतर परिभासा दिया जाता है वो प्रोफेसर रॉबिन्स की परिभासा है और यही पूछा भी जाएगा आपसे तो जो प्रोफेसर रॉबिन्स की परिभासा है वो अर्थसास की परिभासा इसकार दुषारिब्स लभतआ अब देखिए एक अटीं टो प्रोफिसर रौबिंस जम हम небольш को ठाइन करेंगे और्फ-सास्जि को डिफाइन करेंगे तो अर्फ-सास्जि को डिफाइन करते हैं तीट ऊनक सिमित एक्षाय दूसरा है लिमिटेड रिसोर्स लिमिटेड रिसोर्स सिमित साधन सिमित साधन और तीसा जो सबसे महत्रपूर है अल्टर्नेटिव यूज आफ रिसोर्सेज साधनों का साधनों का वैकल्पिक उपयोग अब देखें तीन भाल चुगया यहां पे तीन चीज़ें हैं प्रोफेसर डॉबिंस के डिपनिशन में दोस्तों जिसके हम बात कर रहा हैं एक तो हो गया अनलिम्टेड वांस दूसरा है लिम्टेड रिसोर्स और तीसरा है अल्टर्नेटिव यूज आफ रिसोर्स से साधनों का वैकल्पिक उपयोग तीन चीज़ आप देखेंगे प्रतेग भ्यक्ति समाज या देश की अवा सकता है आपको एक चीज के आउट सकता है और धिसके जब तक छुछा है आपकी इक्षाएं आवसकता हैं कभी खतम होगी नहीं लगातार continuous इक्षाएं आवसकता हैं बनी रहेंगी तो मनुष्य या देश किसी समाझ की आवसकता हैं इक्षाएं unlimited हैं जब तक इस धरा पर हैं एक इक्षा हुआ फिर उसको पूरा फिर दूसरा फिर तीसरा चौता यह यह क्रमागत रूप से चलता रहेगा असमी तिक्षाओं के रूप में इसमें कोई दो रहे नहीं है बिल्कुल सही है असमी तिक्षाओं है हमारी दूसरा है प्रॉब्लम यह है कि उन इक्षाओं को पूरा करने के साधन है वो लिंटेड है अगर यह भी unlimited होते तो कोई प्र करने के साधन है चाहें ब्यक्ति को बात करिए चाहें समाज की चाहें एक देश की बात करिए हर जगा यह लागू होगा कि उसमी तिक्षाओं को पूरा करने के लिए पापा आपको 40,000 रुपया देके करते हैं जाओ जीलो अपनी जिन्दगी और आपको 50,000 रुपय क्या हो समको वेलफेर के स्कीम के काम भी करना है सबको रोटी भी देना है लेकिन बजट नहीं है तो से मोही चीए अनलिम्टेड वांस लिम्टेड रिसूर्स एकनामिक्स यह सिखाता है दोस्तों कि किस तरह एक डिसीजन मेकिंग प्रोसेस किया जाए जिससे अल्टरनेटिव यू इसको फालो करते हो पापा चार हाझार प्या जिए आपको आँसकता है दसाजार कि लेकिन उन चार हाजार रूपे को आप मैनेज करते हों आप अपना प्रफेरेंस आदर करते हो कि सबसे पहले क्या क्रूबाइल book खरिदना है, मुझे सबसे पहले mobile अपना recharge करना है, सबसे पहले मुझे कुछ खाना है, मुझे क्या करना है, ये जो है preference other decide आप करते हैं तो प्रतेग डेश भी यह करता है कि हम, हमारे लिए महत्तों पूर्ण क्या है, गरीबों का कल्यार कर दे metro चला दे, bullet train चला दे सबको रोटी की वह उस्था करे health के उपर काम करे, education तो खर्चे तो और वो के हैं unlimited है, लेकिन उसकी जो साधन है वो सिमित है, और उसी सिमित साधनों का जो सबसे best possible use सिखाता है, वो है economic Professor Robins की ये परिभासा सबसे बेहतर मानी जाती है, इसलिए बेहतर मानी जाती है, क्योंकि ये बिल्कुल सत्यता के निकट है इसको सारा लोग, सारे देश, सब ही लोग इसको follow करते है, और ये बिल्कुल बहवारिक परिभासा है कि unlimited wants को पूरा करने के limited जो resource है, उसका सबसे best possible यूज क्या है जिससे कि हमारा satisfaction कर लेबल बढ़ जाए, तो दोस्तों ये जो परिभासा है ये प्रोफेसर रॉबिन्स की है, इसी की बाद राविन्स रोष्टिक लग भी करते हैं एक जो बात की परिभासा मैंने अभी लिखा प्रोफेसर जेके मेहता ये पस्ने कई बाद पूछ लिया जाता है जेके मेहता, अब इसलिए पूछ लिया जाता है कि इलावाद इन्वस्टिक के महान ये अर्तसास्त्रे हुए अपने यूपी के इलावाद इन्वस्टिक के चोड़ी रहे तो डोस्तों कि सिमीट कैसे करें क्योंकि एम्टेट वाट्स है, तो उसको पूरा नहीं किया जा सकता है तो जो आपके सिमीट साधन है उसमें किस तरह आपने इक्षाओं को आप कम करें और उस लेवलागर पिलाएं कि आपकी जो भी constraint है budget के उसी में fulfill हो जाए अगर मेरी सल्ली 20,000 है तो economics यह सिखाता है कि 20,000 में किस तरह अपने आउ सकताओं को अपने खतम करें यह नहीं बताते हैं कि अपने इक्षाओं को खतम करके आप सन्याज की तरफ चलेजी ना अपकी पकद 20,000 की सल्ली है तो 20,000 में अपने इक्षाओं को किस तरीके से सिटूरेट करें यह सिखाता है wonderless theory प्रोफेसर जेके में तका तो दोस्तों एक करम रहा अर्थसास्ट को परिभासित करने का कि हमने classical को देखा, new classical को देखा models को देखा प्रोफेसर जेके में तक देखा लेकिन जो सबसे निकल के सामने आई economics की बात वो यह आई कि basically जो economics है जो अर्थसास्त है वो संबंदीत है models है और theory से और एक करमबध ज्ञान से तो जब हम models और theory की बात करते हैं और जब एक organized knowledge की बात करते हैं उसको बनाता है कि आपके देश में जो सिमित साधल है जो आपके पास limited resources है उसका best possible use कैसे करोगे कि पूरे के पूरे economy का satisfaction जादा होगा इसका मतलब कितना production किया जाए किस चीज का production किया जाए कब production किया जाए कितना ज़्यादा किया जाए ये decision working process के रुपे आता है इसलिए कहा जाता है कि कई बार अर्थसात संबंधित है उतपादन, उपभोग और बितरण के नियव से या फिर decision से अर्थसास्त को इसलिए आप देखेंगे कि बार बार इसको इसलिए आप देखते है संचित परिवासा कि अर्थसास्त्र को हम लोग जोड़ देते है उतपादन उतपादन उपभोग उपभोग और बितरण से अर्थसास्त्र में ये सिखाएगा कि वस्तू और सेवाओं का उतपादन कितना हो वस्तू और सेवाओं का प्रोडक्शन कितना हो How much, कितना हो When, कब हो किस बस्तु और सेवा का उत्पादन किया जाए यह decision इस उत्पादन का कंजंस कैसे होगा समाज में इसका उत्भोग कैसे होगा जो बस्तु और सेवाएं बनिये उसका उत्भोग कैसे होगा और इसका वितरन कैसे होगा वितरन की समाज के सभी वर्गों तक हिए मिल जाए। तो जब हम वितरन की बात करेंगे तो अपने आप welfare की तरफ आप इसको लेकर चले जाएंगे welfare कललान की तरफ लेकर चले जाएंगे। तो यही बात देखिए और तसास्त संस्मंदीत है एक ऐसे क्रम्बत नौले से एक ऐसे स्वंश्टिफिक नौले से जिसको आप सोशल साइन्स या साइन्स कर रहे हैं जो सिखाता है कि कोई फर्म कोई उद्यों कोई देश किस तरीके से बस्तु और स्यमाओं का उत्पादन उपभोग उसके वितर्ण के स्वरूप को निधाय थिक्तम हो सके तो बिसेकरी दोस्तों ये परिवासा रही अत्रसास की जो कमप्टिशन के लिए बहुत जारे इंपोर्टेंट है तो बहुत ध्यान से बहुत मन से बहुत मरन पुरुवक अपने नौलेज को आगे बढ़ाते रहेगा हिम्मत मत हारिएगा हिम्मत है तो सब कुछ काम करो जग में रहके कुछ नाम करो तो दोस्तों निरास नहीं हो यह आसा बनाए रखिए आप अच्छा करेंगे आप बहुत अच्छा करेंगे दोस्तों क्या होता है Micro Economics क्या होता है Micro Economics में हम लोग पढ़ते क्या है Micro Economics में हम लोग पढ़ते क्या है तो एक aggregate आपके सामने में रखने वाला हो framework पूरे वीडियो को बिल्कुल लाश्ट लग देखिए Dbj.Economica को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है हम Economics का ये basic lecture कल के वीडियो में मैंने बिल्कुल clear क्या था कि Economics और Economics बिल्कुल different चीज़े है Economics जहां models and theory से संबंदित है वहीं पर Economics इसका behavioral part है Economics में हम देखते हैं कि Human psychology, Human behavior क्या है किस तरीके से एक Human अपने limited resources का best possible use करता है best alternative use करता है ताकि उसका satisfaction ज्यादा हो सके दोस्तों मैंने आपको बताया कि Economics basically एक science है या फिर आपका सकते एक social science है जो basically Human behavior का study करता है चाहे एक firm का level हो, चाहे industry का level हो चाहे वो government के point of view से हो दोस्तों Economics को basically अर्थ सास्थ को दू भागों में बाता गया है पहले को हम कहते हैं Micro Economics दूसरे को हम कहते हैं Micro Economics M-I-C-R-O Micro M-A-C-R-O Micro Micro Economics में basically यहां Hindi Micro का है सुक्ष्म या बेस्टी अर्थ सास्थ और जब मैं Micro Economics का कहता हूँ तो इसका हिंदी है समझ्टी अर्थ सास्थ दोस्तों यह जो Micro Economics है यह जो terms Micro है English का basically यह Greek word Micro से derived हुआ है मतलब यह Micro सब्द Greek word Micros M-I-K-R-O-S से निगमी थे derived है और इस Micro का Greek में मतलब होता है इसमाल या फिर Individual जब कि Micro Economics में जो Micro सब्द है M-A-C-R-O यह Greek word Micros से derived हुआ है और जिसका मतलब होता है Large या Aggregate इसका मतलब यह हुआ दोस्तों कि Micro Economic संब्द है इसमाल से और वहीं पे Micro Economic संब्द है Large से तो कहने का मतलब क्या हुआ इस इसमाल और Large का क्या मतलब है जब हम Human Behavior की बात करते हैं और हम किसी Problem की Study की बात करते हैं तो Problem की Study हम दो तरीके से कर सकते हैं एक हम Problem की Studies Individual से कर सकते हैं और एक हम उस Problem की Study aggregate या समगहर अस्थर पे कर सकते हैं देश के अस्थर पे कर सकते हैं जब हम Human Behavior का Study Individual Label पे जाके इससमाल लेबल पे जाके एक इंडिवीजिवाल एक इंडिवीजिवीज़ इंडस्ट्री के बिसे में बात करें उसके subject matter को analyze करें तो ये होगा microeconomics जबकि हम समस्याओं को के प्रति हम अगर human behavior का अध्यान जाके एक aggregate समूह या फिर national level पे जाके करें तो वो steady होगा microeconomics का मतलब जो समस्याओं का निराकरण है और उसके प्रति human behavior है वो individual level पे अगर हम अध्यान जाके करें एक व्यक्ति एक farm एक उद्दोग के लेबल पे तो ये अपने आप micro होता है जबकि अगर उसी समस्याओं का बिवेचन हम समगर अस्तर पे जाके करें तो उसी group study को हम micro करते हैं आपको इसे मैं examples के मार्धम से बहुत अच्छे से बताशकता हूँ मानीजिये मैं अगर एक consumer की बात करूँ और उसके satisfaction या equilibrium की बात करूँ तो जब मैं एक व्यक्ति की बात कर रहा हूँ तो ये micro economic analysis है इसी प्रकार अगर मैं बात करूँ कि economic में किसी specific product की प्राइस बढ़ गई है टोमेटो महेंगे हो गया ब्रिंजल महेंगा हो गया ओनियन महेंगा हो गया तो ये micro economics हो अगर मैं कहूँ कि reliance को benefit हो रहा है तो ये micro economics हो गया क्योंकि मैं reliance की बात कर रहा हूँ इसी तरह मैं कहूँ कि एक व्यक्ति बेरोजगार हो गया एक व्यक्ति की income बढ़ गई एक व्यक्ति की saving घट गई या एक व्यक्ति की saving बढ़ गई तो ये सभी चीज़े individual study है ये micro economics का part होगा जबकि अगर हम समस्याओं को उलत के देखे और national level पे जाके देखे और हम ये study करें कि national income बढ़ गई देश में बिरोजगारी बढ़ गई देश में गरीबी कम हो रहा है या फिर economy में general price level inflation बढ़ गया है तो ये अपने आप micro economic हो जाता है कुल मिला दिला कि एक ही समस्याओं के अध्याइन के दो पहलो निकल के सामने आ रहा है एक individual study और एक aggregate study तो जब individual study होगी तो micro और जब वही aggregate study होगी दोस्तों तो वो हो जाए का micro तो चलिए कुछ मैं question आप से पूछ ले रहा हूँ अगर मैं कहूं इक नामी में inflation बढ़ रहा है तो micro है कि micro बताई कमेंट करिए कि मैं इनफलेशन की बात कर रहा हूँ सभी वस्तों के कीमतो की बडूतरी की बात हो रही है जनरल प्राइस लिवल की बढ़ने की बात हो रही है तो यह micro हो गया अगर मैं कहता हूं कि मुक्य समबानी की income बढ़ गई है तो यह होगा micro तो कुल मिला जुला के समस्या जो आपके सामने आएगी उसको tackle आप aggregate label पे कर रहे हैं या individual label पे कर रहे हैं इसको हम micro और macro के नजरिये से देख सकते हैं जहां मैं सोच रहा हूँ, जहां तक मैं विचार कर रहा हूँ बिलकुल आपको crystal clear हो गया है कि किस समस्या को आप micro मानेंगे और किस समस्या को आप micro मानेंगे हब आईए, मैं आपको ये बताता हूँ कि micro economics का subject matter क्या है तो सबसे पहले हम यहां सीखते है subject matter of micro economics फिर हम सीखेंगे subject matter of micro economics तो सबसे पहले आईए हम देखते हैं microeconomics में basically हमारा subject matter क्या है इसमें हम पढ़ते क्या है तो यहाँ पर हीडिंग डालिए microeconomics में subject matter बहुत जादा important है बड़ी basic class है बहुत ध्यान से समझे सब्जेक्ट matter क्या चीज़े हम microeconomics में पढ़ते हैं सबसे पहली चीज जो microeconomics में दोस्तों हम पढ़ेंगे वो होगा product pricing तूसरा इसमें हम पढ़ते हैं factor pricing अभी इसके इंदी बटाओंगा बिल्कुल ध्यान आप लोग ध्यान से देखिए factor pricing और तीशरी हम लोग पढ़ेंगे welfare वेलफेयर एनलसिस तीन चीज़ें हम microeconomics में दोस्तों देखते हैं एक हम उत्पाद कीमत निधार की बात करते हैं उत्पाद कीमत निधारन दूसरा है साधन कीमत निधारन की बात करते हैं और तीसरा है कल्यार या फिर वितरन की बात करते हैं थीरियाफ वेलफेर थीरियाफ वेलफेर अब देखिए तीरी चीजे ही basically हम माइक्रोएकनामिक्स पर पढ़ते हैं हमारा माइक्रोएकनामिक्स वे जो concerning चीज है वो सिर्फ यह तीन चीजे है पहला हो गया product pricing दूसरा हो गया factor pricing और तीसरा हो गया थीर या फिल या कल या अब product pricing क्या है देखे product pricing में हम ये देखते हैं दोस्तों कि इकनामी में प्रते एक product की specific price है और ये specific price value change भी होती है fluctuation से भी आते है तो किसी product की specific price determine कैसे होती है like example अब मेरे हाट ने ये marker है और ये marker जो है 25 रूपे का तो 25 रूपे ही क्यों इस marker की price है और इस marker की price 25 रूपे जिए अर्मिये सामने एक camera है और ये camera cannon का है और इसकी price है 60,000 अब प्रसन है कि Canon के इस camera की price 60,000 क्यों है और इसकी price 60,000 determined कैसे हुई और अगर कीमते घटती या बढ़ती है तो क्यों घटती बढ़ती है आप देखते हैं एक रेगुलर टेंडेंसी अपने एकनामी में कि ओनियन की प्राइस 20 भी हो जाती है और 80 भी हो जाती है और पूरा का पूरा इसमें खुब ज़्यादा फ्लक्ट्वियसंस होता है तो ओनियन की प्राइस 20 क्यों होती है 80 क्यों होती है और उसमें फ्लक्ट्वियसंस क्यों कोई भी जाती है कि नामी में किसी भी एक स्प्रेस्पिक प्राइस कैसे डिटर्माइन होती है और वो फ्लक्ट्वियेट कैसे करता है इसको हम कहते हैं प्रोड़क्ट प्राइसिं theory of demand या फिर आप कह सकते हैं demand analysis दूसरा हम पढ़ते हैं theory of production theory of production या फिर theory of cost theory of production are cost दो चीजों को हम एक देखेंगे month का analysis करेंगे और दूसरी तरफ हम उसकी supply का analysis करेंगे दो चीजों का analysis से ही हम product pricing कर सकते हैं अगर एक छोटा सा मैं आप एक्जामपल दू कि इंड़ेटा में जमीन की prices बहुत बढ़ रही है तो जमीन की prices क्यों बढ़ रही है property की prices क्यों बढ़ रही है वो variable कौन से हैं जो बढ़ा रहे है तो वहाँ पर दो चीजें आपको देखना पड़ेगा एक analysis of demand और दूसरा supply analysis analysis तो दो चीजें हम product pricing में पढ़ेंगे एक demand theory, demand analysis दूसरा supply theory या फिर supply analysis जिसमें कास्ट क्या production की बात होगी तो आपको समझ में आ गया कि पहला microeconomics का जो subject matter है जिसको हम लोग पढ़ते हैं विसेवस्ट है विसेवस्ट प्रोडेक्ट प्राइसिंग का अब दूसरा विसेवस्ट क्या है microeconomics का दोस्तों दूसरा जो भी सेवस्ट है microeconomics का वह है factor pricing कुप ध्यान से सुनिएगा factor pricing का बतलब है कि किसी की नामी में factor की pricing कैसे अब factor क्या होते हैं किसी भी चीज को produce करने के लिए कुछ factor ना production की आव सकता होती है बिल्कुल concentration बनाईएगा बहुत important चीज बताने जा लो यासे मालीजे मैंने इस marker कहीं जांब दिया और यह marker कैसे बनेगा marker बनेगा QX Q का मतलब है quantity और X का मतलब है तो यह marker जो है QX जब produce होगा तो कैसे produce होगा इसके लिए सबसे पहले इकनामी में चाहिए लेबर बिरा लेबर के मारकर नहीं बनेगा दूसरा चाहिए एकनामी में लैंड फिर चाहिए capital और फिर चाहिए इंटर्प्रिन्योर इंटर्प्रिन्योर देखिए दोस्तों एक्स्क्राइब मतलब और एक्स कमतलर यहां पे मारकर है यह मारकर को बनाने के लिए हमको चार अचं़ से लो कमार्ट आए तो चाहर आइटलिस त्राक्टर प्रोडेक्षण इलवान होंगे किसी भी चीज के प्रोडेक्षण में चाहशशच बेप्रेज डीया expressing तो फेरेंडियो अब लेबर को क्या मिलता है दोस्तों लेबर को मिलता है क्या Remuneration आप जानते हैं वेज मजदूरी मिलती है इसी तरह land को क्या मिलता है? Rent लगान मिलता है Capital को क्या मिलता है? Interest ब्याज मिलता है और इसी तरीके से entrepreneur को जो है साहसी इसको हम लोगे हिंदी में कहते है साहसी को क्या मिलता है? Lab इसी को हम factor आप production का remuneration कहते है Profit इसका मतलब 4 factor आप production हो गया Labor, Land, Capital और Entrepreneur और उसकी जो remuneration हो गया Wage, Rent, Interest and Profit मतलब मजदूरी, लगान, ब्याज और लाव अब प्रेस्ट है कि मजदूरी कैसे डितर्माइन होगी? Rent कैसे डितर्माइन होगी? Interest कैसे डितर्माइन होगी? और ultimate profit कैसे डितर्माइन होगी? तो इसके दिधारण का तरीका Micro-Economics सिखाता है कि हम किस तरीके से Factor of Production का Remuneration determine करते हैं मजदूरी कैसे डितर्माइन करेगी? अगर आप माइक्रों पढ़ेंगे तो धेर सारी आप लोग धीरी पढ़ेंगे इसी तरह आप Interest की बात करेगे तो Classical Theory, New Classical Theory, Loanable Fund Theory, Kinze की Theory, Liquidity Preference Theory, Pisa की Theory और Modern Theory आप पढ़ेंगे इसी तरह आप लाग की बात करेंगे तो सेकल का पढ़ेंगे, आप लोग नाइट का पढ़ेंगे, सुपिटर का पढ़ेंगे ओके ना? फिर Modern Theory तो पूरा का पूरा एक analytical point आप व्यू से हम यह देखते हैं कि Factor Pricing, Factor की Pricing क्या होगे दोस्तों? चार चीज़ कौन काँचीज? सबसे पहले, सबसे पहले क्या होगे? वेज मजदूरी, मजदूरी का दिधान कैसे होगा? फिर लगान का दिधान कैसे होगा? रेंट का दिधान कैसे होगा? फिर इंट्रेस्ट या ब्याज का दिधान कैसे होगा? और प्रॉफिट का मतलन लाव का दिधान कैसे होगा? इन चारों का दिधान कैसे होगा? यह ऐसे नहीं हो जाता है यह पूरी की पूरी पीछे इसके थीरी है उस थीरी के अधार पे आप मजदूरी लगान ब्याज और लाफन निदान का सिधान पढ़ते हैं तो यह कि किस तरीके से वेज रेंट इंट्रेश एंड फॉफिट डिटर्माइन होगा इसके प्रतिक पूरी की पूरी एक थीरी आप उसको आप लोग पढ़ेंगे आप सिखेंगे कि किस तरीके से मजदूरी का देदार होता है तो यहां पर मैं आपको बताओ कि यह चार फेक्टरा इनसे पूछा जाता है यह चार फेक्टरा प्रड़क्ट हैaln क्यों कि लेबर लेंड का जो रिमुनरेशन है दोस्तों वह हमेशा पॉजेटीव होगा अगर आप मैदूर को काम करने के लिए लिकाएंगे तो उसे मैदूरी देंगे अगर आप किसी जमीन को रेंट पे लेकर प्रोडक्शन करेंगे तो आप रेंट देंगे और अगर आप से ब्याज दे या मने लेंडर से आप कैपिटल लेंगे तो उसको आप क्या देंगे ब्याज देंगे तो कुल मिला मिला कि आप लेबर को पाजिटीव रिमुनरेशन कर रहा है मैदूरी के रूप में इसी तरह आप लेंड को पाजिटीव रिमुनरेशन कर रहा है रेंट के तो आपने सिख लिया कि दूसरा चीज में हम फेक्टर प्राइसिंग किसी इंडिविज्वल परसन का वेलफेर कब अधिक होगा इसको वितरने का सिध्धान्त या फिर वेलफेर के सिध्धान्त में हम इसको पढ़ते हैं पूरा कईस में आप देखेंगे सूसल वेलफेर इसके बाद हम आपको बताएंगे कि क्या है सब्जेक्ट मेंटर माइक्रो में तो आपने समझ लिया कि क्या क्या चीजे पढ़ते हैं अब आईए हम सीखते हैं कि माइक्रो में क्या क्या पढ़ते हैं देखिए माइक्रो हमेशा ही एक एग्रिगेट इस्टडी है और एक जो है निशनल लेबल की इसलिए थोड़े से ज्यादा चीजे इसमें हम करते हैं यहां पर आपनों लिख लीजिए सब्जेक्ट मेंटर विश्यवस्तू सब्जेक्ट मेंटर किसका सब्जेक्ट मेंटर हम बात करेंगे मैक्रो एक्रोमिक्स का तो इस मैक्रो एक्रोमिक्स का जो सब्जेक्ट मेंटर होने वाला है थोड़ा सा होने वाला है बड़ा इसमें हम सबसे पहले परते हैं दोस्तों में को एकनामिक में थीरी आफ इंप्लायमेंट एंड नेस्टनल इनकम तूसरा इसमें हम परते हैं ठीरियी आफ जनरर प्राइस लेबल ठीरियी आफ जनररर्ल प्राइस लेबल ग्रोथ ठीरिी ग्रोथ ठीरि और फिर हम पड़ते हैं एक्सटर्नल सेक्टर एक्सटर्नल performing दीखीए देखे दोस्तों चार इसमें बेसिक चीजे हैं जो मैक्रोइकनॉमिस का सब्जेक्ट मेटर है सबसे पढ़े हम पढ़ते हैं थेरी आफ इंप्लेमेंट एंड नेशनल इंकम हम रोजगार और राष्टी आया निधारन का सिध्धान सब पढ़ते हैं मैक्रोइकनॉमिस ने सबसे पाले हम पढ़ते हैं थेरी आफ इंप्लेमेंट एंड नेशनल इकम मतलब रोजगार और राष्टी आया निधान का सिधात रोजगार और राष्टी आया मैंने कहा कि जो मैक्रो है उन नेशनल लेबल पे एग्रीगेट लेबल से सम्बंदीत है प देखे थेरी आफ इंप्लाइमेंट और थेरी आफ नेशनल इंकम में दो चीजह है हम लोग इसके दो कंपोनेंट है थेरी आफ नेशनल इंकम में दो कंपोनेंट है एक हम पढ़ेंगे थेरी आफ कंजम्शन थेरी आफ कंजम्शन उपभोग का सिधात कंजम्शन और इसको पूरा खपत कितना है और इकनामी में निवेश कितनी है जितनी ज्यादा इकनामी में खपत और निवेश होगी उतना ही ज्यादा इकनामी में डिमांड होगी और जितना ज्यादा डिमांड होगी उतनी चीजों का प्रडक्शन होगा जितनी चीजों का प्रडक्शन होगा उतना ही रोजगार बढ़ेगा तो प्राष्टी आय और रोजगार निधान basically निर्भर करता है एकनामी में conjunction pattern क्या है Conjunction कितना है Marginal Propacity to Conjunum क्या है और Marginal Propacity to Investment कितना है इसको आगे थोड़ा साब आपको बताएंगे इस तर्चा करेंगे कि Conjunction और Investment के द्वारा किसी भी एकोनामी में रोजगार और निस्टनल इंकम का लेवल कि कि नामी में कितना कंजमसन है कितना इंविश्मेंट है दूसरा हम में बहुत इंपर्टेंच है वो जनरल पाइस लेबल की थीरी पढ़ते हैं जिसको आप इंफलेशन भी बोल सकते हैं मुद्रा इस्विती भ कि नामी में सामानिक कीमत अस्तर लगभग बस्तु और सेवाओं की जो कीमते हैं और वो कैसे बदलता है कैसे बड़ता है आप पड़ते हैं ना इंफलेशन जादा हो गया है बुद्रा इस्विती जादा हो गई ये कम हो गई तो आखिर में कि कौन से उसके रिस्पांसिवल एकिनामी में इन्फलेशन बढ़ जाता है कौन से ओर रिस्पॉंसिबल इन्फलेशन का घटना और बढ़ना जिसे दो चीज़न हमiko पढ़नी होती थीरिया मनी डिमांड मुद्रा किमान मनी मां वर थीरिया मनी शपलाई थीरियाद money supply मुद्रा क्या पर अगर दो चीजे आपको clear है money demand clear है और money supply के लिए तो बिल्कुल आप समझ जाएंगे कि एकनामी में inflation क्यों आता है inflation के कावर क्या है एकनामी में कैसे inflation प्रिजी से बढ़ जाता है और कैसे घट सकता है यह सारी चीजे आप समझ सकते हैं तो थीरियाद general price level में हम money demand और money supply की बात करते हैं अब देखिए हम growth theory एक बहुत important component है macroeconomist का किसी एकनामी का growth कैसे होगा इसके उपर एक tharta process है जिसमे classical economist क्या राय देते हैं classical के बाद kins क्या राय देते हैं development कैसे होगा kins के बाद जो अगली kinsian है वो क्या सोचते है कि economic development कैसे होगा फिर हम इसमें देखेंगे higher ed domer का क्या भी होगा है फिर जो है जब new classical की बात आप करते हैं तो इसमें solo की बात करते हैं तो एक तरी किसी economic के growth के parameter क्या है शुरू में माना जाता है कि किसी economic पास natural resource बहुत जादा हो जाएगा तो बहुत जादा growth कर जाएगा फिर माना गया कि किसी एक नामी में लेबर जादा हो गया तो जादा ग्रोथ करेगा फिर बात में होगा नहीं किसी एक नामी में लेबर और कैपिटल दोलों बहुत अच्छे हो तो बहुत जादा आप ग्रोथ कर सकते हैं फिर इसके बाद ये आगया कि नहीं नहीं किसी के नामी में अगर technical progress बहुत बहता हो रहा होगा तो यह आमें बड़ी तेजी से ग्रोग कर जाएगी और बाद में ये आगया कि technical progress तो basically human ही करता है तो किसी के नामी में human capital कितने ज़्यादा advance है कितना ज़्यादा उसमें investment है education में health में वो ज्यादा growth कर जाएगा तो अनिस्टिल चेंज थीरी है जो आप पढ़ेंगे कि जो new growth थीरी है रोमर का model है endogenous growth theory है वो इसके उपर आके depend करती है कि actually growth not determined by investment बलकि rather than growth determined by human capital human resources because economic development depends upon technical progress and technical progress depends upon human capital and human resource अगर अमेरिका का growth जादा है चाइना का growth जादा है तो आप देखते हो उसके पीछे human resource काव कर रहा है जो इंडिया का human power है वो अमेरिका में जाके वहाँ पर technical advancement कर रहा है तो important technique तो है लेकिन technique को कौन technique बनाता है data humans तो growth की theory क्या-क्या है इसमें किस तरीके से development है वो आप macroeconomics परते हो और last में external sector के बारे में आप परते है अगर दो या दो से अधिक देश्टों के भी इस trade होगा दोस्तों तो आप जाते हों दो या दो से अधिक जो trade होगा वो at least दो currency चाहिए एक domestic currency एक international accepted currency माई दीजे भारत को trade करना है international trade तो एक तो रूपया चाहिए और एक dollar चाहिए तो हम dollar को कैसे पर change करेंगे कैसे आप कहते हैं कि one dollar is equal to 76 रूपी कैसे कहते हैं आखे ने ये dead height कैसे होता है तो ये पूरा का आपको बता है कि आप micro economics में क्या analysis करते हैं क्या पढ़ते हैं और macro economics में subject matter क्या होता है अगर आप एक UPSC के sprint है दोस्तों तो आप बिल्कुल ध्यान में रखिए आपको ज्यादा focus करना है macro economics से क्योंकि आपको एक aggregate level पर समझ्याओं को देखनी है तो आप देखेगा UPSC का ज् एक्चेंज रेट इंटरनेशनल इस्यूसर मुल्टि लेटरल इस्यूसर के बारे में तो पूरा का पूरा जो subject है वो डिवूर्ट है micro economics में तो आपको जो है धीरे-धीरे चीजों को समझना है conceptual अपनी जो framework है उसको मलबूत करिए और सबसे महत्रपूर है willpower सोच लीजिए अगर सोच लिए तो कर जाएंगे नहीं सोचे कुछ नहीं कर पाएंगे सबसे पहली चीज है पक्का इरादा strong willpower लक्ष को सोच लीजिए साथ लीजिए जब आप लक्ष को सोध लेंगे और साथ लेंगे नीद नहीं आएगी उसी के बारे में सोचेंगे सबसे मजा कब आता है उसे पूछी जब UPSC का मेंस देते थे तो बारा घंटे की स्टेडी करते थे और वो इस्टेडी में जितना मजा आया लाइक में अब तक नहीं आया है मजा है नसा है लक्ष को प्राफ्ट करने में लक्ष के तरफ आगे बढ़ने में willpower रिस्टांग करिए do or die करो या मरो अपने human होने का समय है और human होने का अर्थ है उसको पहचानिए समय की महत्तु को समझढ़िए तब पस्ताय किया हो जब चिर्या चुक गई खेत समय है उरजा है ताकत है समय है उरजा है ताकत है फिर भी कुछ नहीं करोगे तो फिर आप समाज के लिए अभी साफ हो तब आपको माफ किया जा सकता था जब आपके पास ताकत नहीं होती लेकिन आपके पास उर्जा है ताकत है और समय भी है मैं ये बात करने वाला हूं कि किनामी में किसी भी प्रोडक्ट की प्राइस कैसे होती है और साथी साथ उस प्रोडक्ट के प्राइस में फ्लक्शुएशन कैसे आता है आप देखते हैं कि जारे के सीजन में जो टमाटर है वो 20 रुपय केजी भीगता है और फिर वो धीरे देर अर्सी के चला जाता है अभी आपने दो साथ पहले देखा अरहर किदा 200 रुपय के जीपी के तो एक्शुली किसी भी प्रोडक्ट की प्राइस चाहिए मारकर हो पेन हो ये जो है फैन हो कि इसकी प्राइस डिटरमान कैसे होती है और साथ ही साथ डिटर्मिनेशन के साथ-साथ उसके प्राइस में फ्लक्टुएशंस कैसे होते हैं इसी के ऊपर मैं परूप करूंगा फोकस तो पूरे वीडियो को बिल्कुल ध्हान से देखिए बिलकुल लाश देखिए या एकनॉमिका को सब्सक्राइब करें क्योंकि एकनॉमिक रिलेटेट सबसे अठेंटिक और सबसे कंसेटिकल वीडियो हम देने का कर रहा है प्रयास एकनॉमिक का मतलब दिख बिजा एकनॉमिका तो आगे दोस्तों सुरू करते हैं प्रोड़क्ट प्राइसिंग की प्रोड़क्ट प्राइसिंग कीमत निधान किसी वस्तुका कैसे भी होगा कैसे होगा इसके लिए दो चीजे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक तो उस प्रोड़क्ट की डिमांड कैसी है और दूसरा उसी स्प्रोड़क्ट की सप्लाई कैसी है अगर उस प्रोड़क्ट की डिमांड का एनलसिस हम कर ले और उसी प्रोड़क्ट की अगर सप्लाई का एनलसिस कर ले तो हम बड़े असाली से बता सकते हैं कि उस पहले में प्रिष्ट भूम में आपको बताओं पहले जब प्राइसिंग की बात हुई प्रोड़क्ट प्राइसिंग की तो एक ग्रूप आफ एकोनॉमिक्स थे उनका मानना था कि किसी भी प्रोड़क्ट के प्राइस डिटर्मिनेशन में इंपोर्टेंट होता है उसकी डिमा बहुँ जादा पनीर की डिमांड शुरू हो जाए तो पनीर की प्राइसिंग बढ़ जाएगी किसी भी चीज़ के अगर डिमांड बढ़ने लगे तो उसकी प्राइसिंग बढ़ जाती है ऐसा मानता था एक इस्कूल आफ ग्रूप एक इस्कूल आफ थाट दूसरे तरफ दूसरे एकोनॉमिक्स का ग्रूप भी था जो मानता था कि किसी भी प्रोड़क्ट के प्राइस में उस बस्तू के डिमांड से ज़्यादा इंपोर्टेंट होता है उस बस्तू की सप्लाई अगर किसी बस्तू की सप्लाई जादा हो जाए तो उस प्रोड़क्ट की प्राइस गिर जाएगे like example मैंने अभी बताया कि नुएडा में बहुत ज्यादा जो है फ्लाइट के प्राइसे हैं लेकिन अगर वही फ्लाइट बहुत ज्यादा सीतापुर में बन जाए या फिर राइबरेली में बन जाए या फिर गुरक्पुर में बन जाए तो वहाँ पर उसके supply ज वही धनिया जो 400 रुपय केजी था अब वह 20 रुपय केजी बिक रहा है ऐसा इसलिए बिक रहा है क्योंकि धनिया का supply बहुत बढ़ गया है वही आलू जो हम 50 रुपय केजी खरीद रहे थे अभी वह 10 रुपय केजी आपको एक महिने मिलेगा इसका कारण यह है कि उसकी supply ब इसकी महीने कहा कि जो ग्रुप था वो कहता था कि किसी भी प्रोडक्ट के प्राइसिंग में इपौर्टेंथ होता है इसकी supply है summer oh वो आते हैं दाइस पे और खड़े हो जाते हैं और उसके बाद जो है वो दाइस पे एक पेपर को उठाते हैं और उसको सीजर से काटते हैं सीजर से काटने के बाल ये प्रस्न उठाते हैं कि इस पेपर को काटने में इस सीजर के अपर एज ने जादा रोल प्ले किया है या फिर लोवर एज ने जादा रोल प्ले किया है इस जो है paper को काटने में इस seizure को काटने में इस paper को काटने मेńsk時 seizure के upper role ने ज़्यादा role play किया या फिर lower age ने जादा role play किया लोगों ने कहा कि दोनोंने बराबर role play किया इसी बात पर Marshall यह सपस्ट करते हैं कि किसी भी product के price determination में important सिर्फ demand नहीं होता important सिर्फ supply नहीं होती बलकि demand and supply का जो interaction है interaction is the most important जब तक demand और supply एक साथ interaction नहीं करेंगे अंतर किरिया नहीं करेंगे interact नहीं होगे तब तक product की price determine नहीं होगी इसका मतलब है किसी product के price में ना तो important है demand ना तो important है supply बलकि दोनों का interaction बहुँ जादा important है तो इसी बात को आए टेक्निकली में आपको सिखाता हूं कि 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 तरीके से demand और किस तरह से supply एक दूसरे के साथ interact करते हैं और product की price कैसे determine होती है और actually product के price of fluctuations कैसे आता है तो आए शुरू करते है demand analysis किसी विबस्ट की बाग मालीजे कि मुझे एक mobile phone पर्चेज करना है तो आएए मैं demand करता हूं mobile phone की तो सबसे पहले आप लों heading डालीए demand analysis फिर हम लों सिखेंगे supply analysis तो demand analysis मालीजे मुझे product की demand करनी है demand for x और x मेरा एक mobile है एक mobile है और मालीजे कि यह mobile Samsung की mobile है और मैं इसी Samsung के mobile को गैलक्सी की mobile को पर्चेज करना चाहता हूँ अब प्रस्ण है कि इस demand के determinants क्या होंगे तो इस product की mobile के determinant जो होंगे वो होगा price of x इसी mobile की कीमत क्या है दूसरा आपकी income क्या है फिर आपका जो test क्या है फिर price of substitute goods क्या है जिसको PGO कहेंगे और ultimate advertisement का level क्या है मतलब product of x के जो demand के determinant है निर्धारक है वो किसी भी consumer की income लेकि सबसे पहले उसी product की price, test consumer का और price of substitute goods और advertisement ही लेकि जब मैं यहां पर किसी वस्तु की मांग की बात कर रहा हूं demand for goods तो सबसे पहले आईए मैं आपको यह clear कर दू कि जब मैं demand सब दिकाता हूं तो demand का अर्थ क्या होता है लेकिए demand में किसी वस्तु की demand में किसी product की demand में और उस product की इच्छा में अंतर है बहुत ध्यान से बहुत ध्यान से समझेगा किसी product की demand में और किसी product की इच्छा में फरक होता है जब हम कहते हैं किसी product का demand तो important होता है कि क्या हमारे पास ability to pay है desire to pay अलब हो गया मुझे वह वस्तु चाहिए desire to desire to pay लेकिन ability to pay क्या वो मेरे पास purchasing power है जिसे मैं खरीद लूँगा अगर बैकप ability to pay से नहीं है अगर उस बस तुक्य खरीदने की purchasing power नहीं है तो उस बस तुक्य demand का कोई मतलब नहीं होता है demand का मतलब है कि specific price पे मैं उस product को purchase करने के काबिल हूँ मेरे पास इतनी purchasing power है इतने पैसे हैं कि मैं उसे खरीद लोगा एक गरीब बैक्ती है और उसकी इक्षा है कि मैं जो है फार्चूनर से चलूँ उसे इक्षा है हो सकती है लेकिन यह उसकी इक्षा है उसकी demand नहीं है demand तब होगी जब उसके पास 40,00,00 रुपे आये और वो फर्चूनर की खरीदने के काबिलियत रख्या उसे purchase के कर ले तो इसलिए demand जो है दोस्तों आपके इक्षा से अलग हो जाता है क्योंकि demand के दो component है एक जो है product का desire और दूसरा है ability to pay purchasing power तो अगर purchasing power बैक अप नहीं कर रह है तो फिर demand जो है इक्षा रह जाएगा demand demand तब होता है कि जब उसके लिए आपके पास purchasing power तो दोस्तों इस product की demand में जब कर रहा हो यह Samsung की mobile X है जिसे मैं purchase करने जा रहा हूं तो इसकी जो demand के determinants होंगे वो पहला चीज होगा price of X इस Samsung mobile की की कीमत दूसरा मेरी income फिर मेरा test फिर price of substitute goods अगर मैं Samsung खरने जा रहा हूं तो मैं Redmi को भी देखूंगा, Lava को भी देखूंगा, Vivo को भी देखूंगा, Oppo को भी देखूंगा, Realme को भी देखूंगा, ये भी मैं देखूंगा और फिर advertisement क्या है इसके उपर भी परभाव पड़ता है तो दोस्तों जो 5 determinants हैं इस product के demand के, लेकिन माना जाता है कि जो सबसे important determinants होता है वो demand का वो होता है PX, अगर इन चार तक्तों को मेरे income को, price of substitute goods और A को, advertisement को constant माले, remains same माले, constant माले, इस से माले कि ये बदल नहीं रही है, तो माना जाता है या फिर actual में है ऐसा कि demand for X is the function of price of X कि किसी वस्तों की जो मान है उस वस्तों के उपर निर्भर करती है लेकिन जो दोनों के बीच relation है वो proportionate का है उल्टा है इसका मतलब ये हो गया कि अगर product की price बहुत ध्यान से दिखिएगा, अगर product की price कम होगी तो मैं उस product की demand जादा करूंगा और अगर उस product की price जादा होग तो मैं उसी product का demand जो है अपने आप कम कर दूँगा इसका मतलब इन दोनों के बीचे जो संबंद है वो एक विपरीत संबंद है एक inverse relation है एक negative relation है जिसको हम English में inverse relation कहेंगे या फिर जो है क्या कहेंगे हिंदी में विपरीत संबंद कहेंगे इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि अगर किसी product के कीमत में कमी आती है तो उस product के माल में ब्रिध हो जाती है और अगर किसी product के कीमत में ब्रिध होती है तो उस product की माल कम हो जाती है सित्धा से example है जब टमाटर 80 रुपय केजी था तो पापा एक ही पावल आते थे अब टमाटर जब 10 रुपय केजी होगा तो ब प्रोड़क्ट के डिमांड में और प्रोड़क्ट के प्राइस में जो रिलेशन है इसको उल्टा रिलेशन कहा गया इसी को basically हम मार्सल का लाफ डिमांड भी कहते हैं बहुत ध्यान से सुनिएगा मार्सल का लाफ डिमांड ये कहता है कि अन्य चीजें अगर इस्थिर बनी रहें अन्य चीजें का मतलब अगर आपकी इंकम आपका टेस्ट प्राइस आफ शर्टिटूट गूट और एडवर्टिजमेंट में कोई बदलाव नहों तो किसी वस्तु के कीमत और वस्तु के मांग में उल्टा संबंद होता है there is inverse relationship between product prices and product demand it means to say if price of product high due to this price of demand for x will be low और अगर price of x will low then demand for x will high तो simple marsal का lack demand यह बटाता है कि इसी बस्तु के कीमत और किसी मांग के बीच जो संबंद है वो उल्टा है फिपरीथ है बस्तु के कीमत घटने पर मांग बढ़ जाती है और कीमत बढ़ने पर मांग घट जाती है तो marsal के lack demand के card अगर हम demand कर्व यहां पे हम खीचना चाहें दोस कीमत ले ले और यहां पे उस product की उतपादन या quantity ले ले तो आप देखिए यह होगा कि अगर product की price high है देखिए अगर यह P3 है तो demand सिर्फ X1 की होगी अगर कीमत घट गई P2 हो गई तो इसकी जो है demand बढ़के X2 हो जाएगी और कीमत और भी घट गई P3 हो गई तो यह जो बढ़के X3 हो जाएगी इसका मतलब आप देख रहे हैं जो यह demand curve है इसको हम मांग वक्र कहेंगे demand curve यह downward sloping है और इसका जो slope है दोस्तों आप देख रहे हैं यह negative slope है यह क्या है slope? negative slope है negative slope यह दिखाता है कि अगर कीमते जादा है तो मांग कम होगी और कीमते कम हो गई तो मांग जादा होगी इसका मतलब यह हुआ कि price यहाँ पे independent variable है और quantity जो है वो dependent variable है कीमत के घटने और बढ़ने से जो quantity है वो प्रभावित हो रही है कीमत बढ़ रहा है quantity की demand हम कम कर रहे है और कीमत घट जा रही है quantity की demand हम चादा कर रहे है तो जहां तक मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मार्सल का लाफ दिमान समझ में आ गया होगा मार्सल का लाफ दिमान ये बताता है कि अगर अन्य चीजें इस्थिर बनी रहे अन्य चीजों का मतलब आपकी income, test, preferences, price of substitute goods अगर इस्थिर बनी रहे तो product की price और product की demand में होता है inverse relation मेरा एक फ्रेंड लोग से वाई उत्तरपडिस में PCS का interview देने गया था उसके मजदार सवाल पूछा गया उस सवाल को मैं आपसे पूछता हूँ और मैं देखता हूँ कि क्या आप उसका जबाब दे पा रहे हैं कि नहीं कमेंट करिएगा कि क्या आपको समझ में आया या फ प्रोडक्ट के प्राइस पे क्या असर पड़ेगा कुश्चन को फिर से सुनिए लोग से वाई उत्तरपडिस में पूछा गया interview पर इच्छा में मेरे दोस्ते की गर्मी के दिनों में refrigerator की डिमांड बढ़ जाती है वहीं वर्ड कप में रंगीं टेलिविजन की डिमांड ऐस रवता दो सोचिए सुखिए सुनिए मार्चल का लाप चला की मांड इस कोष्चर्थए विप अपल अपलिके बनन नहीं है इसलिए अब लहीं है क्योंकि मार्चल ने बताया था कि जो उख्राइस है वो है इंडिपेंड लेव-अ और जो टीमांड है वह से इपेंडिं कि दिमाद बढ़ गई गर्मी में रिफ्रिजरेटर की आप समझ रहे हैं या फिर यह पूछा कि वर्लड कप में रंगीन टेलीविजन के डिमाद बढ़ गई तो प्राइस पर नहीं करते हैं तो इस जब कि वो मेरा दोस्ति इस फस गया अच्छा इकनॉमिस से जानका आपको यह बताना पड़ेगा कि माद सलकाल आफ इस पर अप्रिकेबल नहीं होगा क्योंकि मार्सल जो है प्राइस को इंडिपिंडेंट बरियेबल मानते हैं और बताते हैं कि दिमांड उससे प्राइस से दिमांड प्रवाइच होती है आपने कोशन को प लेकिन आप यहां भी आई अगर पी एक्स को हटा के आप वाई सुचिए तो इंकम से भी आपका डिमांड प्रभावित होता है हम लोग तो मैंगो मैं है आम आदमी जब मुझे कोई कीमत की कार्डिंग अगर आप गया और एक जैकेट बहुत अच्छा पसंद आया और कीमत देखे एक्स का ऐसे याद को मैं बताओ प्राइस आफ सफ्टीट्ट्स गुर्स बिसे में बात करूंगा प्राइस आफ सफ्टीट्स गुर्स जाते हैं कुछ दूसरा product purchase करके लाते हैं कुछ दूसरा product पापा के very car खरी नहीं है बहुत दीन से सोचे कि बैनार खरी देंगे और बैनार नहीं खरका variety watch के लगे चल आते हैं कि आप हमेशा उससी product के substitute की price का भूवी completion करते हैं demand के लिए और advertisement कुछ लोग अपने टेस्ट से इतना ज्यादा बढ़े होते हैं कि इस टेस्ट के आगे कुछ भी नहीं ना प्राइस ना इनकॉम मेरे साथ एक मेरे कली है वो मुफ्ती के सर्थ पहने के एकदम से दिवाने एक दिन खुझली कर रहा है कि मैंने पूछा क्या हुगा टेस्ट क्या है बहुत इंपोर्टेंट है तेस्ट कितना जड़ा इंपोर्टेंट है आप समझे भाथ को सब्सक्राइब नहीं ले शल्म ना ϛोय장 करता है कुछ लोग अपने युपिटर ने महान आया कमेता बचल से एड कराया है सुमाधार सूपर हिट तो आप समस्ते एड भी डिमांड के लिए बहुत जाने इंपोर्टेंट लेकिन मोश्ट इंपोर्टेंट डिटर्मिनेंट फार डिमांड इसक्राई साथ है यह सबसे जादा है और इसके पिस जो संबन है मैंने का इनुवर्स है और इस तरह की डिमांड का हमारे सामने आती है तो यह रहा दोस्तों डिमांड अनल्सिस आईए फिर से जल्दी से आजाते है सप्लाई अनल्सिस के उपर तूसरी चीज़ यह है कि जो प्रोड़क्ट की प्राइसिंग में डिमांड तो है ही डिमांड के साथ सा जो दूसरा इंपोर्टेंट उसका घटक है वो है सप्लाई और किसी भी प्रोड़क्ट की सप्लाई आप यहां पे सप्लाई आफ एक्स ले लिजे और यहां भी वही सेमसंग मोबाइल के एक्जामपल में ले रहा हूं इसकी सप्लाई डिटर्माइड करेगी फिर प्राईस आफ एक्स सप्लाई आफ इंपूट प्लस टेक्नोलाजी के लेबल पे तीन चीजे हैं जो सप्लाई आफ एक्स डिटर्माइड करती है किसी वस्त का उत्पादन कितना होगा पूर्त कितनी होगी पहले चीज़ उसी वस्त की कीमत कितनी है दूसरा सप्लाई आफ रा मिट्रियल इंपूट कितनी है और तीसा टेक्नोलाजीकल लेबल के है तीन चीजों से डिटर्माइड होती है लेकिन जो सबसी पावरफूल डिटर्मिनेंट है टिसी प्रोडक्ट के सप्लाई में तो सप्लाई फार एक्स आल्सो डिटर्माइड बाई पी एक्स जबकि ये दोनों तक तो कांस्टेंट बने रहे है इसका मतलब दोस्तों ये हुगा कि SX भी PX से डिटर्माइड होती है और Demand for X भी Price of X से डिटर्माइड होती है तो दोनों में फरक्त है Demand for X और Supply of X में अंतर ये है कि ये Proportionally Relation to PX है अगर हम Price of X को बढ़ाएं तो Supply of X बढ़ जाएगी और Price of X को घटाएं तो Supply of X घट जाएगी इसका मतलब जो वहाँ निगेटिव रिलेशन था यहाँ पे आप देख रहे हैं दोनों में जो रिलेशन है वो पॉजेटिव रिलेशन है कैसे कैसे सिदा सम्मन है माली जी कि कोई चीज है माली जी कि मैंने एक बुक लिखे और उस बुक की बहुत ज़्यादा प्राइस बरने लगे तो मैं और साप्लाई को बढ़ाओंगा जल्दी जल्दी कि मुझे फायदा होगा आलू की जो है प्राइस बरने लगी जल्दी जल्दी लोग बनाएंगे सैनिटाइजर की देखिए क्या हुआ सैनिटाइजर की प्राइस बरने लगी कितनी सैनिटाइजर कोभीट मिबन गया मास्क आपने देखा प्राइस बरने लगे कितना लोग मास्क बना ली पॉजेटिव ही ले सारण है कीमते घट बढ़ जा रहे थी हम डिमांड घटा दे रहे थे यहां देखिए जब अनल्सिस करते हैं और धान से समझने वाली बात यह है कि दिमांड अनल्सिस हम करते हैं बिल्कुल दिमांड में बैठा ली दिमांड अनल्सिस हम करते हैं कंजूमर के लिए सप्लाई अनल्सिस उड़ा करें तो हमारा जो supply curve होगा यह positive होगा ऊपर के तरह उठता हुआ होगा और यहां पर product की price आप लिखिए और यहां पर quantity supply जब करेंगे तो इस तरह का देखिए आपको positive चीजहें मिलेगी इसका मतलब यह होगा कि यह supply curve है supply है यह supply curve दिखाता है कि अगर प्राइस है तो supply एक्स ओन कर रहा है और ज्यादा प्राइस हुई तो supply बढ़ा है एक्स टू किया और ज्यादा कीमत बढ़ने पर supply आपका बढ़ रहा है जब कि यह प्राइस के सेटिटर्माइन होगा एकाड़िंग तो अब आएये हमारे लिए के नहीं हो गया बहुता आसान क्यों वाद यह हुआ सप्लाइड यह वा दिमांड फार सेमसर यह वाग्या सप्लाइउ फार सेमसर जहां एक दूसरे को इंटरेक्ट करेंगी कीमत यहीं पर निधायत हो गया 20,000 रुपे 20 के और यह हो गई quantity determined अब जब देखिए अगर किसी कारण से डिमांड बढ़ जाए सेंसंग की क्योंकि आपने देखा कि चाइनीज कंपनियों के प्रती लोगों में सेंसंंग का डिमांड यैक्टम से बढ़ गई जब शेमवह का ढीमांड बनेंगी तो दिमांड कर्शीप्ट हो जाएका राइड और जब ले के ही इसकी प्राइस बढ़के तुरंद हो गई 25,000,000 हो गई ऐसे ही आलू के भी ले सकते हैं आलू की डिमांड बढ़ जाएगी अगर डिमांड फार S1 से डिमांड फार S2 हो जाएगी तो आलू की कीमत 20 रुपे से 25 रुपे हो जेगी इसका मतलब डिमांड बढ़ा दीजिए और बनाएंगे तो और आप एक ही इसकी प्राइस बढ़ जाएंगी लेकिन उल्टा अगर डिमांड घट जाए डिएस त्री अगर माल दीजिए डिएस से डिमांड घट गया कई बाल लोगों को लागा कि कोई बात हो गई इस प्रट्रेक्ट को नेक अभी आतने देखा ना गट गई फटाक से गट गई क्यों गट गई क्यों की यहाँ है और अगर डिमांड जो है आपका दोस्तों बढ़ लोगी इसका मतलब क्या हुआ नेकि किसी प्रट्रेक्ट की प्राइस कैसे डिटरमाइन होती है उत्तर है इंटरथ टेमांड ये रिश्वार अगर और आगर वह से दो आगकर अगर तो प्राइसर आपकी घड़ जाएंगे इसका मतलब अगर सप्लाइव फी चेंज हो जाए और डिमांड भी चेंज हो जाए तो प्राइस उसी के काईडिंग चैंज हो बढ़ गयी तो टमाट्र की सब्लाइब अगया चैसिता हो गया है लेकिं जाड़ी की दिनों में तो आप देखते हैं टमाट्र की दिमांड भी बहुत बढ़ जाती है पहले पापर एक पएक करते थे जारे तो दो के आदे नियुक्त दिमांद वहीं बहुत बढ़ा है यहां पर देखिए द्रमाटर के जारे में सप्लाई भी बहुत बढ़ी है और दिमांड भी बढ़ी है लेकिन दिमांड से जादा सप्लाई बढ़ी है प्राइस गिर गया आप समझ रहे हैं तो इंपोर्टेंट है दिमांड एंड सप्लाई का इंटरेक्शन किसी प्रॉडट क प्राइस कब बढ़ेगी जब सप्लाई के तुन्ना में डिमांड जादा पड़ जाए तो कीमत उल्टा बढ़ जाएगी अगर डिजल पेट्रोलियम का डिमांड घट जाए और सप्लाई और भी घट जाए जैसे गोल्ड का देखिए गोल्ड इसमें बहुत बेहगा है दिमां यह महाँ होता जा रहा है तो देखिए दोस्तों डिमांड और सप्लाई का इंट्रक्शन बहुत इंपर्टेंट है एक वीडियो मुझे बनाना पड़ेगा आपको बहुत क्लियर कर समझाने की कि डिमांड कैसे होता है सप्लाई कैसे होता है लेकिन एक चीज इस लेशन को हमेशा त्यार रखिएगा कि अगर आपकी डिमांड बढ़ जाएगी तो आप वैलूएबल हो जाएगे और अगर आपकी सप्लाई बढ़ जाएगी तो आपकी कीमत घड़ जाएगी यह स्थीरी को अपने जियों ही उतारिए कुछ ह जाए आता रहा है यह वीडियो बहुत ज़्यादा इक्वाटेंट है पूरे वीडियो को बिल्कुल लास्ट देखेगा दिखविजय इकनामिका को अब आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दिखविजय इकनामिक को सब्सक्राइब करिए हम सबसे बहतर क्वालिटी की आतेंटिक वीडियो आपको देने का कर रहे हैं अपना पूरा प्रयास तो दोस्तो आयए हम लोग सीखते हैं कि क्या है Change in demand का मतलब मांग में परिवरतन का मतलब कल की वीडियो में मैंने बिल्कुल क्लियर किया था कि मांग का मतलब क्या है जब मैं demand की बात करता हूँ तो यह आपके desire और want से अलग होता है मांग में important होता है purchasing power किसी चीज की आओ सकता और उसको खरीदने की सकती ability to pay अगर नहीं है तो मांग नहीं है मेरे पास किसी वस्तु की आओ सकता है और उस वस्तु को खरीदने की चमता है ability है purchasing power है तब ही मैं उसको कौँगा मांग कल के वीडियो में ये भी clear किये थे हम कि जो मांग के निर्धारक है demand for x माल लिजे मुझे x की मांग करनी है demand करनी है तो ये 5 चीजों के द्वारा निर्धारक होता है पहला चीज उस बस्तु की price क्या है दूसरा मेरी income y क्या है मेरा test or preference क्या है price of substitute goods क्या है और ये advertisement का label क्या है तो ये 5 चीजे demand के निर्धारक होती है लेकिन अगर ये चार चीजों को मैं इस्थिर मालनू मेरे income को अपने test को price of substitute goods को और advertisement को तो actually px और dx में एक reciprocal relation है और इसलिए आपने देखा कि मान वार्ट में नीचे गिरता हुआ है ये जो है downward sloping है negative sloping है और ये दिखाता है कि अगर कीमत ज़्यादा होगी तो मान कम होगी और कीमत कम होगी तो मान ज़्यादा होगी तो दोस्तों आईए यहां से हम शुरू करते हैं कि मान में विस्तार expansion in demand या फिर मान में संकूचन contraction in demand का मतलब क्या है मालेजे दोस्तों यहां इस diagram में आप अच्छे से समझ पाएंगे मान जी किसी product की price है 10 rupees और 10 rupees पे मैं उस product के 20 unit को purchase करता हूँ मतलब 10 rupees उस product की price है और इस पे मैं 20 unit उस product को purchase करता हूँ मान जी उस product की price बढ़के 12 rupees हो गई तो मान का नियम यही है कि अगर किसी वस्त की price बढ़ेगी तो मैं उसकी demand कम करूगा तो आप देखते हैं कि जब यह 12 rupees होता है तो यह मेरी demand कम हो जाती है अब मैं इसका सिर्फ 15 unit ही demand करता हूँ purchase करता हूँ तो इसका मतलब यह हुआ कि कीमत बढ़ने की वज़ा से मैंने अपने मांग को पहले का पेख्षा जो है contact किया है संकुचित किया है तो दोस्तों पहले मैं था e-point पे अब मैं e-point पे नौग होके उसी मांग वक्र के even point पे चलाया तो e-bindu से even पे जाना ही मांग में संकुचन है contraction in demand है मांग की संकुचन है मतलब अगर कीमत बढ़ने पे मांग कम हो गई तो इसी को हम contraction in demand कहेंगे वाइस वर्सा अगर उस product की price दस रुपे से घट के 8 रुपया दोस्तों हो गई और 10 से 8 रुपया होने पे उस product की मैं demand पी सिकाई से बढ़ा के 25 सिकाई कर देता हूँ तो आप देखते हैं ऐसे में मैं e point से e to point पे चला आता हूँ इसका मतलब पहले से ज़्यादा मैं product को ले रहा हूं demand कर रहा हूं पर्चेज कर रहा हूं तो दोस्तों e से e to पे आने को हम कहेंगे expansion in demand demand मतलब मांग में विस्टााइग ooKEEं तो दो कौन सिप्ट यहां पर आघाया मांग में विस्ताइग और मांग में संबकूचन कीमत बढ़ने पे उसी मान्वक्र पे अगर आप left word आप जो है left word shift हो गय है में विस्तार और सुनकूचन की जब मैं बात करता हूं तो मैं उस product के price के change होने पर demand में किस तरीके से change हो रहा है इसकी बात में कर रहा हूं यहाँ पर मैं income test preferences या advertisement को constant मानना हूं और product के price को change होने पर demand में किस तरीके से response आ रहा है उसको मैं check कर रहा हूं actually जब मैं मांग में विस्तार और सुनकूचन की बात करूंगा expansion and contraction in demand तो मांग वक्र दोस्तों वही बना रहेगा डीडी वही बना रहेगा सिर्फ हम मांग वक्र से एक बिंदू से दूसरे बिंद पर movement करें इसका मतलब movement along demand कर उसी मांग वक्र पर आगे और पीशे के तरफ हम जा रहे हैं demand कर वही दा रहे हैं सिर्फ prices के change होने से demand जो है या तो extension हो जा रहा है उसका या फिर contraction हो रहा है तो expansion आप समझ गया होंगे कि कीमत में कमी होने यह expansion तब होगा जब उसी product कीमत में बीद हो और मांग वक्र वही बना रहे है और आप उसके leftward shift हो जाए फिर आजए दूसरा चीज मांग में ब्रिधिवद कमी increasing and decreasing in demand इसको हम intensification भी इंगलिस में बोलते हैं और decreasing को weakening in demand भी बोलते हैं तो दोस्तों इसको क्या है इसको बहुत अच्छे से समझेए कि मांग में ब्रिथ वकमी in increasing and decreasing in demand का क्या मतलब है अब अब फिर यहीं क्या आई मैंने कहा कि जो मांग के निधारक है वो पी एक्स है वाई है टी पीजीरो एड अब मैं क्या कर रहा हूं इस बात मैं पी एक्स को कॉंस्टेंट माले ना माल लिया कि मैं जो प्राइट सा प्रोड़क्ट है वो वही है मालीजी कि मुझे एक मोबाइल प्रचेज करनी और मोबाइल की प्राइस अठारा हजार है उसमें कोई बदलाव नहीं आया है वो कॉंस्टेंट है लेकिन मेरी इंकम बढ़ गई मेरे इंकम पचास हजार से एक लाख हो गई ऐसे दोस्तों देखिए प्राइस तो वही बनी हुई है और मेरी जो दिमांड पहले एक्स वन थी अब वो एक्स टू हो गई हुआ यह कि मैं क्या किया इंकम बढ़ने के वज़ा से यह इब इन उसे ईवन पर आ गया लेकिन यह जो ईवन है दोस्तों यह दिमांड कर राइट वर्ड सिफ्ट हो गया है मतलब आप इसके पीछे और कुछ रिस्पॉंसिवल्स कैर्ण है वो कौन की से रिस्पॉंसिवल हो सकते हैं दोस्तों जिसके वज़ां से हमारा जो मान वर्ड रहा है वही राइट वर्ड नोग लागे किसी भी चीज की पापुलरिटी बढ़ जाती है तो आप सडेनली उसकी प्राइसे तो वही रगती है लेकिन आप दिमांड बढ़ा देते हैं जैसे आपने देखा कि अभी कोबीट की एरा में सेनेटाइजर की डिमांड देका एक बढ़ाए प्राइसे नहीं चेंज हुए या पी इंकम 50 रहा से 5 राख हो जाए तो मैं मोबाईल की सीधे जो है दिमांड बढ़ा दिया तो यहां पर इनिक्रीजी हो गई या फिर कोई प्रोड़क्ट फैसन में आ गई या फिर क्या हुआ कि मेरा टेष्ट बदल गया जब मैं कहने लगा कि सिर्फ यही प्रोड़क्ट ह कर देगी और यहां पर इनक्रीजी इंडिमांड हो जाएका मांग वकट ही बंदल जाएगा इसका असे तो आप रिफिल की दिमांड को बढ़ा सकते हैं तो यह चीजह हो सकती है कि प्रोड़क्ट बहुत जादा फेमस हो जाए मेरी इंकम बहुत जादा बढ़ जाए मेरा टेस्ट एक बदल या फिर इडवर्टीजमेंट कही बाद क्या होता है कि हम अपने डिमांड को प्रभावित कर देता है अजकल आप देखिए ओलिको पूली में जो कंपनियां है और वो रुपया खर्च कर रहे हैं इसका कारण क्य कैसा है कि अगर अभिता बच्चन आके स्कूटी का अडवर्टीजमेंट कर दें तो हम इसकूटी पर्चेस करते हैं जब कि इबच्चन कभी स्कूटी में चलते ही नहीं होगे फिर भी क्या कर दे तो अगर आदवर्टीजमेंट करा दे तो हम दिमांड काई बढ़ा दिये इसको हम कहेंगे increasing in demand, intensification in demand, लेकिन इसका उल्टा भी हो सकता है, decreasing and weakening in demand भी हो सकता है, माली ची क्या हुआ, कि उसी price पे, price में किसी तरह का परवर्त नहीं हुआ, लेकिन ये जो demand curve है, वो अब leftward shift हो गया, पीछे की तरफ shift हो गया, मतलब पहले D1, D1 से D2, D2 हो गया था, अब ये D0, D0 हो जाए, ऐसा भी हो सकता है, मतलब क्या हुआ, कि prices तो 10 रुपया है, लेकिन जो मैं demand कर रहा था, वो x1 के जगा पे, अब x0 कर रहा हुआ, मतलब पहले से कम कर रहा हुआ, जब demand कर दोस्तों, पहले से कम हो गया, तो ऐसी में आप देखेंगे, जो demand curve है, वो खुद shift हो जाएगा, वो अब आप e से e0 पे आ गये, लेकिन यहाँ पे जिसे जो यहाँ पे आप आये हैं न, इसको हम कहेंगे, decreasing in demand, इसको हम कहेंगे, decreasing in demand, मांग में कमी, ओके, इसको किनी इंडिमांड भी कहेंगे, मांग में कम, यो ली भी कहेंगे, इसका मतलब क्या हुआ है, यहाँ पे, कीमत तो वही है था, लेकिन मेरी income कम हो गई, COVID में किसी की नोकरी चली गई लोग बिरोजगार हो गए, demand कम करती है, या कोई product ऐसा था जो बिल्कुल फैसल से बाहत होने लगा, या फिर उसकी एक rumor उड़ गई, आपने देखा, कई बार rumor गिरने की वज़ा से भी, क्या होती है, product की prices वही बनी रहती है, demand कम हो जाती है, तो वही responsible factor जो यहाँ थी है, व कर आप competition में देखते हैं, तो कई बात पूछा जाता है कि दोनों में अंतर क्या है, expansion in demand और contraction in demand में जो मान का schedule है, वही बना रहता है, मान वक नहीं बदलता है, हम उसी मान वक रपे rightward या leftward, जो है क्या होते है, move कर रहे होते हैं, लेकिन जब हम increasing and decreasing of demand की बात करते हैं, तो हम हमारा जो schedule है, demand curve का, वह backward या rightward shift हो जाता है, इसको हम कहते है, increasing and decreasing in demand, तो दोस्तों यह रहा हमारा कि कि किस तरीके से मान में परिवर्तन होता है, और मान में परिवर्तन जो हो सकता है, आपके दो चीजों के वज़ा से, या तो price of product change हो, या फिर जो यहाँ अरय variable है, वो change हो, तो एक दोस्तों यह बड़ा छोड़ा सा concept है, जो मैंने आपको concept लोफ से clear किया, अगर आपको इसमें कोई भी कमी लगे, आपको न समझ में आए, तो comment करिए, मैं आपको answer दूगा, लेकिन मतपूर है, आपको willpower, willpower इस्टांग करिए, पढ़ने का मन बनाईए, economic से प्यार क लिए, कुछी भी करिएगा, आप इसमें बहुत अच्छा करेंगे, तो थोड़ा साल दिल्चास भी बढ़ाएगे, कुछ अच्छा करिए, कुछ पर सप्लाई कर्भ है, वो किस तरीके से shift होता है, किस तरीके से दोनों कर इंडरेक्ट करते हैं, और किस तरह से price determination होता है, औ और product कितना sell होगा, उसका determination होता है, तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा important है, competition में, demand और supply के shift के उपर बहुत ज़्यादा प्रस्न पूछा जाता है, तो पूरे वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल लाश्ट तक देखिएगा, दिखविजा एकनोमिका तो आएए दोस्तों हम बात करते हैं, shift in demand and supply curve की, कि किस तरीके से demand और supply curve shift होते हैं, और किस तरीके से price determine होता है, दोस्तों जब आप कहते हैं कि demand बढ़ गया, तो यहाँ पे मैं ये बताने जा रहा हूँ कि demand बढ़ने से demand curve कैसे shift होगा, जब आप कहते हैं, demand घट गया, तो demand supply बढ़ गई या supply घट गई, तो संबंधित supply curve किस तरीके से shift होगा, सबसे पहले जो basic चीज़े मैं आपको बता दो, कभी भी आप ये मत कहिए कि supply curve ऊपर shift हुआ, या फिर demand curve ऊपर shift हुआ, या फिर demand curve नीचे shift हुआ, demand या supply curve टेकनिकली या rational तरीके से कहा जाए, तो ऊपर य demand curve हमेशा right word दाहिने की तरफ या फिर left word बाएं के तरफ shift होते हैं, इसलिए जो सही सब्द आपको यूज करना चाहिए, वो right word shifting और left word shifting की बात करना चाहिए, दाहिने की तरफ भी वरतन या फिर बाएं के तरफ भी वरतन होना चाहिए, अब इसका जो formula है जो आपको किसी कित काम में नहीं मिलेगा, वो यहां मैं आपके सामने रख रहा हूँ, अगर इस formula को आप समझ लें, तो lifetime ये question आप कभी गलत नहीं करेंगे, वो formula क्या है, यदि मांग या पूर्ती बढ़े, यदि demand या supply increase हो, बढ़े, तो then, सम्बंदित कर्व दाहिने shift होगा, if demand and supply increase, then related curve shift right word, अगर मांग या पूर्ती बढ़ती है, तो सम्बंदित वक्र, सम्बंदित वक्र का मतलब है, मांग से सम्बंदित वक्र, मांग वक्र होता है, और पूर्ती से सम्बंदित वक्र, पूर्ती वक्र होता है, दोनों ही दाहिने की तरफ shift होगे, पहुत ध्यांचस मैंगेगा, द जाएंगे, ऊपर या नीचे के तरफ shift नहीं होंगे, हमेशा बढ़ने पे, चाहे demand बढ़ जाए, चाहे supply बढ़ जाए, जो संबंधित वक्र है, वो दाहिने shift होगा, rightward shift होगा, और जब demand या supply घट जाए, तो उससे संबंधित वक्र, demand से संबंधित वक्र, demand, या फिर supply से संब demand curve है, downward sloping, आप देख रहे होगे, और यहाँ पे जो है equilibrium point यह है, demand curve negative slope वाला है, यहाँ पे आप देख रहे हैं, और जो supply curve वो positive slope वाला है, अब माली जी एक प्रसन आप से पूछा गया, कि एकनामी में किसी product की, जिस product की यहाँ बात हो रही है, उस product की एकनामी में demand बढ़ ग गई, तो demand बढ़ गई, तो supply curve का आप मत change करिए, क्योंकि demand से सम्मंधित वक्र क्या होता है, demand curve होता है, demand curve shift rightward, अब देखिए, इसका मतलब जो demand curve है, यह rightward, अब rightward क्या है मेरा, देखिए, यह मेरा है left, तो यह होगा leftward, यह मेरा हाथ दाहिना है, तो rightward का मतलब दाहिने की और मैं e-point पे हूँ, तो मेरा rightward क्या होगा दोस्तों, यह होगा, यह देखिए, इसका मतलब अब जो demand curve नया होगा, अगर इस product की demand बढ़ गई है, तो अब यह होगा D1, D1, पहले DD था, अब होगा D1, D1, इसका मतलब यह जो DD curve है, वो shift हो रहा है, किधर shift हो रहा है, देखि है, कि किसी product का demand बढ़ गया, और supply नहीं बढ़ा, तो इसका paradigm क्या होगा, इकनामी में quantity Q1 थी, और price माली जी P1 थी, लेकिन जब demand बढ़ गया, तो इकनामी में quantity Q2 हो गई, और price भी बढ़ के P2 हो गई, इसका मतलब क्या होगा, कि अगर उस product की demand बढ़ी, तो वो product पहले से ज पनीर की demand बढ़ गई, तो जब पनीर की demand बढ़ गई, तो पनीर की supply तो constant है, लेकिन गाय ने दूद देना नहीं बढ़ाया है, तो ऐसे में जो demand बढ़ा, तो rightward shift होने के वज़ा से पनीर जो है, 200 रुपे केजी से 300 रुपे केजी हो गया, flowers की demand आप जानते हैं, अभी आपक पर हम देखते हैं, गुलाब भी जो है, एक गुलाब पचास रुपे में बिग जाता है, तो देखिए, गुलाब की supply तो बढ़ नहीं जाएगा, तो दस दे दे, वो चार्ट फुलता है, तो चार्ट फुल एगा, लेकिन आपने demand बना दिया, तो सीधे क्या होगा, कि ये ज कर्व उपर हो नीचे नहीं, ये गलत concept है, क्यों गलत है, अभी जब supply में आप उपर नीचे करिएगा, तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा, कि अगर ये देखिए मेरा supply कर्माल लीजे कि ये demand है, और ये supply है, ये supply है, ये supply है, ये demand है, ये demand है, अब मैं कहूं जैसे कि supply बढ़ गई है, तो दोस्तों, अब आप supply में, जैसे कि अपनी demand में कहा, कुछ लों कहते है, किताबों में भी लिखा रहाता है, कि उपर, तो अगर आप supply को बढ़ना उपर कहेंगे, ये बढ़ना, तो ये गलत हो जाएगे, ये supply का घटना है, बढ़ने का मतलब मैंने कहा क इसका मतलब ये जो supply कर्व है, बढ़ने का मतलब अब ये supply कर्व S1, S1 नीचे की तरफ दिखी जा रहा है, और ये ही देखे मेरा दाहिना हाते है, राइट वर्ड, और ये मेरा लेफ्ट है, लेफ्ट वर्ड, तो क्या हुआ, supply बढ़ातो है, supply कर्व किधर सिफ्ट हो गया, दाहिने सिफ्ट हुआ, ये है दाहिने, और ये भी है दाहिने, ये भी है मेरे दाहिने, राइट वर्ड, लेकिन अगर उपर हो नीचे कहिएगा, तो demand कर्व उपर सिफ्ट हुआ, तो supply कर्व नीचे, तो उपर नीचे जितने लोग समझते हैं, अपने आप उस concept को गलत कर ल तो supply कर्व आल्सो शिफ्ट राइट वर्ड, दाहिने की तरफ शिफ्ट हुआ है, न की नीचे की तरफ शिफ्ट हुआ है, नीचे क्या होता है, दूसरा चलिए मैं बताता हूं, अगर मैं कहूं कि demand घट गया, तो demand घटने का मतलब जो dd कर्व है, मैंने क्या बताया, अगर क लेफ्ट वर्ड, बाने की तरफ शिफ्ट हो गया, अब देखिए, supply कर्व ये SS constant है, लेकिन जब ये मैंने कर्व शिफ्ट कराया, लेफ्ट की तरफ, तो अब ये देखिए क्या हुआ, प्राइस घट गई, अब ये हो गया P0 और ये quantity घट के हो गया Q0, इसका मतलब अगर द और दिमांड घट नेक वज़े से supply तो constant थी, जो था, आपने क्या किया जब दिमांड घट आया, तो सीधे सीधे उसके private गई, इतना गदा COVID का वो हो गया कि आपने chicken का और भी दिमांड घट आया, पहले कुछ लोग खा रहे थे, बाद में वो बीटर के मारे खाना बन कर दि तो यहां कि आप देखिए, यह कर्भ जब डिमांड घटेगा, तो नीचे मत कहिए फिर, इसके लिए सही सब्द करिए left word, बाय के तरफ देखिए, यह मेरा बाया हात है, तो बाय के तरफ सीधे हो रहा है, यह बाया है मेरा, बाय के तरफ, इसका मतलब जो डिमांड कम होगी तो प्राइसेज कम हो जाएगे, अगर सप्लाई दी हुई हो तो, तो डिमांड कर स्ट की दर हुआ दोस्तों, घटने पर बाय, क्योंकि फार्मूला देखिए साब साब करता है, यह दि मांगे आप तो घटे तो संबंदित हुआ कर left word shift होगा, मांग घटे तो मांग left word होगा और supply घटे तो supply left word होगा, अब जब ऊपर नीचे वारा concept यहां लगाएगी जड़ा तो आप, आप तो कहेंगे demand जो है, नीचे आया है, लेकिन अगर supply आप जड़ा देखिए, अगर आपकी supply घट गई, तो आप नीचे करेंगे, तो यह बढ़ना हो जाएगा, लेकिन जब घ supply करों कभी ऊपर और नीचे नहीं खी सकते हैं, दोस्तों, demand और supply कर, shift होते हैं, upward, right, बाएग की तरफ दाएग की तरफ, और इसी बाएग और दाएग में, prices जो product के हैं, वो change होते हैं, prices बढ़ जाते हैं, या prices घट जाते हैं, like example, आपको मैं कुछ questions दे रहा हूँ, जैसे like example, आइए discuss करते हैं, अभी जारा का season आया, और आपने देखा, full गो भी, शुरू में, एक full गो भी, हमारे यहां, बिक रहा था, शुरू में, 70 रुपे का एक, और अब बिक रहा है, 20 रुपे में एक, क्या कारण होगा, पता ही है, क्या कारण होगा, सबसे ब्रा कारण, supply कम नहीं हुई है, demand भी बढ़ी है, लेकिन demand से बहुत ज्यादा supply बढ़ी है, आप समझ रहे हैं, जब आप से पूछा जाए प्रस्त, तो बहुत ध्यान से समझे, देखिए, ऐसा बिल्कुल मत कहिएगा, कि जारे के दिन में supply बढ़ गई और demand कम हुई, ना, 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 जारे की दिन में गोभी की supply बहुत जादा है, demand भी जादा है, लेकिन supply के तुलना में कम है, तो सीधा सनिया में, अगर किसी चीज की supply बहुत बढ़ जाए, और demand अप एक शाक्रित उस supply के बरावन हो, तो prices घड़ जाएगे, अभी आप देखिएगा, अभी tomato आपको मिलेगा 10 रु प्रियास करता हूँ, demand और supply के जो interaction है न, वही किसी भी product का price determine करता है, यसे माल लीजिए, यसे माल लीजिए, कि यहाँ पे, एक example में ले रहा हूँ, यह माल लीजिए, कि demand और supply है petroleum की, demand for petroleum and supply for petroleum, और यहाँ पे माल लीजिए कि 75 रुपी लीटर यहाँ पे petroleum बिक रहा है, 75 प्राइस हो गई, यह उसकी quantity हो गई, माल लीजिए, दोस्तों की गल्फ वार शुरूर हो गया, गल्फ वार शुरूर हो गया, और supply यह उपिक देशों ने एकदम से काईटर ने बंद कर दिया, तो supply घट गई, तो अब बताई, supply कर घट गई, तो supply किधा shift करें हम, आपको फ 500 रुप्या हो गया, और भी कम करें, तो यह बढ़के जो है, 200 रुप्या लीटर हो गया, और भी यह उपिक देश कम कर दे, तो 500 रुप्या लीटर हो गया, आप जबाद देखिए, अगर किसी चीज की supply घट रही है, supply घट रही है, तो product महंगा हो रहा है, जबकि demand उतना ही ह तो price फिर धीरे-धीरे adjust करने लगेगी, क्यों? क्योंकि अब जो है, demand अगर घटने लगेगा, तो demand कर ऐसे मीचे की तरफ जाने लगेगा, और नीचे की तरफ जाने के वज़ा से prices आपके उस ratio में नहीं बढ़ेंगे, अगर demand पहले के बराबर है, देखिए यह कर बजिए, ह हमने black खीचा हुआ है, तो prices 200 होगे, लेकिन demand भी अगर लगातार कम हो जाए, तो आप देखेंगे, price यह exist करता है, तो कुल मिला जुला के, इसको कहते है market का इक invisible hint, जब prices हमारी बढ़ने लगती है, तो हमारी demand भी घटने लगती है, अगर सिर्फ supply घटे, और demand उतना ही है, जैसे कि अभी आपने देखा दो साल पहले, कि अरहर की डाल 25 रुपे केजी हो गई थी, तो पापा जो 4 केजी अरहर की डाल लाते है, वो एक केजी लाते थे, अगर वो 4 केजी फिर लेके आते हैं, तो यह 100 रुपे केजी हो गया था, इसको कहते है, पावरा market, की प्राइस है, वो ग्रेटर देन अलहाबाद है, इसको आपको डाइग्राम से बनाना है, डिमांड और सप्लाई करव से, यह होमवर्क और इसे आप मेरे टेलिग्राम चैनल पे सेयर करिएगा, बनाके, टेलिग्राम चैनल आप लोग जानते है, अड़ रेट, डी, एस, आ अलहाबाद है, अब मेरे प्रस्त है कि इसे डाइग्राम के माध्यम से आपको बनाना है, कि क्यों ऐसा है कि नुटर में जो प्राइस है, वो जो है अलहाबाद से जादा है, इसके लिए आपको एक размер diagram बनाएगगा, उस composite diagram में land के प्राइस भीएगा, कितनी है इलहाबाद मे और कितनी ज़्यादा सप्लाई है और इलाहबाद में और फिर कम्प्रिजन करके नोडा में आप पते हैं क्यों नोडा में ज़्यादा है यह आपको हुमर करें लेकिन सबसे महतरपूर और अंतीम बात इस क्लास का एक मूरल जो है अबजेक्टिव है एक मूरल उद्देश से उसको समझेए मैंने कहा कि अगर किसी चीज की सप्लाई कॉंस्टेंट है और डिमांड बढ़ जाए तो वो प्राइस मेंगी हो जाती है दूसरे अगर किसी चीज की डिमांड कॉंस्टेंट है और सप्लाई बढ़ जाए तो वो बस तो सस्ती हो जाती है जैसे मैंने बताया चिकन दस रुपे के जी बिग गया क्योंकि डिमांड बिलकुल कम हो और सप्लाई उतनी ही थी दूसरे चीज मैं आपको ये बताया कि अगर किसी चीज की सप्लाई हुतनीर है और डिमांड बढ़ जाया तो वो चीज तो यहां पे मैं आपको एक मुरल जो उद्दिस है वो आपको क्लियर कर दो जो निचुरल ला है जो मार्केट का ला है वो हमारे ओपर भी लागू होता है कुछ ऐसा करिए बहुत ध्यान से सुनिएगा आप बहुत अच्छा गाना गा लीजे आप बहुत अच्छा डान्स कर दीजे आप बहुत अच्छा कोमेडी कर लीजे आप कुछ भी बहुत अच्छा कर लेगे अगर आप कुछ भी बहुत अच्छा कर लेंगे तो आप बैलुएबल हो जाएंगे आपकी प्राइस बढ़ जा कुछ अच्छा पूछेगे कि आपका इमांड बढ़ सप्लाई तो आप बढ़ा नहीं सकते हैं आप एक ही हैं लेकिन कुछ अच्छा काम करिए जिससे आपके इमांड बर जाए आप वैलूएबल हो जाएंगे आपको समाज पूछेगा ऐसा बिल्Elकुल मत करिए कि आपकी डिमांड जो τον भढ़ाई यह आपकी पढ़ती जए आप मूवी में भी मिलते हैं इसनेkorाय भूम रहे हैं, मार्केट जंयकों जाया कर रहा है, डिमांड नहीं को सप्लाई आप सिर्फ membh र्धि जाएंगे, आपको कोई अच्छा करिए कुछ बड़ा करिए कुछ ऐसा करिए कि लोग आपसे प्रभावित हो आपकी डिमांड करें यकीन मालिएगा आपका दिन बदल जाएगा आपकी परस्नालिटी बदल जाएगी अच्छा सोचिए पॉजिटिव सोचिए था कि ये मत हार ये मत युवा है अभी आपने जोस है शमता है मेरे पिता जी कहा करते थे और मैं अपने जीवन में इस बात को कभी नहीं भूलूँगा कुछ दिन पहले उनका देहान थो गया वो कहा करते थे कि अगर आपके पास समय है और समय के साथ साथ आपके कार करने के शमता है और फिर भी आप काम नहीं कर तो आप समाज के द्वारा दंड के भागिदारी हैं। ऐसा हो सकता है कि किसी के पास समय तो हो लेकिन काम करने की उर्जा नहीं हो, असक्त हो, बीमार हो, लंबी बीमारी से गरसित हो। उसे समाज या आप कभी ये द्रिष्टे नहीं देखेंगे, क्योंकि वो करही नहीं पा और आपके पास काम करने की उर्जा भी है, फिर भी आप नहीं कर रहे हैं। आप अपको दंड दिया जाना चाहिए, समाज आपको माफ नहीं करेगा। आने वाली पीडिया आपको माफ नहीं करेगी। इसलिए कुछ अच्छा करिए, कुछ बड़ा करिए। थेंक्यू आज की वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट कॉंसेप्ट है आप सिखेंगे क्लासिकल एजम्संस क्या थे और क्लासिकल के जो बेसिक पिलर्स थे उसके अधार पे वो कंक्लूड क्या करना चाहते थे तो एक दम इंपॉर्टेंट और बेसिक वीडियो आपके सब्सक्राइब करें क्योंकि सबसे अथेंटिक वीडियो हम आप तक चाहते हैं पहुचाना और आप सारे वीडियो को देखिए और सबसे पहले मैं आप को यह बताओ कि क्लासिकल सब्द का सबसे पहले परियोग काल मार्क्स ने गिया का कहाना था कि क्लासिकल का मतलब डेविड रिकार्ड़ो और उनके पुरुवर्वर्तियों से था जिसमें Adam Smith भी समलित हैं लेकिन जब केंस आते हैं तो वो बताते हैं कि Classical का मतलब Adam Smith के followers से हैं जिसमें J.A. Smith, Marshall और P.U. आते हैं कई बार आप इस दुबिधा में Classical और New Classical दो सब्दों का प्रियोग करते हैं दोनों में कोई बेसिक फरक नहीं है दोनों एक ही सिद्धान को एक ही थौट को इस्टेबलिस करना चाहते हैं लेकिन जो इस्टेबलिस करने का तरीका वो थोड़ा सा डिफरेंट है जो Classical थे वो बेसिकली कुछ दार्शनिक अधारों पे अपने व्याक्षा को करना चाहते थे या फिर व्याक्षा देते हैं वहीं पे जो New Classical है उसको थोड़ा सा Science Tree के प्रोच में एक ही बातों को दोनों लोग के निक्लूड करते हैं इसलिए कभी भी आप Classical और New Classical में कभी भी आफ कन्फ्यूज नौगबा करें तो दोस्तों Classical कुछ बेसिक मानेताओं पे कुछ बेसिक assumptions के अधार पे कुछ निस्कर्स ट्रा करते हैं दोस्तों Classical एकनामिश में कोई बिसेश कर इंप्लाइमेंट और इंकम की थीरी नहीं दी इसी एजंशन पॉस्टूलेट के अधार पे हम उनकी थीरी की एक रूफ रेखा बनाते हैं जिसके अधार पे हम क्लिकलूड करते हैं कि Classical एकनामिश यह बताना चाहते थे कि एकनामिश की जो जनरल टेंडेंसी होती है जो एक एक नेचुरल फेरा मिना नहीं होगा एक टेंपरोरी फेरा मिना होगा जो अपने आप एटोमेटिक एड़्जेस्ट हो जाएगी और दिर्गकाल में हमेशा फुल इंप्लाइमेंट पूर रोजगार बना रहेगा जब Classical एकनामिश यह कहते हैं कि दिर्गकाल में लांग र मिल जाएगा इसका मतलब पूर रोजगार के दसा में भी वालूंटरी और फ्रिक्सनल अनिंप्लाइमेंट का अस्ति तो बना रहेगा इसलिए जब कोस्चन आप से पूछे लिए कि फूल इंप्लाइमेंट का मतलब क्या सभी लोगों को रोजगार मिलने से हैं तो आप बि ये कंक्लूड करने के पहले किन बेसिक एजंसंस का साहता लेते हैं तो दोस्तों जो सबसे बेसिक एजंसंस हैं क्लासिकल इकनामिस्ट की उसमें पाला है परफेक्ट कंप्टीशन पूर पत्यों गिता दूसरा है लैसा स्फेया औहस तक छेप की नीत तीसरा है सेज सेक अबाजार नियम चौथा है मनी न्यूट्रिटी क्लासिकल का इसे डूलिजम भी कहते हैं क्लासिकल द्वैत वाद या क्लासिकल द्वैत भी कहते हैं लांग रन के लिए सिर्फ इनकी जो है व्यक्या है फ्लेक्सिबिलिटी इन वेज एंड प्राइसेज की बात करते हैं स उन्हें चम्ताओं से बिल्कुल ध्यांसे सुरिए अगर आप बेसिक एजांचों को समझ लिए तो क्लासिकल के 95% कोश्चन इन बेसिक एजांचों के आधार पे ही सही करते हैं और बिल्कुल समझ भी सकते हैं कि वह बताना क्या चाते थे उनका जो क्रियेटिव आइडिया हो वहांट तो आए प्रफेट कंपेशन में बिश्वास करते जानते हैं जिञेंटे कोई और फुरे इजीट होती है इसका मतलब जो मार्केट में चीज़ें बिक रही है चाहे वो वस्तु चाहे से वाव एक तरह की है होमोजीनिस है उसमें किसी तरह का क्वालिटी टीव या किसी तरह का टेक्निकल डिफरेंस नहीं पाए जाती है सबको पूरा सुचना है मार्केट में जब बायस जादा होते हैं तो उनके पास इतनी पावर नहीं होती है कि वो जो है प्राइस को डिश्टर्ब कर सके या फिर फ्राइस में किसी तरह की चेंज कर सके तो फुल इंप्लाइमेंट पर निसकर्स के पहुचने के लिए वो जो प क्लाशकल एक्नामिस मानते थे कि जो राज है जो गौर्णमेंट है उस सिर्फ एक पूलिस इस्टेट होना चाहिए राजी का काम है कि अगर कोई अटैक हो बाहर से तो उसको रोकिए और इंटर्नल अगर कोई डिश्रगरेंस है तो उसको साल करिए रात्तरी रक्षक राजी की परिकल्कमा की थी गॉर्मेंट का रोल एक्रिणामिक एक्टिविटीज में नहीं होना चाहिए सरकार को बस्तू और सिवाओं को उत्पादर नहीं करना चाहिए यह सारी चीज़ें मार्केट अपने आप कर लेगी इसको हम करते थे लैसस फेयर है लैसस फेयर का मतलब है और हस्तक शेप की नित इकोनॉमिक एक्टिविटीज में गॉर्मेंट का कोई ज्यादा रोल ना हो गॉर्मेंट उसे कंट्रोल ना करें यह मार्केट के उपर छोड़ा जाए मार्केट में पावर होती है पावर होती है एक इन्विजबल हिंट की और प्रतिकूल हो रही है तो यह मार्केट में एक एक एक्टोमेटिक ऐसा फोर्स एक्टिविट हो जाएगा कि वो चीजों को अपने आप ही फिर से करेक्ट कर देगी तो जो एक री करेक्ट पावर है एक आटो करेक्ट पावर है वो है इनका इन्विजबल हैंड और यहां से चीज़ आती है और हस्तक शेप की निथी लेसस्पेर की मतलब एकनामिक एक्टिविटी में गौवर्मेंट का मिनिमल रोन होना चाहिए सरकार को एकनामिक एक्टिविटी में हस्तक शेप नहीं होना चाहिए जो चीज़ें हो रही है वो मार्केट करेगा और मार्केट बि ये काम करेगा और अंतरत जो है सारी चीजे बेतर हो जाएगी इसलिए ये लैसा स्फेर की बात करते हैं और हस्तक्षेप की नीद की बात करते हैं अर्थार सरकार को आर्थिक गिल्याओं में किसी तरह की हस्तक्षेप नहीं करनी चाहिए इसका मतलब पूरप्ट्यूकता आप पूरी classical sticky हुई है सेज ये कहते हैं कि एकनामी में कभी भी over production या under production नहीं होगा जो चीज़े आएंगी वो अपने आप ही बिग जाएगी इसलिए नियद बनाते है supply creates in own demand जब goods and services का production होता है दोस्तों तो उतनी ही मात्रा में एकनामी में liquidity पर्चेजी बावर्प आ जाती है तो एकनामी में बस्तों सेवाओं का physical में production होगा और अगर एकनामी में उतनी ही liquidity आ जाएगी तो वो चीज़े demand create करेगी income और यहाँ पे supply है तो supply और demand बराबर हो जाएगी जितनी चीज़े बनेगी वो सब की सब बिग जाएगी क्योंकि जितनी चीज़े बनती है उसके बरा बनाया पची सो का और पची सो रूपया भी नामी में आ गया तो इसका मतलब जूता बिग जाएगा मैंने AC बनाया AC बिग जाएगा आपने कपड़ा बनाया कपड़ा बिग जाएगा जो चीज़े बनी सब बिगते तो एकनामी में over production नहीं under production नहीं तो फूल इंप्लाइमे सब्य करिए बिगंगी स्की गराइटी मैं लेता हię तो सेघ्व मार्केट है सीच का मजार नियम है जो कहता है कि शप्लाइए een पूर्ति अपने मान का स्रिजन स्यम करती है यह आधार है कि एकनामी में लेशर डिमांड नहीं होगा डिमांड की कमी नहीं होगी जितनी चीज़ें बनेगी उसस सब की सब सोल हो जाएंगी बिग जाएंगी इसका मतलब नो अबर प्रोडक्शन इसका मतलब क्या होगा फुल इंप्लाइमेंट इकनामी में कोई बेरोजगा नहीं होगा तो इसका मतलब इकनामी में फुल इंप्लाइमेंट की टेंडेंसी अपने आप आएगी अब आएए चौथा और बहुत बेसिक Money Neutral इसको लोग नहीं समझ पाते हैं इसको classical डियोलिजम भी आपका सकते हैं तेंके classical बिल्कुल एक क्रियाट करते थे कि किनामी दो भागों में बटा है एक दियर सेक्टर है दूसरा मॉनेटरी सेक्टर है दियर सेक्टर वो सेक्टर है जहां गूर्सेंट सबिसेट का प्रोड़क्शन हो रहा है बनी मार्केट अलवाधा करता है दोलों में किसी तरह कीerieा इंडर इंट्रां करना होता है इसका मतलब जो वह वह क्रोड़को करेंगे कि यह ग्मेन कडार में इंप्लामेंट मंपनी सप्लाई नहीं बढा सकता है क्योंकि मनिसोप्लाई तो दो एक रो है इकनामी में अगर आपको राष्टी आए बढ़ाना है रोजगार बढ़ाना है तो आपको सिर्फ इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा आपको सिर्फ जो है आपको रियल सेक्टर पर काम करना पड़ेगा इसका मतलब क्लासिकल बिल्कुल करते हैं कि जो मनी है वह एक बेल व वह एकनामिक एक्टिविटी इसको प्रफारीट नहीं कर पाती है यह क्लासिकल ज्वेदवाद कर लाता है मतलब कि रियल सेक्टर अलग मॉनेटरी सेक्टर अलग और इसमें किसी तरह का इंट्रेक्शन नहीं होता है दोस्तों मैं आपको बताओ कि आगे चलकर कि इस बात प इसका मतलब अगर रेटाइफ इंट्रेस्ट अगर आपने क्ते सब्सक्राइब से और जो कलास्क्रक को को बैलकुल नहीं मासे उनका मानना है कि अगर आपकी किनामी में उत्पादर बढ़ाना है रोजगार बढ़ाना है तो सिर्फ आपको इन्वेश्मेंट करना पड़ेगा मनी सप्लाई सिर्फ प्राइसिज बढ़ा सकता है मनी सप्लाई रियल सेक्टर को कोई परभाव नहीं डालेगा इसका मतलब क्लासिकल डूलिजम दो सेक्टर है तो एक दूसरे के साथ मिलते रहे हैं किस करते हैं कि दो सेक्टर है एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं इसी को दोस्तों क्लासिकल डूलिजम कहा जाता है या फिर इसी को आप मनी नीट्रल्टे भी कहते हैं कि मुद्रा की परभाव नहीं दालेगा वह परदा होगा उसका सिर्फ जो रोल है वो मीडियम आफ एक्चेंज के रूप में है उसको आथ इस्टोर भी नहीं कर सकते हैं तो यहां पे जो है मनी नूट्रल है वह आर्थिक क्रियाओं के ऊपर वास्तिविक छेतर के ऊपर कोई परभाव नहीं ही डालता है अब देखिक क्लासकल का मन्ना है कि जो इनकी थेडियरी है इनकी बाते वो लांग-षब्रण में सही होती है इनका जो है ओपरेशन नहीं है यह कहते हैं कि लांग रन में एकनोमिकी टेंडेंसी होती है फुल इंप्लाइमेंट की दिर्गेकाल में हम सब मर जाते हैं तो दिर्गेकाल में जब सब मर जाते हैं तो आपको side run में जो क्या fluctuations है उसके उपर आपको focus करना चाहिए तो side run फेना मेना की बात करना चाहिए आप long run फेना मेना की बात करना है side run की important है तो आप समय से कहोंगे कि जो classical है वो लांग रन से संबंदित है कि इस जब की ज़्यादा फोकॉस करते हैं साटर भी फ्लेक्सिबिलिटी इन वेज और प्राइसे जब क्लासिकल ये कंक्लूड करते हैं कि एकोनॉमी में फुल इंप्लाइमेंट की फेना मेरा होगी उसमें बहुत बड़ा रूल इस छटे नंबर के जन्सल्स किया है कि फ्लेक्सिबिलिटी इन वेज और प्राइसे जो मौद्रिक मजदूरी है और जो कीमति है या फिर ब्याच किदर है इसमें फ्लेक्सिबिलिटी हो अगर ये फ्लेक्सिबल न हो तो प्रॉबलम क्रीट हो जाएगा लेकिन ये काते है कि प्राइसे में फ्लेक्चुइलिटी अफसे डाउन सोर सकता है इसी तरह विजरेट अप्स डाउन होगा अगर ये दोनों मेकेनिजम और रेटास इंट्रेश्ट तीर मेकेनिजम अगर ये फ्री फ्लक्सिवल वो तो एकनामी में फूल इंप्लाइमेंट हो गाई होगा इसका मतलब सेल कल्चर की बात कर रहे हैं इस ओबर प्रोड़क्शन होगा अब मार्केट ने अपना काम किया लेसे स्फेयर की पॉलिसी है मार्केट प्राइस गिर गई चीजों की डिमांड हो गई मजदूर ज्यादा हो गया है मजदूरों को काम नहीं मिला है तो वेजरेट अपने आप डिकलाइन हो जाएगा और आपको सस्ता स्रण मिलेगा और आप फिर ज्यादा लोगों को काम पे लगाएंगी लेकिन किन्स इस बार करियापति करते हैं कि अगर आप मजदूरी घटाएंगे तो लोगों के पास पैसा कमाये डोग डिमांड कम करेंगे और दिमांड कम हो जाएगा प्लास कर भातने देते हैं उनका मानना है कि नहीं वेजरेट घटाओ ज्यादा लोगों को रूज गादा तो दोस्तो यहां पर flexibility and wage and prices यह ऐसी चीज है कि जो इनके product market में labor market में clearance की स्थिति कर देता है जितने labor आएंगे उस सब के सब बिग जाएंगे उनको काम मिल जाएगा क्यों क्योंकि wage rate अपने आप डिक्लाइन कर जाएगा इनके conclusion के लिए बहुत जाएंगे सामने आता है सेविंग इंवेश्मेंट आलेजिक पल बहुत इंपोर्टेंट बहुत घ्यांजी सुनिएगा क्लासिकल एकनामिश यह मानते हैं कि जो बचत है और जो निवेस है वो हमेशा ही बराबर होंगे इकनामि में अगर बचत और निवेस बराबर है तो एकनामि में हमेशा equilibrium होगा full employment की स्थिती रहेगी हमेशा clearance की स्थिती रहेगी यहाँ equilibrium सबसे ज़्यादा जो classical है न वो clearance सब की बात करते है निकासी जो चीज़े आएगे वो बिख जाएगी जितने लेबर आएगे वो बिख जाएगे जितनी money की supply होगी हो सब की सब demand कर लिए clearance की स्थिती होगी क्यों क्योंकि saving equal to investment माल दीजे से कि लाप मार्केट की मैं ले बात किया कि चीज़े बनी और उतनी की पैसा एकनामी में आगा और दिमांड होगा चीज़े बिखे लेकिन अगर लोग पैसे को सेव कर लिए और दिमांड नहीं किये तब तो प्राप्लम आ जाएगा लेकिन यहां पर यह बताते हैं लोग कि वाइस कर तो क्या होगा और यह सी प्लस एंगा अगर आप एकनामी में वाइश कर्टू नियुक्त बेंगा और लोग बिल्कार लिकिन यह इंग लेकिन यह कहते हैं कि जो एकरिगेंट इमांड है वो सी प्लस आई है और यह में दोनों ब्राबर होगा क्यों क्योंकि जब जो हाउस्वोड सेविंग करेगा वह एक्टमेटिक इनिवेश्टर से जो बिजनेस सकतर है उसकी दिमांड कर लेगा अगर प्रॉब्लम होगी तो रेट आफ इंट्रेस्ट दाउन हो जाएगा और सेविंग सब की सब इंवेश्वेश्मेंट हो जाएगगी तो क्लासिकल का यह पोस्टलेट से यह दिमसुनहीं बहुत इंपर 유थ होगा और सेविंग इनिवेश्मेंट के बरावर होती है और इसलिए इस बात से सम्मत नहीं है किन्स काते हैं कि सिर्फ equilibrium के level पर ही saving जो investment के बराबर होगा saving और investment हमेशा बराबर नहीं होगा क्योंकि saving करने वाले लोग अलग है investment करने वाले लोग अलग है saving के जो parameters है जो उसके determinants है वो अलग है conjunctions के determinants अलग है और investment के determinants अलग है तो बचाता हो निवेस हमेशा नहीं पराबर होंगे सिर्फ equilibrium में according to kids यहां पर close economy की बात वा रही है close economy का मतलब यह हुआ कि इसमें जो आप देखेंगे हम यह नहीं बात कर रहे हैं कि rest of the world से यहां पर connect कर रहे हैं हमें close economy की बात कर रहे हैं जिसमें government का बहुत minimal लोल है और यहां पर real sector और voluntary sector है तो दोस्तों यह जो basic exemptions है साथ में यह भी मानते हैं कि आप देखिए आप कि जो capital stock है या technique इसमें कोई change नहीं होता है तो यह इनके basic postulates है और इस basic postulates exemption काना पर क्लासिकल यह बताना चाहते है कि economy में full employment की फिना एक general फिना मेना है economy की जो सोभाव है वो जो प्रकिर्दी है वो full employment की है वो एक economy में बेरुजगारी आती है तो एक start run की फिना मेना होगी और यह अपने आप साल हो जाएगे आपको कुछ करने क्या हो सकता नहीं है आप हाथ ते हाथ रके बैठे रहे है market सब कुछ कर लेगा less is fair की policy है आप कुछ मत करिए चीज़े अपने आप बिग जाएगी इसका ठेका इसकी guarantee से साब लेके बैठे है इनका less is fair लेके बैठा है इनकी flexibility आप prices invigorate लेके बैठा है तो दोस्तों इन basic assumptions के अधार पे ये निसकार्स निकालते हैं कि economy में full employment पाया जाता है और economy में कभी unemployment होगा तो ये बड़ी ही start run के लिए होगा और automatic autocorrect model ठीक हो जाएगा लेकिन जब 1929 में बिश्व की महानवंदी आती है तो classical धरासाई हो जाते है लंबे समय तक मंदी बनी रहती है किन्स हैसे यही प्रस्ण करता है कि आपके जो यंत्र हैं वो काम नहीं कर रहे है क्लासिकल करते हैं दिरिकाल में अपने आप ठीक हो जाएगा आप ऐसा मारण बताइए जो certain fluctuation का सही solution दे सके इस समय किन्स एक महानाई के रूप में उदरता है और किन्स अपने गुरू को चैलेंज करता है कि आप लोग गलत हैं या आपके adjustments गलत हैं leakage होगा, economy में demand कम हो जाएगी economy में बेरोजगारी फैल जाएगी आपको फिर से Conjunctions की, saving की, investment की money neutrality के money के functions की सबको revise करने के आओ सकता है और General Theory of Implementing Interest of Money जो 1936 में प्रकाचित हुई उसका description, उसका link में बेजूँगा उसको आप पढ़िएगा किन्स की book एक भी diagram नहीं है दोस्तों पूरी book पढ़िएगा, मज़ा आ जाएगा किस तरीके से एक-एक आर्टिक्ल को एक-एक postulates, एक-एक एजंसों को किन्स खंडित करता है, गलत सिद्ध करता है और दिखाता है कि अगर सिस का उपभोगता की budget का मैं देखता हूँ कि हर comparative exam में इससे प्रस्ट पूछे जाते रहे है और एक basic economics की theory है जिसे आपको जरूर समझना चाहिए तो पूरे वीडियो को बिल्कुल last तक देखिए और दिखविजा एकनोमिका को अगर आपने subscribe नहीं किया है तो दिखविजा एकनोमिका को subscribe पर यह ताकि economic related सबसे authentic और high quality की वीडियो आपको मिल सके economics का मतलब दिखविजा एकनोमिका तो आएए दोस्तों इस बहुत ही rational और behavioral theory की करते है बात सबसे पहले consumer surplus की बात France के engineer अतसास्त्री ड्यूपिट ने किया था लेकिन इस सिधान्त का वास्तों में एक टार्किक सैधान्तिक और scientific जो science डेवलप किया या फिर जो सबसे बहतर तरीके से इसको scientific प्रस्तुत किया वो थे Alfred Marsal 1890 में Alfred Marsal की book principle of economics आई और उसमें consumer surplus को बड़े ही ब्योस्तित तरीके से scientific तरीके से इन्होंने प्रस्तुत किया यद्यप ऐसा नहीं है कि इस सिधान्त के अलोचनाय नहीं हुई है फिर भी जब J.R. Hicks ने इसको indifference curve के माध्यम से प्रस्तुत किया तो काफी संकाएं दूर हो गई और ये एक अर्थसास्त का एक fundamental principle के रूप में सामने आया तो चलिए दोस्तों हम सीखते है कि उपभोगता की budget क्या होती है Actually में जो उपभोगता की budget है ये बड़ा ही बहवारिक है हम अपने दिन प्रत्य दिन के बहवार में इस सिधान को देख सकते हैं कई बार होता ये है कि Clinton कि हम किसी चीज को purchase करने जाते हैं तो जब भी हम किसी चीज को परचेज करने जाते हैं, दो चीजें बिल्कुल किलियर हैं। जब हम कोई चीज परचेज करेंगे, माल लीजे मुझे एक मोबाइल परचेज करनी है, 10,000 की, तो मैं 10,000 उसको रूपी दूँगा। इसका मतलब क्या होता है, कि मैं हमेशा कमप्रीजन करता हूँ, कि जो प्रोड़क्ट मैं परचेज कर रहा हूँ, उस प्रोड़क्ट से मुझे कितनी यूटिलिटी मिल लई है, उस product से कितनी utility मिल लई है अगर मैं mobile खरिद रहा हूँ तो इस mobile से मुझे कुछ उप्योबिता मिल लई है लेकिन इस mobile को खरिदने के लिए जो मेरे पास money है तरलता है उसका sacrifice करना पड़ेगा इसका मतलब यह है कि money के पास utility है लेकिन जब मैं इसको pay करूँगा तो इस utility का sacrifice करूँगा हम हमेशा completion करते हैं कि product की utility अगर money की utility से ज़ादा है या बराबर है तम हम उस product को purchase करते हैं ऐसा नहीं होता है कि money की utility बहुत जादा हो और product के बहुत कम हो तो आप purchase करें हमेशा हमारे psychological लूप से हम completion करते हैं कि जब हमारे product की utility money के बराबर हो जगा जैसे मुझे एक 10,000 की mobile खरिदनी है तो 10,000 की जो उप्योगिता का त्याग होगा at least 10,000 के mobile में मुझे उतनी उप्योगिता मिलनी चाहिए तब तो मैं इस mobile को purchase करूँगा इसी अधर पे आप कई बार ये देखेंगे अपने बेवारी कीवे में कि कई बार किसी product को हम purchase करने के लिए ज़्यादा कीमत पे करना चाहते है लेकिन वो हमको मिल जाती है काफी कम में तो जो दोनों का बीच का difference है न उसको हम consumer surplus करते है like example आप market में जाते है और आपको लगता है कि ये product 100 रुपया का है लेकिन अगर वो 60 में ही मिल जाता है तो आपको 40 रुपया जो आप सोच रहे थे कि मैं इसे pay करूगा उसे कम pay करते है ये consumer surplus है इसका मतलब ये है कि जब किसी product को हम purchase करने के लिए जो वास्तों में मनी त्याक करना चाहते है और actual में जो हमने sacrifice किया इन दोनों के difference को आप consumer surplus कहते है दोस्तों बड़ी छोटी सी तार्किक बात है मुझे बहुत देज प्यास लगी है मैं सोचता हूँ कि मुझे एक glass पानी के लिए 10 रुपया में पी कर दूगा क्योंकि मुझे प्यास होत लगी है अगर मालीजे मुझे 2 रुपय में ही पानी की glass मिल जाए तो चुकि मैं sacrifice कितना करना चाहता हूँ one glass water के लिए one glass water के लिए मैं sacrifice करना चाहता हूँ 10 रुपीज लेकिन मैंने कितना sacrifice किया सिर्फ 2 रुपीज तो 8 रुपीज मेरे बच गए ये कही न कही consumer का surplus है कई बारी से लोग consumer rent भी कहते हैं ये consumer की लगान है क्योंकि हम चाहते हैं उससे ज़्यादा पेकरना अभी मैं अपने example बता रहा हूँ मैं एक mobile को अनलाइन purchase करना चाह रहा था 19,500 में ब्रेंड नहीं बता रहा हूँ अमेजन पे sale आ गई और HDFC पे कुछ छूट मिल गया और प्लस mobile exchange की उसमें offer आ गया और वो मुझे 13,000 में मिल गया तो जब मैं 19,500 में उसे देना चाह रहा था लेकिन 13,000 में ही मुझे मिल गया तो इस तरीके थे 6,500 रुपे मेरी consumer surplus है मुझे लगता है कि इतना कम ही में ही मुझे वो product मिल गया तो दोस्तों जो actual हम किसी product से बंचित रहने के अब एक्षा जो देना चाहते हैं और जो वास्तों में हम pay करते हैं इन दोनों के बीच का जो difference होता है इसे को हम consumer surplus करते हैं और मैंने बताया कि इस सिध्धान को प्रतिपादन करते हैं अगर पूछा जाए तो मारसल को लगाईएगा चलिए इसे एक diagram के माध्यम से आपके सामने रखता हूं जैसे यहाँ पे आप देखिए कि हम प्रतेक unit के लिए कितना पैसा त्याग करना चाहते है तो यह जो हम त्याग करना चाहते है पैसा उसको भी दिखा रहा है like example अगर मेरे पास product कम है जैसे माल लीजिए OX1 यहाँ पे अगर मैं product मेरे पास अगर मैं कहूँ इतनी unit है तो इसके लिए मैं बहुत ज्यादा sacrifice करने के लिए तयार हूँ अगर मेरे पास बिल्कुल उस product को नहीं है मेरे पास तो मैं OR money उसे देने के लिए तयार हूँ लेकिन जो जो product मेरे पास बढ़ता जाएगा आप देखिए उसके लिए मैं कम पे करूँगा देखिए सीधा सा बात है जब कोई product आपके पास यादा होने लागेगा तो उससे मिलने वाली marginal utility घटती जाएगी और आपकी जो money की marginal utility है वो constant बनी रहेगी तो यहाँ भी यह हुआ कि जब product मेरा घटता जाएगा तो मैं उसके लिए sacrifice करने वाली money को घटा दूँगा इसलिए जो ID कर्व या demand कर्व आपके सकते हैं downward sloping है नीचे गिरता हुआ अब आई ये इसके पर बात करते हैं माल लेजिए दोस्तों कि product अगर मेरे पास बिल्कुल मेरे पास product नहीं है तो मैं उसे देना कितना चाहता हूँ मैं कितना actual में pay करना चाहता हूँ तो actual में जो pay करना चाहता हूँ मैं OR pay करना चाहता हूँ लेकिन माल लेजिए अगर उसकी price OP है actual उसकी market price क्या है actual उसकी market price अगर है वो हो गई OP तो इसका मतलब OR-OP जो आ गया PR या RP के बड़ावर ये मेरा consumer surplus है क्योंकि मैं उसे देना चाहता था OR लेकिन मैंने दिया कितना है OP तो ये पूरी की पूरी चीज़ें आप देखना है consumer surplus है लेकिन अगर utility फार में आप देखना चाहें तो ये ज़्यादा important है और ये question आप से पूछा भी जाता है अब ज़्यादा utility के रूप में देखिए माली थे दोस्तों कि ये product मेरा OP price का है और ये मैं OX1 यहाँ पे आपको लग रहा है कि मैं purchase कर रहा हूँ ओपी पे OX1 तो actual में उस product से मुझे कुल उपयोगी ता total utility कितनी मिल लए है दोस्तों total utility कितनी मिल लए है तो इसका answer है हमारा O X OX1 OX1 और यहाँ पे माली जिए के ले ले तो के आर के आर OX1 के बराबर हमको utility मिल लए है आप समझ रहा है OX1 के आर के बराबर मुझे इतनी utility मिल लए है जब मैं उस X1 को purchase कर रहा हूँ लेकिन OX1 को purchase करने के लिए मुझे total sacrifice कितना करना पड़ा total sacrifice मतलब मैं कितना money उसके लिए पे कर रहा हूँ तो जो money पे कर रहा हूँ दोस्तों O P into OX1 इसका मतलब O P O P X1 और K के बराबर इसका मतलब जो money मैं पे कर रहा हूँ वो सिर्फ इतना कर रहा हूँ लेकिन utility मुझे मिल लए है इतने के बराबर इतने के बराबर तो अब मेरी अगर आप consumer cell plus देखेंगे कि कितनी मेरी consumer cell plus है CS है तो होगा क्या O X1 K R माइनस O X1 K P इसका मतलब जो R P और K है इसका मतलब आप देखें जो R P K है यह मेरा हो गया consumer cell plus CS यह हो गया मेरा consumer cell plus देखें यह जो है consumer cell plus क्यों क्योंकि मुझे utility कितने मिल लए देखें इतनी utility मिल लए है और मैं actual इसके लिए pay कितना किया इतना ही money मैं actual pay किया हूँ तो इस में से अगर आप घटा दें इस पूरे में से इतने को तो यह मेरी हो गई consumer cell plus अब यहाँ पी चीज देखें जो बहुत ज़्यादा competition में पूछा जाता है अगर इस product की price घटे या बढ़े तो आपका consumer cell plus घटे का या बढ़े का यह बहुत ज़्यादा important है मालीजे दोस्तों कि इस product की price OP1 से बढ़के OP2 हो जाए यहाँ पे हो जाए OP2 अब देखिए इसका मतलब अब मैं इसके लिए PA कितना किया इतना और मुझे utility कितने मिली है यह इसके बराबर तो आप consumer cell plus रह गया सिर्फ घटके इतना इसका मतलब अगर किसी चीज नोट कर लीजे अगर किसी चीज की product की कीमत बढ़े कीमत बढ़े कीमत अगर बढ़े तो आपका जो consumer cell plus है वो घट जाएगा कीमत बढ़ने पे consumer cell plus घटेगा और दूसरा अगर यह मालीजे product और सस्ता हो जाए O P से O P 0 हो जाए तो इसका मतलब इससे utility कितने मिली हमको यहां से लेके X2 O X2 N R और हमने कितना पे किया इतना ही तो actual में अब जो consumer cell plus है वो देखिए पूरा एरिया हो गया इसका मतलब कीमत घटे अब देखिए कीमत घटे कीमत अगर घटे तो हमारा consumer surplus बढ़ जाता है यह बहुत जादा important है exam point of view से कि consumer जो surplus है वो actual जो है कीमत के साथ किस तरीके से बदलता है यह उल्टे रूप से बदलता है अगर product की कीमत बढ़ती है तो consumer surplus घट जाता है अगर product की कीमत घट जाती है तो consumer surplus बढ़ जाता है तो दोस्तों यहाँ पे जो हमने consumer surplus को measure किया है वो Marcel के carding measure किया है जिसमें वो money को उपयोगिता को मापने की बात करते है कि हम जो है जो utility है उसको measure कर सकते है unit के रूप में उसको हम measure कर सकते है cardinal रूप से एक, दो, तीन, चार के माध्यम से लेकिन इसमें काफी अलोचनाएं भी है जैसे कि मार्सल ये माल लेते हैं कि जो money है उससे मिलने वाली उपयोगिता इस्थी रती है दोस्तों इसका अगर आफ साइच फिक और invention आप देखना चाहेंगे तो J.R. Hicks ने अपने indifference card के माध्यम से दिया है अगर आपको indifference card उला समझना होगा तो मुझे आप लोग comment करिएगा मैं उस पे भी एक वीडियो बना दूँगा लेकिन ये चीज बड़ी basic थी और बहुत ज़्यादा पुछी जाती थी तो कुल मिला जुला के simple सा है consumer surplus को आप देखते हैं कि जो actual में किसी product को हम देना चाहते हैं उसके बंचित रहने के पेच्चा जो हम पे करना चाहते हैं और जो देते हैं उन दोनों के बीच का अंतर ही consumer surplus होता है इसे consumer rent भी कुछ लोग करते हैं और product के price के घटने और बढ़ने से ये बदल जाता है और जो consumer surplus और price में change है उसमें ultra relation है product की price बढ़ी consumer surplus घटा product की price घटी consumer surplus बढ़ा तो ये है इसकी basic सिधान्तिक ब्याख्या बड़े मन से बड़े आत्विश्वास के साथ अपने लक्ष के तरफ बढ़ते चलिए पढ़ते चलिए कुछ करते रहिए आवाज मेरी पहुँच रही है तो आप लोग येस लिखिए जिससे हम आप से कुछ बाते कर सकें क्या मेरी आवाज आप तक पहुँच पा रही है क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं क्या मेरी आवाज आप तक कहुँच पा रहे हैं क्या आप लोग सुन पा रहे हैं हमको चलिए चलिए हम लोग कुछ लाइफ डिसकसन करेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक से आप से चर्चा करेंगे आज मैं जिस टौपिक से आपसे चरचा करने वाला हूं वो है कि आपको बताना है कि What is different between construction and manufacturing आपको बताना है निर्माण और्ली निर्माण में च्टक्ष करें आप को कमेंट करें कि आपको पता है कि क्या निर्माण तो इनाम कई बार जब आप इंटर्व्यू देने जाते हैं परसनालटी टेस्ट में जाते हैं तो यह बेसिक कोश्चन पूछा जाता है कि वाट इस डिफ्रेंट बिट्वीन बेसिक डिफ्रेंट बिट्वीन वी निर्माण और निर्माण में क्या फरक है तो आएए चलिए मैं आपको सिखाता हूँ एक इंपॉर्टेंट प्रसन का जबाब की कंस्ट्रक्शन और में क्या फरक होता है लेकिए दोस्तों जब हम नेचर से प्राप्त रिसोर्सेज का डायरेक्ट यूज करते हैं तो यह प शुक्त से हैं आप यहां चारदव जिसो सकते हैं अब यहां फ्रसन यहीथा हमारा ज दोनों में बेसिक फ़रक क्या होता है जब हम नेचर事情 का तो इसको हम करते हैं और सेकंडरी सेक्टर में दो चीज आती है अब आईए बात करते हैं दोनों फरक क्या है जब आप सुभा सुभा नहाते हैं और साबून यूज करते हैं पिर्स का तो उसके ओपर देखिएगा क्या लिखा है वो लिखाओगा मैनिफैक्चर्ड आप जिस पेन को यूज करते हैं उस पे लिखाओगा मैनिफैक्चर्ड मेरे सामने जो मुबाइल है इस पे लिखाओगा मैनिफैक्चर्ड तो कुछ चीजों के सामने मैनिफैक्चर्ड होता है आप दवा यूज करते हैं दवा यूज करते हैं दवा यूज आप लोगों को भी तो तो, manufacturing और construction, देखिए क्या फरक होता है, जब हम nature से प्राप्त resources का रूप परिवर्तित करें, और उसका एक localized यूज़ करें, जिसमें किसी तरह की गत सीलन न हो, एक बिंद पे जाके उसका कंजूम करें, एक बिंद पे जाके उसे यूज़ करें, जिसमें mobility न हो, इसको दोस्तो हम कहते हैं, construction, लेकिन, जब nature से प्राप्त resources का रूप परिवर्तित करें, और उसे जाके decentralized लेवल पर यूज़ करें, तो इसको कहते हैं, manufacturing, like example, जैसा कि मैंने आपसे कहा था, कि आप जो है, साबुन जो यूज़ करतें, वो manufactured हुआ, क्यों manufactured हुआ, क्यों manufactured हुआ, क्यों कि कर रहे हैं, आप बनारस में, कपड़ा कहा बना, बैंगलूर में, आप यूज़ कहा जाके कर रहे हैं, उसको आप लखनव में, लखनव की chicken बनी, और यूज़ कहा जाके हो रही है, डेली में, तो manufacturing में क्या होता है, कि nature से प्राप्त resources का रूप परिवर्तित होता है, लेकिन लेकिन जो उसका यूज़ होता है, वो कहीं दूसरे जगे पर जाके होता है, इसलिए आप कहते हैं, कि इस मोबाइल का manufacturing हुआ है, बना यूज़ में, आप इंडिया में उसे यूज़ कर रहे है, नेचर से प्राप्त resources का रूप पईवर्तित हुआ है, लेकिन जो यूज़ ह आप यूज़ कहा कर रहे हो, अलाहबाद में, यह manufacturing हुआ, बना कहीं, यूज़ कहीं कर रहे हो, construction में दोस्तों क्या होता है, कि नेचर से प्राप्त resources का रूप परिवर्तित तो होता है, लेकिन वो decentralized यूज़ नहीं होता, उसका conjunction या फिर उसका यूज़ लोकलाइज होता है, एक specific local place पे होता है, अनुप कुमार, दिवेदी, गोडिवरी, आप सुन रहे हैं, मैं क्या बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं, what is the difference between construction and manufacturing, जो हमेशा competition में पूछा जाता रहा है, interview में पूछा जाता है, personality test में पूछा जाता है, तो यहां पर आप ध्यान से सुनिए, कि जब म नेचर से प्राप्त resources का रूप परिवर्ति तो हो रहा है, लेकिन जो इसका use हो रहा है, वो जाके decentralized नहीं हो रहा है, localize हो रहा है, like example, आग्रा express वे बना हुआ है, तो आग्रा express वेट को अगर आपको use करना है, तो आपको आग्रा express वेपे जाना पड़ेगा, अगर मैं कहता ह कि नेचनल हाइवे का construction हुआ है, तो अगर आपको नेचनल हाइवे का construction करना है, तो आपको नेचनल हाइवे पे जानी होगी construction का use करने के लिए, अगर आपके घर के सामने एक नाली बह रही है, तो उसकी जगा पे आप ही के घर का पानी वहाँ से जाएगा, आप उसका use करना है लोकलाइज नेबल पर तो दोस्तों यह जो है कंस्ट्रक्शन में नेचर से प्राइट रिसोर्सेज का रूप पईवाती तो करते हैं लेकिन जो उसका यूज होता है न वह एक एक specific place पे होता है उसमें mobility नहीं होती है कोई भी ऐसी चीज जिसमें आप यूज एक localized एक specific place पे जाके कहें वो construction होता है manufacturing में आप देखते हैं चीजों का decentralized use होगा बनेगा कहीं यूज जाके कहीं पे होगा तो इसको आप बोलते हैं decentralized use उसका जो है production कहीं consumption कहीं लेकिन actual में जो construction में होगा जहां पे वो बना वही पर actually जो है उसका conjunction भी वहीं पे हो रहा है उसका use भी हो रहा है तो यहीं दोस्तों फरक होता है construction में और जो है construction में और manufacturing में बहुत ज़्यादा important person है और competition में पूछा जाता रहा है तो हम लोग इस सीरीज में 5-6 मिनिट पे एक-एक इंपोर्टेंट टॉपिक पे करेंगे चर्चा आप लोग उस टॉपिक को मुझे सजेस्ट करिए मेरे टेलिग्राम चैनल पे आप लोग सजेस्ट करिए जो टॉपिक बहुत बढ़िया क्वालिटी का होगा अच्छा क्वाल यह तो आपको कैसा लगे नहीं सूज का मेनिफैक्चरिंग होगा और सड़क का ब्रीज का फ्लाइओवर का अपके घर का दुकान का मॉल का यह कर्ट्रेक्ट बनोगा और जहां पी बनेगा वहीं उसका यूज होगा कि सपेस्टिक यूज है लेकिन मेनिफैक्ट्चरिंग म मैंने कहा कि सफेस्फिक यूज नहीं है डिसेंट्रलाइज लेवल पर यूज यस बहुत अच्छा बता रहें दिपान सुरा कि में बेसी बिल्कुल बिल्कुल तो आप जो है यूज क्या कर रहे हैं बेसिकली इंपोर्टेंट यह होगा यूज कहां पर हो रहा है यूज अगर यूज में मोबिलिटी है बना कहीं आप कहीं पर जाके यूज कर पा रहे हो तो जो है तो आप लोग मेरे चैनल जो है टेलिग्राम चैनल दिगविजय एकोनामिका है एट रेट दिगविजय सिंग डी एस आर्पी वन है उसका लिक उसमें आप लो जाईए और हमको छोटा- छोटी बातों पर करेंगे बात तो इसमें हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है कि हम आपको इसाटु दिन लेकिन आप सोचें कि मुझे कुछ करना नहीं है तो आप कुछ नहीं करेंगे अगर आप सोचें कि आज कॉलेज जाना है इन्वस्टी जाना है तो आप कॉलेज और इन्वस्टी नहीं जाएंगे लेकिन आप सोचें कि मुझे कल देल ही जाना है तो आप पकुछ जाएंगे important है willpower, important है सोचना तो सबसे महतपूरे सोचिए और सोचने का मतलब सिर्थ सोचिए ने उसको कर दीजिए कर गुजरने की छमता करिए हजारों मुस्किले तो है राहों में लेकिन उन हजार मुस्किल में आगे आना और फिर अपने willpower को इस्टांग बना के कर जाना यह बहुत important होता है तो life एक पूरा का पूरा एक psychological game है positive नहीं बी positive निरास मत होई है बहुत ज़्यादा पढ़ना है तो पढ़ना है कौन पढ़ेगा आप ही पढ़ेंगे हम पढ़ें तो पढ़ना है करेंगे कुछ हम लोग अच्छा करेंगे हजारों मुस्क ले राहों में और कोशिसे बेसुमार इसी का नाम जिंदगी है चलते रहिए जराब चलते रहिए जराब तो दोस्तों हम wait करेंगे और पका है हम आपसे एक सब्ता में दो दिन जरूर मिलेंगे सटर्डे संडे में एक दिन पठका है एक दिन और आप लोग डिसाइड करिये और इंपोर्टेंट टापिक पे हम आपसे करेंगे और छोटी-छोटी कॉंसेप्ट को हम लोग किलियर करेंगे और आपका जो है इकनोमिक बिल्कुल हम इस्टांग बनाएंगे यह हमारा आपसे जो है कमिटेटिव एक्जामों में मैंने लगातार इस पर प्रस्त पूछे जाते कोई देखा है इसलिए इस बहुत ही इंपोर्टेंट कॉंसेट को बहुत ही अच्छी तरीके से सीखते है अगर आपको यह वीडियो समझना है तो बिल्कुल पूरे लाश तक देखिए दिख भी जाए एकनामिका को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो दिख भी जाए एकनामिका को सब्सक्राइब तरिए रहे के आरथी का कुछ्छर मिलते है एक फ्लो फेरिवल प्रवाह चर और दूसरा इस्टाउब वेरिवल इस्टाथब तो एक्च्छल इस ठाक प्रवाह क्या होते है आपको बिल्कुल एकनामिक वेरिवल ऐसे होते हैं कुछ economic variable ऐसे होते हैं, कुछ ऐसे चर होते हैं, जिसको जब हम मापते हैं, तो a period of time मापते हैं, मतलब एक समय औवध में मापते हैं कुछ चरों को हम हमेशा और यूनिट आफ टाइम मापते हैं हम देखते हैं कि एक specific period of time में इसकी क्या growth रही है जैसे हम माप सकते हैं, weekly माप सकते हैं, जैसे हम monthly माप सकते हैं या फिर हम माप सकते हैं yearly annual तो जिन चरू को दोस्तो हम एक period of time में एक समयावधी में मापे जैसे week में, month में, year में ऐसे चरू को हम प्रवाह चरकाते हैं Like example अगर मैं आपसे पूछू आपकी income कितनी है आपकी salary कितनी है तो आप हमेशा एक period of time की salary एक period of time की income हम से बताते हैं लेकिन दूसरे अगर मैं प्रस्न को ध्यान से सुनिया अगर मैं पूछू आपका wealth कितना है धन कितना है तो दोनों सवाल बिलकुल अलग अलग है पहले में मैं ने पूछा आपकी salary या income कितनी है तो आपने monthly या annual बताई लेकिन जब मैं आपसे पूछूँगा आपका धन कितना है तो दोस्तों आप एक point of time पे बताएंगे एक बिंदू पे बताएंगे आप बताएंगे कि 20 November 2020 तक मेरी इतनी property है तो दोस्तों जो दूसरा चर्व होता है वो होता है stock variable और जो stock variable है उसको हम measure करते है a point of time stock variable को जब हम दोस्तों measure करेंगे तो जो stock variable होगा stock variable होगा structure इसको करेंगे इस structure को हम मापेंगे at a point of time at a point of time एक समय बिंदू पे एक समय बिंदू पे एक समय बिंदू पर मतलब क्या मतलब है कि मैं बताओंगा कि 20 नवंबर 2020 तक अगर मैं आपसे पूछू कि हमारे देश की जनसंख्या कितनी है मैं आपको बताओं दोस्तों कि PCS सक्षातकार में मुझसे ये छोटा सा प्रस्त पूछा गया था कि बताओंगा अपने देश की जनसंख्या कितनी है देखने में बहुत ही छोटा है मैं आपको बताओं कई बार मेंस के पेपर और कई बार परस्नालिटी टेस्ट में भी मैं देखता हूं लेकिन ये प्रत उतना नार्मल आसान नहीं जीतना आप समझ रहे है जैसे आप बता सकते हैं कि मेरे देश की जनसंख्या है एक और अब एक्कीस करोड़ एक लाख पैंतालिस अजाग चारसो साथ मैंने उसमें सेंसर्स कराया था मैं मिनिस्ट्री आफ ओम अफेर्स में था उसमें तो मुझे बिल्कुल याथ था मैंने सेंसर्स कराया था यूपी का तो मैं बता सकता था मैंने बताया भी लेकिन वो एक्चुली ये जानना नहीं चाहता था कि आप पॉपलेशन बताएं इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों जब मैं जनसंख्या बताया पॉपलेशन कितनी है मैंने ये बताया तो मैंने सक्षातकार में ये बताया कि पॉपलेशन एक मार्च जीरो जीरो आवर रात में 12 बजे जो सेंसर्स हम लोग कराये 2011 का उसका जो एक मार्च जीरो जीरो आवर पर कितनी जनसंक्या रही इसका मतलब हमने बताया at a point of time एक बिंदूपले जनसंक्या हमेशा हम एक बिंदूपले बता रहे है इसका मतलब क्या हुआ हुआ सख्या, इस टॉक कंसेट हो गया, इसे हम एक बिंद पर बता लें, मैंने जैसे प्रस्ण पूछा था, आपका धन कितना है, प्रॉपर्टी कितना है, तो आप क्या बताएंगे, एक बिंद पर बताएंगे, कि मेरे पापा ने या मैंने 20 दिसंबर 2020 तक या 19 तक इतनी संपत्य की, इतनी हमारी पास प्लाट है, इतनी गारियां है, इतनी मकान है, इतना बेंक में लेंस है, तो जब दोस्तों किसी वैरियेबल को एक बिंद पर बताएं, तो हम उसको कहते हैं श्टॉक, लेकिन जब हम किसी वैरियेबल को a unit of time बताएं, एक somewhere अवर ही में बताएंगे, उस इसका मतलब हमेशा समझेए, flow हमेशा एक प्रवाः मीजर करता है, एक speed meter करता है, एक rate मीजर करता है, बहुत ध्यांसे सुनिएगा, प्रवाः हमेशा ही speed meter करेगा, rate meter करेगा, लेकिन जो इसटाक है वो एक label और situation को दर साएगा, like example, पर हमारे देश की जनसंख्या है, ये एक situation, एक label है, लेकिन अगर मैं पूछू जनसंख्या ब्रिज ही क्या है, तो that is flow, क्योंकि मैं ब्रिज मीजर करना हूँ कि एक साल में बढ़ा कितना, तो आप समझ रहे होंगे, कि चरों को मापने में सिर्फ हम अंतर करते हैं, जिन चरों को हम एक financial year में मीजर कर ले, month में मीजर कर ले, वो प्रवाब होंगे, जबकि जिसे हम at a point of time बताएं, वो हमेशा stock होते हैं, तो stock और flow आपको जहां तक मैं समझ रहा हूँ, समझ गया होंगे, कुछ example से मैं और इसे clear कर रहा हूँ, और ये प्रस्त पूछे भी बहुँ जाते जैसे आप पहले example लिखी stock का, क्योंकि मैं देखता हूँ कि competition में example के माध्यम से ही पुछा जाता है कि क्या है आपको बताने, तो पहले आप note करिए stock variable कौन-कौन होते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया पहले ही जन संख्या, population, जन संख्या हमेशा होगा दोस्तों stock, population हमेशा इंदी में से आसान हम कहते है सारवजनिक रिन, तो सारवजनिक रिन क्या है दोस्तों, एक stock concept है, मैं बताऊंगा कि भारत में एक December 2020 तक कितना total borrowing की है, कितना loan लिया हुए, तो इसको public date stock है, इसी तरह देखिए money supply, बहुत बार पूछा गया है, मुद्रा क्या पूर्ति, money supply को दोस्तों हमेशा हम मुद्रा आपूर्ति को, मुद्रा आपूर्ति को हम मीजर करते हैं, हमेशा ही एक point of type, हम बताते हैं कि देश में जो है, इस date को कितनी money supply available है, वो money supply कब से है, does not matter, तो ये दोस्तों, जो money supply है, वो stock concept है, देखिए, PCS के प्री में, IS के प्री में कई बार य अब आप बताएं, gold reserve क्या होगा, इसी तरह आप से पूछा जा सकता है, oil reserve, oil reserve, oil reserve, yes concept दोस्तों चाहे, gold reserve पूछा जाए, oil reserve पूछा जाए, ये सारे stock है, एक bit में कितना gold है, कितना coal है, कितना gold है, ये तमाम चीजे होती है, stock, public debt कितना है, stock, आपने कुल कितनी borrowing ली है, stock, ते इस्टाट तो इस्टाग variable को हमेशा हम एक बिंदू पे measure करेंगे लेकिन इसके उलट जितने भी flow variable होते हैं दोस्तों यह हमेशा हम एक आवध में measure करेंगे इसका example आप note करेंगे कि variable जो flow variable है उसकी example क्या है तो उसकी example क्या होंगे दोस्तों सबसे पहले national income राष्टी आए national income अगर national income राष्टी आए अगर variable है तो यहां पर आप छठा example लिखेगा national wealth अगर wealth में कहुंगा तो आपने आप इस श्टाग हो जाएगा एक बिंदू पे हो जाएगा राष्टी आप जानते हमेशा एक financial year में हम देखते हैं कि कितने goods and services produce हुई तो national income पुछा जाए GDP increment increment in population population इसी तरीके से तीसरा saving पूछा जाए तो saving हमेशा एक time period में होता है for investment पूछा जाए हमेशा एक time period में होता है आप से कहा जाए fiscal deficit एक साल का हमेशा घाता होता है fiscal deficit आप से कहा जाए revenue deficit हमेशा एक साल का होता है या फिर ये कहा जाए depreciation बहुत बढ़िया देखिए पूछा जाता हमेशा depreciation हरास जो होता है जो हमारे पास physical capital में जो चरण होता है wear and tear होता है उसे हम देखते हैं एक specific period of time में कितना चरण होगा है तो जो depreciation है दोस्तों depreciation को हमेशा आप flow variable मिजर करिएगा ये flow क्या जाणा है investment हम हमेशा देखते हैं एक साल में कितना होगा है इसे तर example इसका देखिए बहुत important हो सकता है इंट्रेस्ट जो आप ब्याज पाते हैं ब्याज ब्याज भी आफका जो flow concept है अठवा देखिए इस पे जो है ब्याज के अतरिक जो आपको इनवल आपको मिलता है कई example और हो सकते हैं जैसे के expenditure आप खर्च कितना करते हैं ये flow concept है नहीं जो है एक्सपोर्ट क किये हम एक्सपोर्ट जो है हम इनवल करते हैं निर्यात निर्यात दसवा आयात इंपोर्ट ये सारी चीजे दोस्तों flow का वरियेबल है चाहाए मैं जामन की rent भी पूछा जाता है rent आपको जो rent भी करते हैं वो भी मन्थली होता है तो दोस्तों ऐसे economic variable जिसे हम a unit of time में एक period of time में एक specific period में measure करना है वो flow होते हैं बाकि वही variable अगर वही same variable को हम at a point of time measure करें तो that is stock होते हैं तो stock और flow variable में जो सिर्फ अनतार है दोस्तों वो ए measurement के level पहनता है इस टाक हम देखते हैं अब तक कितना अब तक अगर वो मैं कहा रहा हूँ public date तो इंदरा गाधी से लेके जेल नहरू से लेके अब तक जो है मैं उसकी बात करूँगा लेकिन जो date हम pay कर दिए and only जो date हम pay कर रहा है that is flow तो जब variable में हम incremental देखें तो जब आप incremental देखेंगे जब उसको depreciation के रूप में देखेंगे जब उसका alkaline आप करेंगे तो वो अपने आप differentiation उसका हो जाएगा flow तो कुल मिला जिला के दोस्तों अगर चरो को हम हमेशा aggregate के form में देखें लेबल के form देखें situation के रूप में देखें तो वो होता है लेकिन उसी चरो को अ है आप समझ गया होंगे नहीं समझ में आया मुझे कमेंट करिए का मैं हमेशा आपके साथ हूं बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूं दोस्तों कि समय बहुत महत्तपूर होता है और जो आपके साथ उर्जा है वो बहुत महत्तपूर है तो दोस्तों जहां तक मैंने अपन समय चाहिए करिया हूं कि लोग प्रियास बहुत करते हैं लेकिन तब करते हैं जब समय हांसे निकल जाता है तो दोस्तों म्हaten पूर्ण यह है कि समय का सही समय पर उप्योग किया जाए अभि आप अपने समय को खो रहे हैं जाने दे रहे हैं आलत से कड़ रहे हैं नहीं पड़ रहे हैं लेकिन 4-5 साल बाजरा सोची साधी हो जाएगा बच्चे हो जाएंगे आपके उपर liability होगी आप न चाहते हुए भी बहुत काम करेंगे और उसका result क्या आपको लगता है बहुत वेटर चुक गई खेत का वर्सा जब किरसी सुखाने जब किरसी सुख गई तो बारी सोके क्या करेगा जब ये बहुमुले समय आपके हाँ से निकल जाएगा तो आप कठोर परिस्रम करके क्या करेंगे उसका कोई returns नहीं मिलेगा यही समय है यही अच्छा समय है आपके साथ उर्जा सकती है और सही समय है मुझसे बहुत ज़्यादा पुछा जा रहा है और इसमें बहुत confusion है आप लोगों को तो आएए आज मैं बहुत सारगर्भी तरीके से बहुत अच्छे तरीके से आपको clear करता हूं कि price effect, income effect और substitution effect नार्मल गुट्स के reference में क्या होता है, inferior गुट्स के reference म क्या होता है, तो पूरे वीडियो को बिलकुल ध्यान से सुनिएगा क्योंकि हर exam में दो question रखा हुआ है, अभी आपने देखा कि जो PGT का exam हुआ, उसमें दो question आया है, GIC की exam में भी इसे प्रस्न जरूर आएंगे, जरूर आएंगे, और NetJRF में भी हमेशा ये प्रस्न पू हो रही है, तो जो मैं बता रहा हूँ, बिलकुल authentic चीज बता रहा हूँ, इसको अपने आप माइन में बैठा लीजिएगा, तो आपको कभी भी ये प्रस्न गलत होगा नहीं, हम बात करते हैं price effect, कीमत परभाव, दूसरा I परभाव और तीसरा substitution effect, प्रतियस थापन परभाव देखिए, जब किसी भी product के, product का मतलब goods and services के, price में कमी आती है, तो इसका impact, consumption के उपर या demand के उपर क्या पढ़ता है, ये बताता है price effect, price effect जो कीमत परभाव है, या मुले परभाव है, वो ये दिखाता है, कि अगर किसी भी product, कोई भी goods या कोई भी services जो, उसके price में अगर कम आती है, तो उसका क्या impact, उसके demand के, उसके consumption के उपर पढ़ता है, लेकिन, जो ये मैं कहा रहा हूँ, कि जब किसी भी goods and services के price में कमी आती है, और इस price में कमी का क्या impact, जो है किसी चीज के, उस goods के demand के उपर पढ़ता है, माली ये वो X है, तो ये demand घडता है, ये direct impact नहीं है, actually price का जो decrease होगा उसका dual impact पड़ेगा और dual impact को अगर आप एक साथ जोड़ दोगे तो क्या होगा वो तस्बीर बिल्कुल clear होगी तो दोस्तों यहाँ पर यह चीज़ समझें कि जब किसी भी product के price में change होगा वो goods and services है माल लिजे product के price में x goods है उसके price में कम ही आई तो इसे दो तरह के impact पड़ेंगे एक होगा income effect income effect आयप्रभाव बहुत ध्यान से सुनीए एक होगा आयप्रभाव इसका और दूसरा होगा substitution effect substitution effect प्रति अस्थापन प्रभाव प्रति अस्थापन प्रभाव प्रति अस्थापन प्रभाव तो actually जो यह price effect है जिसको आप कीमत प्रभाव कहेंगे यह दोनों ही प्रभाव का योग होगा मतलब अगर आप आयप्रभाव और प्रतियस्थापन प्रभाव को जोड़ दे income effect प्लस substitution effect को जोड़ दिया जाए तो आप पहुंचेंगे price effect के उपर इसका मतलब जो direct प्रभाव है price effect का goods के consumption के उपर या demand के उपर उसके dual effect होगे dual effect होगा, एक income effect होगा और दूसरा substitution effect होगा अब देखें इन दोनों में ही confusion है अब क्या confusion है? इसको बहुत ध्यान से समझेए देखें जो substitution effect है पहले मैं इसकी बात कर लूँ आप समझें बहुत से ऐसे किताब है जो लिखते हैं कि substitution effect जो है positive भी होगा और negative भी होगा बिल्कुल गलत लिखते हैं substitution effect will be always negative इस बात को बहुत ध्यान से कहीं नोट बना के लिख लीजे प्रतियस्थापन प्रभाव सदयव ही रिडात्मक होगा प्रतियस्थापन प्रभाव कभी भी धनात्मक नहीं होगा आप कुछ सियानिस को जो बिल्कुल authentic book है उसको आप बहुत अच्छे से देख सकते है ऐसे नलालसर को भी फालो कर सकते है प्रतियस्थापन प्रभाव substitution effect will be always negative एक सब्द है जो नोट करके लिख लीजे प्रतियस्थापन प्रभाव सदयव रिडात्मक होगा सदयव ही रिडात्मक होगा negative होगा प्रतियस्थापन प्रभाव अब भाई प्रतियस्थापन प्रभाव होता क्या है इसको आप समझ लीजी माल लीजे दो आपके पास goods है एक X goods है और एक Y goods है अब आपको पता लगता है कि जो X good है इसकी price कम हो रही है और Y goods की price जो है constant है इसमें किसी तरह का बदलाव नहीं आ रहा है और आपकी जो I है income है वो constant है तो जब कोई भी goods सस्ती होती है तो no doubt ये lucrative हो जाती है आकर्सक हो जाती है तो हम हमेशा क्या कहते है जो सस्ती वस्तु है उससे महेंगी वस्तु को प्रतियस्थापित करते है that called substitution हमेशा हम सस्ती वस्त को जब करें like example आप गये और आपको भीन्डी भी पसंद है परवल भी पसंद है और आपको ये लगता है कि भीन्डी की price घट गई परवल और भीन्डी दोनो 40 था बट भीन्डी के price घट के 20 ओ गई और परवल का 40 तो आप ज्यादा भिंडी पर्चेज करते हो, मतलब आप क्या करते हो, सस्ती वस्त के दोरा महंगी वस्त को replace करते हो, भिंडी ज्यादा खरी दी गई, और पर वल्टम खरी दी गई, इसका मतलब हमेशा क्या हुआ, substitution effect ये दिखाता है, कि अगर price घटी, related price घटी product की, तो उस product क demand बड़े, तो इसका मतलब ये है कि price में और demand में जो सब्मन्द है, क्या हो negative है, it means to say दोस्तों, substitution effect will be always negative, किसी किताब पे मत जाईए, गलत लिखा हुआ है, सिधा सा concept है, आप बर्दवाल को लेख लीजिए, कुसियानिस को देख लीजिए, किसी भी अच्छे mathematicals book में चले जा जाएगा, कि जब सस्ती बस्तों होगी, relative सस्ती होगी, दूसरे बस्तों के तुनला में, तो हमेशा substitute की जाएगी महेंगी बस्तों को, और हमेशा आप ज्यादा prefer करेंगे सस्ती बस्तों, तो सस्ती बस्तों की price घटी, और सस्ती बस्तों की demand बढ़ गई, तो ये है negative, substitution effect will be always negative, आलवेज निगेटिव आलवेज निगेटिव लिखके रखके रट्टा मा लीजे substitution effect कभी भी धरात्मक होगा ही नहीं हमेशा ही रिडात्मक होगा ठीक है और इसका कारण आपने समझ लिया कि जब relative रूप से एक community सस्तिज होगी तो उसकी डिमांड बढ़ जाएगी और प्राइस में ओ डिमांड में देखिए उल्टा समझ है तो अब क्या हुआ हमारा जो प्राइस प्रभाव है उसके मैंने कहा दो प्रभाव होगा उसका यह होगा एक income effect plus substitution effect और मैंने यहां आपको एकदब क्लियर कर दिया कि substitution effect will be always negative यह हमेशा ही negative होगा यह हमेशा ही negative होगा स्वारी हमेशा ही negative होगा always negative लिख लीजे always negative सदयव ही डियात्मक होगा सदयव तो इसका मतलब यह है कि अब हम आय प्रभाव को देखें कि क्या होगा और दोनों प्रभाव को अगर जोड़ दें तो पता लगया है आपका price effect क्या है तो जो income effect है आय प्रभाव यहाँ आपको समझना है यह may be positive and may be negative यह दोनों हो सकता है अब बहुत ध्यान से इसको समझना है यह दोनों हो सकता है और यह positivity और negativity ही determine करेगी कि goods normal है inferior है या फिर giffin है अब बहुत ध्यान से समझे है और किताबों में यहाँ बहुत ही confused किया गया ह देखो income effect दोस्तों दो तरह की होती है बहुत ध्यान से सुनिए बहुत ध्यान से बहुत ध्यान से मालो मेरी income 4000 है और मेरी income 4000 से बढ़के 6000 हो गई तो इसका जो है हमारे conjunction के उपर हमारी demand के उपर प्रभाव पढ़ेगा लेकिन यह है simple income effect मेरी income बढ़ी और मैंने demand बढ़ा दी मैंने demand खटा दी तो यह है simple income effect लेकिन एक चीज़ और भी देखो अगर price किसी चीज़ की घटी price घटी तो real income बढ़ गई real income बढ़ गई और real income बढ़ने के वज़ा से demand के उपर क्या प्रभाव पढ़ा ये चीज़ देखे ये जो price ये जो income effect है ये simple income effect नहीं है ये है price induced income effect ये चीज़ ज़रा आपको सिधान में रखना है कि जब भी हम यहाँ बात करेंगे तो price induced income effect की बात करेंगे मतलब कीमत के द्वारा जो आय स्रिजित की जा रही है प्रिरित की जा रही है उसकी बात कर रहा है इसलिए किताबों में confused किया गया है क्योंकि वो लोग यहाँ income effect को normal income effect समझ लेते हैं कि आपकी income 5000 से 7000 हो गई तो क्या demand के उपर परभाव पढ़ेगा नहीं दोस्त मेरी income 5000 है लेकिन चीजों की कीमते घटने के वज़े से मेरी real income बढ़ गई है उसी 5000 की purchasing power पढ़ गई तो भी तो demand के उपर परभाव पढ़ेगा न यह है price induced income effect और हमेशा ही price induced income effect की बात यहाँ पर करते हैं जब हम price effect, income effect और subscription effect की बात करते हैं अपने दिमांग में बैठा लीजिए कि य यह normal price effect नहीं है यह आयप्रभाव नहीं है यह price induced income effect मुल्य प्रेरित आयप्रभाव मतलब आपकी income 5000 से 10,000 नहीं हो रही है आपकी income nominal income 5000 है लेकिन चीजों के rate गिर गया है price घट गया है और price घटने के वज़े से हमारी वास्तवी का है मतलब उसी 5000 की खरीदने की सक्ति बढ़ इसका impact demand के उपर क्या पड़ेगा यह दिखाएगा income effect तो यह income effect मेभी positive मेभी negative अब यह कैसे होगा भाई अब जड़ा देखो माल लो कि good sense services की price घट गई और हमारी वास्तवी का है बढ़ गई in the sense की मतलब 5000 है वो 5000 मिल लेकिन उसकी खरीद ने की सकते उससे मैं ज्यादा वास्तवी का है बढ़ी और demand जो है बढ़ गया तो P में और DX में मतलब price में और मांग में संबंध क्या है उल्टा है इसको हम बोलेंगे negative income effect यह होगा negative income effect रिडात्मत आयप्रभाव कब होगा जब कीमत घटी वास्तवी का है बढ़ी और demand बढ़ गई तो हमको दो sign चेक करना है एक demand वाला sign उपर और price वाला sign नीचे यह जो है negative है दोनों में संबंध इसलिए इसको बोलेंगे negative income effect यह जब price घटी बहुत धान से देखना और इसके वज़े से वास्तवी का हमारी बढ़ गई लेकिन जो demand for x है वो घट गया मतलब देखो यह price घटी और मांग घट गई ऐसे में इसको हम बोलेंगे positive income effect धनात्मक आयप्रभाव income effect अब देखिए तो क्या हुआ जो price induced income effect है maybe positive maybe negative negative तब होगा जब price घटी वास्तवी का है बढ़ी लेकिन demand बढ़ गई तो इसका मतलब p में px में और dx में जो संबंध है उल्टा है that is negative income effect लेकिन जब कीमत घटी और व इसलिए इसको बोलेंगे positive income effect यहां तक आपको concept clear हो गया तीन बाते हैं substitution effect will be always negative substitution effect सदैवहीर रिडात्मक होगा वो कभी भी धरात्मक नहीं होगा दूसरी बात income effect maybe positive maybe negative और यहां पर जो इस income effect की मैं बात कर रहा हूँ और नार्मल income effect नहीं है दोस्त income effect दो तरह के हो सकते हैं मे लेकिन आलू 40 रुपया से घटके 20 रुपया हो गया है तो आप conjunction के ऊपर क्या परभाव पड़ेगा that call price industry income effect and price industry income effect maybe positive maybe negative यहां पर देखो अगर यह direction अलग अलग है price घट गई और demand बढ़ गई that is negative income effect price घटी और demand भी घटी that is positive income effect अगर यहां तक आप समझ चुके हो तो आने व मैंने क्या कहा है आपसे कि जो price effect है जो कीमत परभाव है price effect यह दो चीजों का जोड़ है किसका किसका एक income effect का एक income effect का है और प्लस दूसरा है subfusion effect यह दो चीजों का जोड़ है अब देखो भाई अगर गुर्स नार्मल है समाने बहुत ध्यान से सुनिएगा यही पुछा जा रहा है और यही आप लोग लग कर रहा है अगर बस तुमा लीजे समाने है बस तू समाने है नार्मल है तो नार्मल बस तू के संदर्व में जो subfusion effect है वो तो हमेशा निगेटीव ही होता है यह निगेटीव ही होगा और जो income effect है वो भी निगेटीव ही होगा और जो price effect है वो भी निगेटीव होगा अब भाई प्रस्ण क्या है? subfusion effect हमेशा निगेटीव होता ही है तो इसमें दिमागी नहीं लगाना है आपको अब income effect जो है नार्मल बस तू के लिए निगेटीव क्यों हुगा? क्यों हुगा? भाई नार्मल बस तू थी आलू, आलू की price घटी, मेरी real income वास्तिवी काय बढ़ी और मैंने आलू की demand क्या कर दी, बढ़ा दी, तो ये क्या हुगा? पी में, पी अक्स में, आलू के price में और आलू के demand में जो संबन्ध हो, क्या है? एक arrow नीचे, दूसरा arrow उपर, that is negative, तो ये नार्मल बस तू के संदर्व में, income effect negative, तो जब substitution effect भी negative, और income effect भी negative, that is the total effect, always negative, ये भी negative होगा price effect, तो नार ने नार्मल गुर्स के संदर में, दोस्त, income effect negative होता है, substitution effect negative होता है, और price effect भी negative होता है, अब ध्यान दीजिए, दो बस तूइं और हो सकती है, एक हो सकती है, inferior, और दूसरी हो सकती है, गिफिन, अब जहीं, इन्फिरियर बस तुम्ही क्या उतना है? जो ये, income effect होता है, ये positive ह होता है और जो substitution effect है ये negative होता है लेकिन ये positive इतना जादा positive नहीं होता है कि ये total effect को positive बना दे जो price effect है वो क्या होता है वो negative ही रहाता है आप बहुत ध्याण से इस बात को समझे confirming जो नार्मल goods था दोनों negative था तो ये price effect निगेटिव रहा लेकिन inferior goods में निकरिष्ट बस्तू में substitution effect तो negative होगा always negative लेकिन जो income effect होता है वो positive होता है अब positive का मतलब क्या होगा कि PX अगर घटा और वास्तविक आए बढ़ी तो demand for X जो है वो भी घट गई तो इस sense में ये क्या हो जाएगा positive निकरिष्ट कोष्ट के मतलब में और ये positive लेकिन इतनी ज़्यादा positive नहीं है कि इस negativity को खतम कर दे negativity ज़्यादा है positivity कम है दोनों का जोड़ negative that is क्या हो गया inferior goods जो normal life demand है वो आपके normal goods में काम करेगा price घटे की demand बढ़ेगा that is the normal life demand अगर इस्तिर बनी रही तो कीमते अगर घटेगी तो मांग बढ़ जाएगा तो यहाँ पर क्या होगा नार्मल goods के संदर्म में क्या होगा ये लागू होगा आपका नार्मल goods में life demand दूसरे में भी life demand लागू होगा inferior goods के sense में जो demand कर बनेगा वो भी downward sloping बनेगा और नार्मल में भी downward sloping बनेगा लेकिन उतना ज्यादा active नहीं होगा जितना नार्मल में होता है कम active होगा और giffin की बात करोगे दोस्त तो giffin में क्या होगा ये positive जो है income effect इतनी positive हो जाएगी कि इस negative substitution effect को over करेगी और total effect को positive बनागी देगी और इसलिए जो मांग का नियम है वो काम नहीं करेगा और demand कर उपर उठता हुआ हो जाएगा price घटने पे demand घटेगी और price बढ़ने पे demand बढ़ जाएगी इसका मतलब laugh demand काम ही नहीं करेगा और demand कर downward sloping नहोंकर upward sloping होगा कीमते बढ़ेगी वो ज़्यादा यूज की जाएगी ज़्यादा demand होगी और कीमते घटेगी कम demand कीगी अब मैं Giffin goods के उपर एक दिन class आपको ले लूँगा एक ऐसी goods होती है काफी ज़्यादा inferior goods होती है जैसे bread कहा जाए गया ब्रेटेन में कि अगर दो चीजे हैं मालो ब्रेड है और मटन है और relative prices बढ़ गई तो मटन बहु ज़्यादा महंगा हो गया तो bread कम महंगा हुआ तो लोगों ने अपने income का ज़्यादा भा खरस्तो किया इसके उपर ब्रेट के उपर और demand भी बढ़ा दी लेकिन जब किमते घटी तो meet realty proof से सस्ता हुआ तो इसके जगाप उन्होंने meet को replace किया तो यहाँ पर जो love demand है वो कारगल नहीं हो रहा है prices अगर बढ़ रही है तो demand बढ़ जा रहा है और prices घट रही है तो इससे दूसरे चीज़ को substitute करके खतम करके total price effect को positive बना देगी और जब price effect positive हो जाएगा तो love demand काम ही नहीं करेगा और जो demand curve है वो downward sloping नीचे नहोता हुआ upward sloping हो जाएगा और upward sloping के वज़ा से उपर उठते धाल के वज़ा से जब कीमते बढ़ेगी तो मांग बढ़ जाएगी और कीमते घटेगी तो मांग कम हो जाएगी तो दोस्तों यही प्रस्न आपसे पुछा जाता है और आप लोग बहुत ज़्यादा confused होते तो इस concept को बिल्कुल अपने दिमाग में बैठा लीजिए कभी प्रस्न गलत नहीं होंगे और अगर आपको कोई confusion है तो no doubt आपको स्यानिस को देख लीजिएगा authentic books को देखिए वर्थवाल को देख सकते हैं आप लोग है ना और आप लोग जो है bommal की book को देख सकते हैं किसी भी अच्छे mathematical book को देखिएगा आपको बिल्कुल crystal clear होगा कि आपको बिल्कुल negative होगा जो actually income effect नहीं है तो दोस्तों हसते रहिए मुस्कुराते रहिए अपने उपर पूरा का पूरा बिश्वास करिए सबसे बड़ी बात यही है अपने उपर बिश्वास जिस दिन आपको उपर self confidence आ गया जिस दिन आपको लगेगा कि मैं कर लूँगा वही दिन आप जीत गए इतिहास सिर्फ ये देखना बाकी रहेगा कि आप जीतते किस दिन है लेकिन जिस दिन आप अपने मन में ये विचार बना लेते हैं कि मैं जीत जाओंगा उसी दिन आप जीत जाते हैं तो अपने मन में projective विचार रखे कि मैं जीतूंगा, मेरी बिजय होगी और उसी अनुसार काम करिए सोचने से कुछ नहीं होता है actual में उस सोच को चरिताज करना पड़ता है मेरे पिताजी हमेशा कहा कर दे थे कि अगर अंडा जो है तूटे नहीं तो खराब होता है, फिक दिया जाता है लेकिन जब अंडा टूड जाता है अपने अस्टित को खतम कर देता है तो उसे एक सुन्दर चिडिया निकलती है और पूरे आस्मान की बिचन करती है दोस्तों अगर आपको कुछ अच्छा करना है कुछ बड़ा करना है, अपने मंजिल को तक जाना है तो जो आपका ये परस्णाल्टी है इसको खतम करिए आप बहुत महनत करिए इतना महनत करिए कि एक नई परस्णाल्टी बरके आए और उस परस्णाल्टी को पूरा दुनिया देखे पूरा दुनिया सलाम करें तो आईए, कुछ अच्छा करते हैं कुछ बड़ा करते हैं लेकिन एक बात याद रखिए हमेशा बड़ों को रिक्स्पेट करिए मा बाप का रोज चरणास परस करिए उनका कभी भी आसिरवात जाया नहीं जायेगा वो मन से आसिरवात देते हैं माता पीता जो है साक्षात इस्वर के रूप है कभी उनको हर्ट मत करिएगा कभी भी हर्ट मत करिएगा जब तक वो है आपके उपर एक ऐसी छत्र साया है जो कभी भी आप तक धूप आने नहीं देगी तो दोस्तों अपने माता पीता का रिस्पेट करिए हमेशा पॉजेटिव रहिए हसते रहिए मुस्कराते रहिए कुछ अच्छा करिए कुछ बड़ा करिए आईए कुछ अच्छा करते हैं कुछ कर के दिखाते हैं थैंक यू सो मच फर वाचिंग दिगविजा एकनॉमिका गौड ब्लेस यू दिएर फ्रेट धान से देखिए और दिगविजा एकनॉमिका को अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो दिगविजा एकनॉमिका को सब्सक्राइब करिए क्योंकि हम एकनॉमिक रिडेटेट सबसे अथेंटिक मैटर और वीडियो आप तक ला रहे है एकनॉमिक का मतलब दिगविजा एकनॉमिका दोस्तों अपर्चुनिटी कास्ट और सदलागत UPSC में देखिए प्रिलिमस एक्जाम में पूछा गया था पिछले साल हर कम्टेटिव एक्जाम में पूछा जाता रहा है बट इसको लेके थोड़ा सा लोग कंफ्यूज होते है तो आज इस कॉंसेप्ट को हम लोग बेलकुल क्लिष्टियर क्लियर करने वाले हैं देखें कहा जाता है कि अगर आप इस समय या मेरा वीडियो देख रहे है तो आज इस समय आप किसी चीज का किसी एक चुनाओ का सेक्रिफाइस किये हुए है आप इस समय नेटफिक्स पे एक मूवी देख सकते थे उसे आप न देखते हुए मेरा वीडियो देख रहे हैं जिससे आपको अपार्चनोटी कास्ट देख नहीं है तो इस वीडियो की एक कास्ट है जो आप नेटफिक्स पे एक मूवी देख के इंजुआए कर सकते थे दोस्तों जब आपने चुनाओ किया कि मुझे अरचना से साधी करना है तो आपके चुनाओ में नहीं था कि मुझे किसी दूसरी अने लड़कियों से साधी नहीं करनी है तो ये एक आपके सामने चैलेंज था एक अपरचनोटी कास्ट के रूप में कि जब मैंने एक बिकल्प को चुना तो एक दूसरा जो बिकल्प अल्टरनेटीव आपके सामने एवलेबल था उसको सेक्रिफाइस किया जब आप एकुनामिक्स की क्लास में बैटके सो रहे होते हैं तो आप जो है चुनाओ करते हैं सोने का तो उसमें नहीत अपरचनोटी कास्ट है कि आपने परिट्याग किया है एक बहतर कॉंसेप्ट जो इसे आप सीख सकते हैं जब आप मुवी देखने जाते हैं और 250 रुपे की मुवी टिकेट खरिदे हैं तो आप उस समय आप जब एक चुच कर रहे होते हैं तो आपने सेक्रिफाइस किया अपरचनोटी कास्ट का जो सेकेंड बेश्ट अल्टरनेटिव हो सकता था वो था कि 250 रुपे में हम एक एक एकनामिक सी बुक कर खरिद के उससे अपने नॉलेज को ही रीज कर सकते थे लाइफ के प्रतिक सेक्टर में प्रतिक चेतर में एक अपरचनोटी कास्ट होती है जब आप किसी बिकल्प का चेन करते हैं तो आपका सर्वस्रिष्ट बिकल्प होता है वो होता है बेश्ट अल्टरनेटिव बेश्ट यूज होता है आपका लेकिन जब आप बेश्ट यूज का उप्सन सेलेक्ट करते हो चूज करते हो तो जो nest waste यूज होता है उसको आप sacrifice करते हो तो वो जो nest waste sacrifice है वही opportunity cost होती है दोस्तों इसे बहुत आप आसानी से समझ सकते हो कि opportunity cost क्या है क्योंकि जितने भी factor of production हैं जितने भी resources आप कहिए सब limited होते हैं चाहें आप natural resource की बात कर लें चाहें किसी भी resource की बात कर लें या फिर आप factors की बात करें आप अगर factor of production की बात करेंगे तो labor, land, capital, entrepreneur ये सब के सब resource limited है जब किसी factor of production को किसी एक काम में आप लगाओगे तो वो दूसरा काम नहीं कर पाएगा जिस काम का आप चुनाव करते हो या जिसमें आप factor को लगाते हो तो उसका होता है first first based use या फिर first based alternative मतलब प्रथम सर्वुत्तम विकल्ब ये होता है आपका प्रथम सर्वुत्तम विकल्ब इसको आप कहते हो प्रथम सर्वुत्तम विकल्ब लेकिन जब आपने इसका चुनाव किया है तो आप उसी समय से क्रिफाइस कर रहे होते हो सेकेंड बेस्ट अल्टरनेटिव सेकेंड बेस्ट अल्टरनेटिव मतलब दुति उत्तम विकल्प का तो जब भी आप चुनाव करोगे किसी विकल्प का तो वो फर्ष्ट बेस्ट यूज होगा और जिसको आप सेक्रिफाइस करोगे यही होगा आपका सेक्रिफाइस जिसे आप कर रहे हो जिसका आप त्या कर रहे हो यही कहलाएगा अपार्चुनिटी कास्ट यही होगी औसर लागत अजिना ध्यान दीजिए ठंडा का समय चलना है, बहुत ज़ादा ठंडा है, सितलहर है, गला ने टेंप्रेचर डाउन हो चुका है अगर आप चुनाव करते हैं, कि मैं रजाई में बैठ के आराम करूंगा, सोंगा और मैं UPSC की प्रिप्रेशर नहीं करूंगा, मैं किसी भी competitive exam को ध्यान में नहीं रखूंगा तो note out आप रजाई में बढ़के मज़ा ले सकते हैं, लेकिन उस मज़ा का जो है sacrifice है, IS न बन पाना तो दोस्तों, जब आप कोई एक चुनाव करेंगे न, तो उस चुनाव में ही नहीत है opportunity cost जब आप किसी का चुनाव करते हैं, जब किसी use का, जब किसी alternative का चुनाव करते हैं, वो होगा first waste alternative या first waste use लेकिन जब आप first wish huge का चुनाव करते हैं तो second wish alternative को आपको sacrifice करना ही करना होता है और ये जो second wish sacrifice है वही होता है opportunity cost वही होता है उसलागत इसे एक कुधारण के बात्यम से मैं समझाता हूँ मेरा दोस्त है ग्यानेंद बात है 2012-13 की बड़े मन से लगा हुआ था IS का exam PCS का exam दे रहा था selection नहीं हो पा रहा था उससे कहा कि यार select नहीं हो पा रहा हूँ क्या करूँ मैंने उसको सुझाओ दिया कि तुम tutor पढ़ाना शुरू करो कोचिंग पढ़ाना शुरू करो जब पढ़ाने लगोगे आप तो आपके concept clear होगे आपके delivery strong होगे और आप समझ जाओगे कि गलतियां कहां से होती है वो मेरा कहा माना और Delhi में एक institute में पढ़ाना शुरू किया उसके concept clear होगे confident आगया और 2014 के PCS के exam में उसका video पर चैन हो गया और उस समय वो Delhi में coaching भी पढ़ा रहा था जब वो Delhi में coaching पढ़ा रहा था तो उसको एक लाख रूपे पर मंत की salary मिल ले थी income मिल ले थी ध्यानत दीजिएगा जब वो Delhi में coaching पढ़ा रहा था institutions में घुम घुम के तो उसको एक लाख रूपे पर मंत की salary पर मंत की उसको बेतर मिल ला था लेकिन जब बीडियो बना जब PCS में चैनित हो गया और जब वो जॉइन किया तो उसको 60,000 सेलली मिली जब 60,000 सेलली मिली तो उसका माथा ठनक गया कि मैं क्या कर रहा हूँ, एक लाख रुपिया छोड़के 60,000 को मैं ले रहा हूँ तब उसने मुझे फोन किया और Economics भासा में समझाया कि देखो भाई, मेरे बीडियो बनने की Opportunity कास्ट बहुत हाई है ध्यान से सुनिए कि इस Example को पूरा पूरा Economics का Opportunity कास्ट समझ में आ जाएगा उसने कहा कि मेरे बीडियो बनने की Opportunity कास्ट बहुत हाई है जब मैं बीडियो बना, तो यह ज्यानिंद का था First Based Use या Alternative जिसका आप चुनाओ करते हैं अब यह मतलब नहीं है कि वो High Leapid हो, यह आप नहीं कर सकते हो अगर उसने बीडियो बनने का चुनाओ किया है तो वो उसका है First Based Alternative Use वो है उसका प्रथम सरुत्तम विकल्द, लेकिन जब वो बीडियो का चुनाओ किया तो उसमें अपने आप ही नहीं थै कि वो जो है Delhi में कोचिंग नहीं पढ़ाएंगे अगर वो कोचिंग नहीं पढ़ाएंगे तो एक लाख रुपे की उनकी हानी होगी तो जब वो साथ हजार उपे लेते हैं, तो वो परित्या करते हैं, सेक्रिफाइस करते हैं जो दूसरा सेकेंड अल्टरनिटिव है जो की है एक लाख का तो दोस्तो बीडियो बनने के अपाशनिटी कास्ट हो गई एक लाख रुपिया इसका मतलब परतेक विकल्प का जो कहागया है कि This Is Fundamental Law of Economic की Average Choice है अपाशनिटी कास्ट परतेक विकल्प का एक उसर लाखत होता है अगर मैंने चुनाओ किया है कि मैं इस समय आपके सामने आऊंगा और मैं आपको बताऊंगा पाशनिटी कास्ट है, क्या है तो मैंने ये चुनाओं किया है कि मैं आपको सिखाने के लिए परिद्याग करूँगा कि अपने family के साथ बैठ के चाई की चुस्की लेना बंद करूँगा और उसके जगा पे मैं आपको सिखाऊंगा तो दोस्तों ये है opportunity cast जब भी आप कुछी काम को करते हो जब भी कोई factor आप production किसी काम को करता है तो वो क्या करता है second waste alternative का sacrifice करता है और वही जो है वो opportunity cast होता है ज्यानिंद के example के माध्यम से आपको बहुत अच्छे से समझ में आईगी आईए कुछ और example के माध्यम से मैं असप प्रोफेसर को KGMU के दवारा government के दवारा धाई लाक रुपे income मिलती है salary मिलती है एक private hospital entry मारता है लखनू में और काता है कि सर क्या कर रहे हो आप धाई लाक रुपे आपको दे रहा है KGMU आईए मैं आपको 5 लाक रुपया देता हूँ आप मेरे वाँ आईए छोड़िये इ प्रोफेसर कराते हैं कि नहीं मैं नहीं जाऊंगा मैं KGMU में रहूँगा और गरीबों की सेवा करूँगा तो दोष्टों यहां पर क्रोफेसर ने चुनाव किया है कि मैं KGMU में रहूँगा यह उनका चुनाव है रहूँगा तो इसको मैं कहूंगा First best choice लेकिन वो जो है किसी दूसरे प्राइवेट हॉस्पिटल में नहीं जाते हैं और वहाँ पे उनकी सेली मिल सकती है पाँच लाग तो वाट इस अपार्चुनिटी कास्ट आफ के जिम्यू प्रोफेसर दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा जिसका उसने चुनाओ किया है उसको इसका मतलब जो धाई लाग रुपे की वो के जिम्यू में नौकरी करेंगे तो पाँच लाग रुपे वो प्राइवेट हस्पिटल उन्हें नहीं देगा और यही पाँच लाग रुपे उनकी अपार्चुनिटी कास्ट है और सर लागत है एक्जामपल को बदल देते हैं म अब ही इनका जो फर्स्ट वेस्ट च्वाइस होगा फर्स्ट वेस्ट च्वाइस होगा तो यह हो जाएगा उनका फाइफ लाग रुपीज कहां पर काम करेंगे प्राइवेट हास्पिटल में लेकिन जब फर्स्ट वेस्ट अल्टरनेटिव इनका फाइफ लाग आ गया कि वो एक private hospital में काम कर रहे है, तो उन्होंने फिर क्या sacrifice किया, उन्होंने sacrifice किया KGMU की नौकरी और जो है 2.5 लग, इसका मतलब यह नहीं है कि अगर वो first best में इससे ज़्यादा सली पे चले गए हैं, तो opportunity cast नहीं होगा, यहाँ पर भी दोस्त opportunity cast होगा, every choices and opportunity cast, अगर उनको 5 लाख रुपे private hospital में मिल ले हैं, तो उन्हें 2 लाख रुपे नहीं मिलेगा एक private hospital के KGMU का, और यह जो 2 लाख रुपे नहीं मिलेगा KGMU का न दोस्त, यही है उनकी opportunity cast, opportunity cast में important यह है कि what is your first best choice and what is your second best way, जिस काम को आप कहते हो कि मुझे एक करना है, वही first best choice होता है, और जिस काम को आप छोड़ देते हो ने, sacrifice करते हो वह आपका होता है second best alternative, तो हमेशा जो second best alternative होगा, दुतिय सर्वस्यष्ट होगा, जिसका आप sacrifice करोगे, वही opportunity cast होगी, वही आउसलागी, मैंने पहले ही कहा था कि जब आप ये decision लेते हो, कि मुझे अर्चना से साधी करना है, तो आपने चुनाओ किया है कि मैं अन्य लडगियों से साधी नहीं करूँगा, वह opportunity cast के रूप में है, जब आप कहते हो कि मैं इस समय एक movie देखूँगा, तो आप चुनाओ करते हो कि इस से मैं पढ़ाई नहीं करूँगा, तो पढ़ाई नहीं करना आपकी opportunity cast रहा उसलागात है, जीवन के प्रतेक छितर में आपको opportunity cast मिलेगी, एक दूसरे example से समझाता हूँ, माली जीए कि आप हैं, और आपका नाम है Mr. Ramiz, अब Mr. Ramiz क्या है, रोज जाते हैं office, और office जब जाते हैं, तो उनको बाहर जो है, खाना खाने के लिए lunch में जाना पड़ता है, और प्रतेक दिन वो 200 रुपे खर्च करते हैं, दो फर के lunch के उपर, प्रतेक दिन 200 रुपे खर्च करते हैं, तो कैसे निकालोगे, तो दोस्तों यहाँ पर जो opportunity कास्ट होगी, उनकी सिर्फ 100 रुपी होगी, क्योंकि अगर वो घर से लेके आ रहे हैं, तो 100 रुपीच, और जब वो बाहर का lunch कर रहे हैं, तो 200, तो यहाँ पर opportunity कास्ट निकालते समय, आपको 200, minus 100 करना पड़ेगा, तब 100 रुपी जाएगी, बैक्तिगत सेक्टर में आप देखेंगे, तो भी opportunity कास्ट होगी, और अगर, आप social level पर देखोगे, जैसे कि UPSC का प्रस्ण था, पिछले बार आप देखोगे आई-सके, social level पर भी होगी, अगर माल लोग COVID चलना है, बहुत दहाल से सुनिएगा, अब COVID जो है, अपने healthcare system पे, government बहुत इसमें स्मूरूद कर रहे है, बहुत अच्छा कर रहे है, तो जब government ने decision लिया, कि public resources को हम healthcare system के उपर लगाएंगे, तो हो सकता है, कि government जो अन्य योजनाय है, उसको sacrifice करें, जैसे, select ना बना पाए, ऐसा हो सकता है, कि government railway पे बहुत ज़्यादा focus ना कर पाए, transportation नहीं करा, communication के उपर नहीं, तो जब government ने चुनाओं किया, कि आपका healthcare system बहुत strong बनाएगी, तो उसमें नहीं था कि उसकी एक opportunity कास्ट होगी, वो दूसरे रूप में आपको दिखाएगी, जो sacrifice होगा, communication के रूप में, transportation के रूप में, वो आप तक नहीं भोई पार है, तो first best alternative जहां भी होगा, उसका second best sacrifice होगा ही होगा, तो जब government health care बेतर करती है, तो हो सकता है कि उसका opportunity कास्ट आप देख सकते हो, किस रूप में देख सकते हो, आप देख सकते हो, transportation के रूप में, communications के रूप में, IS prelims में जो question था दोस्तों, वो ये था, आपके सामने में रख रहा हूँ, ज़रा ध्यान से आप देखिएगा, ज़रा जिसे बहुत अच्छे से समझ सकते हो, question है UPSC का, कि if a community is provided free to the public by government, अगर एक कोई बस तू है, जो free में public को provide कराई जा रही है, सरकार के दौरा, फिर आपकास्ट, जैसे कि गेहों और चावल आपको free आपकास्ट प्रवाइट करा दी जाए, चाहिे है, तो कर दिन, विकल्प A, opportunity cost is zero, opportunity cost सुन्हे होगा, तो 드झो website economics में, कहीं भी opportunity cost zero दे होगा, opportunity cost is ignored, बी विकल्प का रहा है, that opportunity cost ignore कर दी जाएगा, बिल्कुल यलिप है, the opportunity cost is transferred from consumers of product to tax paying public, अब देखिये, जो free of cost जो है product, उसका जिमेर का रहा रहे है।। यहां पे जब government ने decide कि आपको free of caste, fruits देगी, commodities देगी, तो अपने आप ही नहीं थैं कि government कुछ सुवधायें से आपको डिप्रिप्ट करेगी, बंचित करेगी, तो ये जो opportunity cast होगा, आप वो government के decision और choice होगा, जो आप तक वो पहुचा नहीं पा रही है, तो जहां तक मैं उम्मीद करता हूँ कि आज आपको बहुत crystal clear concept हो गया होगा, कि opportunity cast क्या होती है, और सर लागत सुरू हो गई है, इसकी एक opportunity cast होगी, PCS नब बनने के रूप में, IS नब बनने के रूप में, या फिर lektural नब बनने के रूप में, उड़ जाएए, ठंड आती है, जाएगी, मानसिक एक सोचना है कि मुझे बहुत ठंड लग रही है, उठिये और पूरे छमताओं के साथ लग जाएए, चार साल का समय है आपके पास, चार साल अगर आप sacrifice करोगे न, तो उसकी एक opportunity cast होगी, उसकी opportunity cast होगी, जब आप चार साल दोगे, तो पुरा life enjoy करोगे और चार साल आराम करोगे, तो उसकी एक काश देखनी पड़ेगी, आप परबाद हो जाओगे, एक अच्छा सिपाही, एक सच्चा सिपाही, एक बुधिमान ब्यक्ति चुनाओ करेगा, चार साल का sacrifice, और पूरे life enjoy करने का तो आईए, खड़े हो जाएए, कुछ अच्छा करिए, कुछ बड़ा करिए, कुछ करके दिखाए, कुछ बन के दिखाए, थैंक्यू सो मच फार वाचिंग, दिखबिजय एकोनामिका, God bless you dear friends, नमस्कार दोस्तों मैं दिखबिजय सिंग, आप सबका बहुत स्वागत करता हूँ, दिखबिजय एकोनामिका में, कैसे हैं आप लोग और कैसे चल लएए, आपकी जीत की तयारी दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बहुत ही एक important issue पे चर्चा करना चाता हूँ, बहुत से मेरे subscribers हैं, viewers हैं जो मुझे message कर रहा हैं, कि सलस्की और हिक्स का जो method है, किस तरीके से price effect को हम देखते हैं कि income effect और substitution effect में बटा हुआ है, इसको आप हमको एक बार crystal clear करिए ताकि एक्जाम में हम इसके सही कर सकें हर तरह के एक्जाम में चाहें वो NTA का एक्जाम हो, चाहें वो higher education का हो, ये परस्त हमेशा पुछा जाता रहा है, और आपके लिए headache बनता रहा है, तो पूरे वेडियो को बिल्कुल लाश्ट रख देखिएगा, दिग्भीजाए एकनामिका को अगर आपने subscribe नहीं किया है, तो दिग्भीजाए एकनामिका को subscribe करिएगा, ताकि economic related, सबसे authentic video और material हम आपके provide कर सके है, एकनामिक का मतला दिग्भीजाए एकनामिका, दोस्तों आप जानते हो कि price effect is the sum of income effect and substitution effect, मतलब जो कीमत प्रभाव होती है, वो आए प्रभाव और प्रतियस्थापन प्रभाव का जोड़ होता है price effect is the sum of income effect plus substitution effect, या फिर हम बोल सकते हैं कि price effect equal to income effect plus substitution effect इसकी चर्चा हमने एक वीडियो में कर दिये है उसे आप देख लीजिएगा और उसका link में description में डाल दूँगा, आज जो point of concern है जो issue है, हम ये tackle करना चाहेंगे, कि actually किस तरीके से हम बताएंगे price effect is equal to income effect plus substitution effect है, इनको अलग कैसे करेंगे, तो दोस्तों इसको अलग करने के लिए हमाले पास दो methods है, पहले method को हम hyxian method या hyxian approach काते हैं, दूसरे को slusky method या slusky approach काते हैं जो hyxian method है उसके लिए जो terms use करेंगे, separation के लिए वो है compensating variation in income मतलब compensating variation in income मतलब आए में छतिपूरक परिवर्तन, इस विदि का जो नाम है, कई बार competition में यही पूछ लिया गया है, आए में छतिपूरक परिवर्तन और दूसरा जो method है, वो है slusky का, जिसको हम कहते हैं cash difference method, तो कई बार हैं, जो separation के लिए अलग-अलग विदिया देते हैं, एक को हम बोलते हैं, compensating, variation in income और दूसरे काते हैं, लागत अंतरविधी या अप्रोच, तो हम यह सीखने वाले हैं, कि हम किस तरह के से प्रूफ कर सकते हैं, income effect is called, price effect is called to income effect plus substitution effect, इन दोनो ही method से, और हम यह सीखेंगे दोस्तों, कि इन दोनो method में, जो hexian approach है और जो classical approach है, उसमें किस तरह का अलगाओ है, किस तरीके से यह दोनों अलग-अलग मत देते हैं सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा इसके बिसे में brief कर दूँ, फिर हम इसे diagram के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे, मान लो कि कोई product है, और कोई consumer है, वो दो products को consume कर रहा है एक product X, दूसरा product Y अगर मान लो कि product X सस्ती हो जाती है, तो no doubt, जब वो product X सस्ती होगी तो जो consumer है उसकी real income बढ़ जाएगी वास्तवी का है, इसका चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं आपसे, कि जब कभी भी prices कम होते हैं, तो इसके वो जासे consumer का real income, मतलब purchasing power of income बढ़ जाती है, तो अब हमको देखना है कि कीमत घटने के वज़ा से, हम उस product की, जो सस्ती होई है, जो X है, उसकी demand बढ़ाते हैं या फिर नहीं बढ़ाते हैं, तो जो substitution effect है वो यही दिखाता है कि दो वस्तूओं में से अगर एक वस्तू relative दिश्टे सस्ती होती है, तो उसका ज्यादा consumption किया जाता है, वो replace करती है सस्ती बस्तू, महेंगी बस्तू को, और मैं आपको पिछले वीडियो में बताया था, कि यह substitution effect हमेशा negative होता है, यहाँ पर देखे, point of concern यह है, कि hexian, जो method है, या hexian approach है, उसे किस तरीके से मैं बताऊंगा, कि price effect is called to income effect plus substitution effect, तो हमारे सामने जो इसी चीज़ को हमको prove करना है, और हम जो method use करने वाले हैं, हिक्स में, उसके लिए हम sub-use कर रहे हैं आपको, जो method use कर रहे है, वो है compensating variation in income, I miss हैत्पूरग परवत्त, देखे, यहाँ पर diagram में आप देखिए, यहाँ पर community X है, यहाँ पर हमने good X लिया हुआ है, और good Y लिया हुआ है, यहाँ पर वस्तू Y है, good Y है, और एक जो consumer है, एक जो consumer है, वो दोनों वस्तू को consume कर रहा है, सबसे पहले जो consumer की budget line है, वो PL से दिखाई गई है, अब यहाँ पर यह कहा गया है कि जो बस्तू X है, वो सस्ती हो जाती है, जो ही बस्तू X सस्ती होती है, आपने मेरे वीडियो को देखा होगा, कि जो budget रेखा है, वो अपने आप जो है, उसका slope कम होगा, और यह right की तरफ shift हो जाएगी, तो देखो जो PL रेखा है, वो बस्तू X सस्ती के वज़ा से PL1 हो गई है, तो अब वो भुगता, जो पहले E point पे था, E point पे था, और यहाँ पे वो संतूलन के बिंदू में था, वो X1 unit X का परचेश करता था, और वो E point पे था, अब यह बस्तू के कीमत में कभी के वज़ा से, अब वो point E3 पे चला गया है, तो E1 से E3 पे गया है, तो E1 से जो E3 पे movement है, चुकि वो कीमत में कमी के वज़ा से हुआ है, तो that is price effect, लेकिन हमको यही सी proof करना है, कि इस price effect के दो composition है, एक substitution effect है, और दूसरा income effect है, इसी चीज़ को हमको proof करना है, अब इसको proof करने के लिए, जो HICS है, वो क्या approach लेके आते हैं, यह बहुत ज़्यादा important है आपके लिए, मैंने कहा कि, जो HICSian method है, उसके लिए सब्ध हम use करते हैं, compensatory variation in income, आयमेश हत्पूरक परिवलतर, चुकि यहाँ पे माना गया है, है कि बस तू X सस्ती होने से, उसकी budget line change हुई है, चेंज क्या, आप देखो एक तरह से, X quantity को वो जो है, आप इस side में भुमा हुआ है, उसका slope कम हुआ है, और वो बदला हुआ है, PL से PL1 हो गया, तो ऐसे में, चुकि उसकी, real income बढ़े हुई है, तो हम, change करने के लिए, हम जो ये change है, उसको compensate करने के लिए, उसके income से, इतना पैसा निकालेंगे, monetary income से, ताकि वो पहले के satisfaction label पे आ सके, अब ज्ञान दीजिए, यहाँ पे जो HICS है, वो ये सला देते है, कि price effect से, income effect और substitution effect, अलग करने के लिए, basically substitution effect major करने के लिए, consumer की चुकी, real income बढ़ी हुई है, तो उससे इतना monetary income आप ले लो, जिससे वो पहले के satisfaction label पे आ जाए, अब देखिए, यहाँ पे कहा जा रहा है, कि पुरुवत, जो पहले वो satisfaction label था, उस पे आ जाए, satisfaction कब बढ़ाबर होगी, जब उसी indifference कर आई C1 पे हो, तो इतना उसको compensation करना है, इतना छटिपूरक परिवतन करना है, कि उसी satisfaction label पे आ जाए, तो आप यहाँ पे समझ सकते हो, अगर X-Bustu सस्ती हुई है, तो उसके income से पैसा हम निकालेंगे, लेकिन अगर X-Bust तो महंगी होई होती, और यह PL लेखा left के तरफ आई होती, तो ऐसे में उसको हम क्या करते, छटपूरक परिवतन में उतना nominal income देते, ताकि वो उसी satisfaction label पे ढ़ा सके, इस diagram में आप देख रहे हो, चुकि PL, PL1 हुआ है, इसका मतलब X-Bust रस्टी हुई, अब X-Bust रस्टी हुई, तो उसकी जो purchasing power of income है, real income बड़ी हुई, इसलिए उससे इतना आप nominal income ले लो, ताकि वो पहले के satisfaction label पे आ जाए, और पहले का satisfaction label कब आएगा, जब वो IC1 पे आ जाएगा तो, तो दोस्तों हम क्या कर सकते हैं, उसके उपर lump sum tax लगा सकते हैं, ताकि उसकी जो है, monetary income क्या हो सके, compensate किया जा सके, उससे income लिया जा सके, ताकि वो पहले के satisfaction label पे आ जाए, इसके लिए जब उससे हमने, उसका income लिया है, तो एक देखो, बजट रेखा AB खीची गई है, जो की, PL1 के बिल्कुल parallel है, देखिए, बजट रेखा में, आपको मैं clear किया था, कि अगर बस्तु में सस्ती होती है, तो सिर्फ budget रेखा का slope बदल जाता है, और वो left या फिर right के ओर जाता है, लेकिन अगर हम income घटा और बढ़ा देंगे, तो उसके slope में किसी तरह से कमी नहीं होगी, वो parallel shift हो जाएगा, तो चुकि उसके income में कमी आई है, तो PL1 के parallel एक AB रेखा हम खीच रहे हैं, जो नई budget रेखा है, क्योंकि उसकी उतनी income कम की गई है, ताकि वो पहले के satisfaction लेबल पर आजा, तो देखो दोस्तों, वो आप देखो ये जो budget रेखा है, वो IC1 को E1 बिंदू पर काट रहा है, इसका मतलब जो उससे nominal income इतना लिया गया है, ताकि उससी satisfaction पर रा सके, तो पहले वो E1 था, अब ये इसके E1 बिंदू पर आ गया है, तो अब आप समझो, कि इसका मतलब ये हुआ, कि अगर उस payment को उसको दिया जा, तो no doubt वो E बिंदू से E1 के तरह मूव करेगा, पक्का है मूव करेगा, यहां से यहां तरह मूवमेंट हुआ, तो कुल मिला जुला कि E से E1 पर जो आना है, वो satisfaction लेवल उसका वही बना हुआ है, तो इसका मतलब जो सस्ती बस्तुई वो ज़्यादा खरीता है, तो X1 से X2 पर आना ही प्रतियस्थापन परभाव है, X1 से X2 पर जाना ही substitution effect है, या फिर E से E1 पर आना ही substitution effect है, जो दिखाता है कि बस्तुई सस्ती हुई है X, तो ये महंगी बस्तुई को प्रतियस्थापित करेगी और X का conjunction जादा होगा, अब ज़्या समझो, वो सेम satisfaction लेवल पर है E पर E1 पर, अगर उसको जो आप nominal income लिए उसे वापस करोगे, तो no doubt ये ज़्यादा और consume करेगा और इस बिंदू पर पहुंच जाएगा E3 पर, तो E1 से E3 पर जाना, यही दिखाएगा आपके income effect को, तो कुल मिलाप के दोस्तों, जब कीमत कम हुई थी, E से E3 पर गया था, यही इसका price effect था, E से E1 पर आया substitution effect, और E1 से E3 पर गया यही है इसकी income effect, तो तीन तरह की effect आप देख रहे हो, सबसे पहले जब अस्तु सस्ती हुई, और E से E3 पर गया higher difference curve IC2 पर, तो यह दिखाया इसका price effect, E से E1 पर आना substitution effect, और E1 से E2 पर जाना यही है इसका price effect, तो दोस्तों इस diagram से हम समझ चुके हैं, कि इसको हम कैसे दिखा सकते हैं, हम दिखा सकते हैं, कि price effect is equal to substitution effect, प्लस income effect, अब जो price effect है, वो है X1 से X3, और जो substitution effect है, वो है X1 से X2, और जो income effect है, वो है X2 से X3, तो इसमें हमने compensatory variation of income का सहारा लिया, मतलब उतना income उससे ले लिया, या फिर उतना income उसको दे दिया, जिससे वो पहले के satisfaction label पे आए, the most important thing is Hicksian method, कि उसका जो satisfaction level है, वो same है, उसमें कोई अंतर नहीं किया जा रहा है, इस तरह का variation किया जा रहा है, तो variation के माध्यम से same satisfaction label की बात की जाएगे, लेकिन जब हम सलस्की के method में पढ़ेंगे, तो वो substitution effect को पता लगाने के लिए, cost difference method को लेते हैं, इस diagram में आईए आगे के diagram में, आगे के diagram में आप देख सकते हैं, यहाँ पे दिया गया है, सलस्की method में, सलस्की method को अभी मैंने बताया, cost difference method, लागत अंतरविदी करी जाती है, cost difference method, cost difference method में क्या है, लागत अंतरविदी में क्या है, पहले देखिए, जो budget रेखा है, वो PL है, और वो P बिंदू पे, किसी combination को purchase कर रहा है, और यह IC1 है, अनदिबान बकरे के किसी बिंदू पे, उभोगता ज़िए संतुलन में, अगर बस्तू X सस्ती होती है, तो वो P बिंदू से R बिंदू पे चला जाता है, तो P बिंदू से जो R पे जो movement है, चुकि कीमत में कमी के वज़ा से आया है, तो यही हो गया कीमत प्रभाव, यही हो गया price effect, अब देखना है कि इसके अंदर दो effect है, substitution effect है और income effect है, वो क्या है, देखिए चुकि वस्तू X की कीमत कम हुई है, तो वो ज़्यादा चीजों को consume कर रहा है, अब यहाँ पे sluts की जो है cost difference matter देते, उनका कहना है कि पहले वो P बिंदु पे था, और यह budget रेखा PL थी, और P बिंदु पे वो goods के combination को एक यूज कर रहा था, consume कर रहा था, X और Y के, हम चुकि prices कम होने से उसकी purchasing power बढ़ी हुई है, उसकी real income बढ़ी हुई है, तो compensation ऐसा करेंगे कि वो पहले वाले bundle को फिर से खरीद सके, मतलब आप चुकि अब वो तो PCR पे आ गया है, चुकि यह बस तो सस्ती हुई है, तो अब वो यह उचे चीजों को खरीद रहा है, गुष्ट को आप देखे, अब एक्स्तरी खरीद रहा है, लेकिन हम इतना उससे income लेट कि वो पहले वाले bundle को खरी सके, मतलब हम cast को compensate करें कि वो पहले वाले cast पे ही आजाए, combination पे ही आजाए, तो same combination P पे वो आए, इसके लिए वो क्या करते हैं, उससे उतनी monetary income लेते हैं, ताकि वो P combination जो X और Y का वो consume करें, तो जो दूसरी line आप देखेंगे, AB खीची गई है, जो parallel होगी, PL2 के, आप इसके देखे parallel होगी, ये बिंदू P से cross करेंगी, जो दिखाता है कि उसी bundle को ये फिर से purchase कर सकता है, उतना compensate किया गया है, ताकि cost के difference को maintain किया जा सके, इसलिए इसको बोलते है cash difference method, तो दोस्तों अगर ये P बिंदू से जाएगी, तो क्या ये P बिंदू पे रहेगा, उत्तर है नहीं रहेगा, क्यों नहीं रहेगा, क्योंकि ये जो combination है, अब उस combination पे इसलिए नहीं रहेगा, क्याकि अब बस तो सस्तिफ होने के वज़ा से, अब वो इसके higher बिंदू Q पे आ जाएगा, Q पे आ जाएगा, इस बिंदू से Q पे आ जाएगा, तो P से Q पे देखिए, अब उचे indifference कर पे ये चला गया है, तो P से Q पर आना, P से Q पर आना, यही है substitution effect, इसका मतलब वो पहले वाले जो बंडल है, उसको नहीं कंजूम कर रहा है, और वो उचे बंडल पे, एक्स के जादा मात्रा को कंजूम कर रहा है, अगर उसको फिर से जो income ली गई है, उसको दी जाए, तो Q से R पे चला जाएगा, तो दोस्तों यहां पर आप समझ रहे हैं, वो P से R पे आना, प्राइस इफेक्ट, P से R पे आना यह हो गया, प्राइस इफेक्ट, प्राइस इफेक्ट क्या हो गया, P से R पे आना, P से Q पर जाना, यह हो गया, सब्स्यूशन इफेक्ट, और Q से R पे जाना ये हो गया income effect तो यहीं तो हो गया price effect is equal to substitution effect plus income effect तो दोस्तों ये दो अलग-अलग method है आप देखोगे कि सलस्की के method में तीन indifference curve बन रहे है जबकि Hicksian method में दो indifference curve बन रहे है क्योंकि Hicks मानते हैं कि इतना हम उससे income लें कि वो पहले के संतुष्टी अस्तर पे रहे तो same indifference curve पे रहेगा तो दो ही indifference curve होगे लेकिन यहाँ पे हम उसतना income उसको ले रहे है ताकि वो पहले के combination जो bundle साफकूट से उसको purchase कर सके तो आप देखो पहले के bundle IC1 पे था लेकिन अब वो चुकि income को उसको compensate किया गया है अब वो दूसरे line IC2 पे higher पे चला गया है चुकि अब इसी bundle की price कम हो चुकी अब क्यों इस bundle पे रहागा है चुकि एक सस्ता हो चुका है और अगर उसको compensatory income वापस करोगे तो R पे जाएगा तो P से क्यों पे आना substitution क्यों से R पे जाना यह है income तो देवी और सज्जुनों ये बहुत ही आसान है इसमें कोई ऐसी typical concept नहीं है जो कि आप सीख न पाए बस थोड़े से concentration बैठाना है जो कि आपको ये बता लग जाए कि दोनों में जो मूलभूत अंतर है वो क्या है मूलभूत अंतर सिर्फ इतना है कि जो Hicks है वो काते है कि प्राइस अगर घटेगी तो उसको प्राइस घटने से रियल इंकम बढ़ेगी तो उससे आप पैसा लोगे इतना monetary income लोगे कि वो पहले के satisfaction लेबल पे आ जाए दूसरी चीज़ अगर बस तो X जो है आप ध्यान से समझेए ये चीज़ है जो है अलग भी हो सकती थी यहाँ पे देखिए अगर आपने कहा Hicks method में कि ये जो है budget रेखा है और X जो है यहाँ पे है और ये PL है और ये चीज़े सस्ती हो रही है तो मैं कर रहा हूँ budget रेखा ये हो रही है और आप एक budget line ऐसा खीच रहे है जो इसके parallel है और एक indifference curve आप ऐसे खीचते हैं और बताते हैं कि वो यहाँ से यहाँ पे जो mobile है चुकि वो same satisfaction पे लाजा रहा IC1 पे इसी को आपने कहा यहाँ से यहाँ पे substitution effect है बाकी जो यह चला गया है आप यहाँ से यहाँ बोलते हो कि यह क्या है यहाँ से यहाँ पे आना price effect लिए substitution effect लिए लेकिन आप इस बात को समझो कि अगर मैं यह बोलू कि जो बस तू एक्स है वो महंगी हो गई तो अब यह बस तू यहाँ से यहाँ के तरफ आएगी ऐसे में उसको जो है इतनी income दोस्तो देनी पड़ेगी ताकि वो उसी satisfaction लेबल पे आसके विए वाली चीजे बनेगी तो थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा कि अगर बस तू महंगी हुई है तो अब उससे पैसा लीजिएगा उसको पैसा दीजिएगा ताकि वो same indifference करप बना रहे और अगर अगर उसकी x की कीमत सस्ती हो रही है तो उससे आपको जो है क्या लेना है x अगर सस्ती हो रही है तो उसको compensate कर इसी तरह जो cost difference method में भी आपको ध्यान रखना है कि बस तू यक सस्ती हो रही है मतलब आप हमेशा आख मून के ये तुका मतमारिएगा कि हमेशा ही उससे income ली जाएगी नहीं अगर बस तू x महंगी हो जाएगी तो उसको दी भी जाएगी ताकि हिक्स method में वो same satisfaction label पर आ सके और सलस्की की method में वो same cast combination पर आ सके ताकि उसी bundle को फिर से purchase कर सके जो की change होने के पहले था किमते घटने या बढ़ने की पहले थे तो ये बहुत ही आसान है थोड़ा सा ध्यान लगा के दो-तीन बार diagram बनाओगे तो बहुत तीजी हो जाता है इंडिफरेंस कर दो खीचे जाएंगे हिक्सियन method में सलस्की में खीचे जाएंगे तीन और इसका region जो है सलस्की में तीन खीचने का मैं आपको फिर से बता दूँ कि बस तू ये है अगर मालो यहाँ पे ने कहा कि हमारी PL लेखा है और ये सस्ती हो गई तो ये आ गई माली जी ये हो गई PL2 हो गई अब पहले मालो इस combination पे था जब इस combination को बोलते है कि फिर से उसको इतना nominal income ले लो कि इसी combination पे बस एक parallel line आपको जो इसके बस एक इंडिफरेंस कर तुम्हारा IC1 ये हो जाएगा एक जो IC2 तुम्हारा ये हो जाएगा एक IC3 ये हो जाएगा तो एक ये से यहाँ तक जाना substitution effect यहाँ से यहाँ जाना बस तो बहुत आसान है इसमें जो IC1 IC2, IC3 तिन लाइने बन जाती है और यहाँ पे आप 0, यहाँ X good ले लोगे यहाँ पे Y good ले लोगे This is so simple, don't worry बहुत आसान है, मैं आपके साथ हूँ क्या आप अपना साथ दे रहे हैं आप Net, ZR, या किसी भी competitive exam में लगे हैं, civil में तो बस अपने concept को clear करिए दिगबिजय एकनामिका के साथ रगे रहे हैं दिगबिजय एकनामिका के टेलिग्राम चैनल को जरूर जरूर आप लोग जोईन करिए दिगबिजय एकनामिका जाके सर्च करना है आपको और जोईन कर लेना है Thank you so much for watching दिगबिजय एकनामिका, God bless you dear friend आओ कुछ अच्छा करें, आओ कुछ बड़ा करें कुछ कर के दिखाओ कुछ बन के दिखाओ नमस्कार दोस्तों मैं दिगबिजय सिंग आप सब का बहुत स्वागत करता हूँ दिगबिजय एकनामिका में कैसे हैं आप लोग competition हो, oligopoly हो, monopoly हो सब पे बहुत ही आराम से बहुत ही concentration से बात करेंगे ताकि ये सारा market structure आपको बहुत अच्छे से समझ में आए और कभी किसी तरह का कोई conceptual problem आपको नहीं हो तो देवी और सजनों बहुत ध्यान से पुरे वीडियो के बिल्कुल लाश्टक देखिएगा और बहुत हद तक अपना खुद का notes बनाने का परियास करिएगा क्योंकि अंत में अपना ही notes काम आता है किसी दूसरे के notes से कभी किसी का भला हुआ नहीं है तो दोस्तों यहां पर सुरू करते है market सबसे पहला प्रस्थ है कि what is market बाजार होता क्या है मुझे कई बार मेरे student आते हैं और वो काते हैं कि सर चलिए चला जाए इस बाजार तो बाजार का मतलब एक specific place से वो लो लगाते हैं और एक lemon भी कई बार बाजार को एक specific place से जोड़के देखता है कि एक बाजार का बहुती कस्टित होता है एक जगा होता है जहां पे buyers और sellers इकठा होते हैं और चीजों का जो है sale and purchase होता है इसी को बाजार करते हैं नार्मली इसको बाजार करते हैं जब आप economics के point of view से बाजार को देखोगे बेटा तो बाजार एक बहुती wide sense में यूज होने वाला एक term है यह बहुती एक ब्यापक है यह इसका जो definition है बहुती ब्यापक है यहां पे बाजार का मतलब सिर्फ एक बाजार की बहुतीक उपस्तिती ही बाजार नहीं है बलकि कोई ज़रूरी नहीं है कि बाजार बहुतीक रूप से कहीं उपस्तित हो यहां पे यह भी हो सकता है कि buyers और seller के बीच किसी तरह का कहीं भी interaction हो अगर किसी भी तरह के buyer और seller के बीच interaction हो रही है से आप Aminabad में जाते हो तो ये बजार है बड़ कोई ज़रूरी रहे हैं जी है कि सिर्फ मही बजार है बजार इसके अत्रिक्त नेयरे जांपल है मार्केट के जहां पर सेलर और बाइर Ärister करते हैं और बारगेरिंदंग भी करते हैं और आप देखोगे कि प्राइज जो है एक लेवल पर स्टेवल होने का प्रवित पाई जाती है एक जगा कीमत निधारित होती है तो देखो दोस्तों यहां पर जब सबसे बड़ी बात है जो आपके इंट्रिव्यू में भी पूछा जाता है कि मार्केट में सिर्फ यही ज़रूरी नहीं है कि वह फिजिकली एकजिस्ट कि ज़रूरी जहरूरी नहीं है क्योंकि हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है तो पहली मिस्था है इसकी फिजिकली एक्जिस्ट awareness जो की अनिवार हो सकता नहीं है यह हो भी सकता है नहीं लेकिन जो सबसे important है interaction between buyer and seller कि क्या जो buyer और seller के बीचे उसमें interaction हो रहा है गरे नहीं अंतर किरिया हो रहा है गरी एक दूसरे पर वो interact कर पा रहे हैं अगर वो interaction करते हैं तो बाजार है इस तरह आप समझ सकते हो कि बाजार की जो अधारा है अत्सास्त में वो थोड़ा सा व्यापक है broader है जो normally हम लोग बात करते हैं जहां पे buyer और seller interact करें और एक price equilibrium इस्थापित हो जहां पे एक price determine करने की परवित हो और कीमते समान होने की परवित हो जहां भी आप देखो के buyer seller होंगे वो कीमत एक जगा पे आके इस तरह होने की परवित होती है उसी को बाजार करते हैं तो जहां तक मैं समझ पा रहा हूँ अब आप समझ सकते हैं कि बाजार जो बाजार का बरविकरण किया गया वो कई तरीके से किया गया कि local market है, national market है, international market है इसके भी अधार पर आप कर सकते हो time के carding भी कर सकते हो कि time क्या है very side period है, side period है, long period है, very long period है जैसे Marcel नहीं कहा कि आप time के carding भी market का बटवारा कर सकते हो लेकिन जो सबसे important classification बेटा market का होता है वो हम competition के अधार पे करते हैं और उसी को economics में बहुत ज़्यादा हम study करते हैं और प्रस्थ भी आप देखोगे सबसे ज़्यादा इसी पे आते हैं कि competition के अधार पे हम बाजार का बरगी करन कैसे करेंगे यहाँ पे दो सबसे important चीजे हैं एक तो है perfect competition पूर्ण रोजगार एक तरफ और दूसरे छोर पे इसका खड़ा है monopoly एक आधिकार दो ध्याद से समझेगा यह जो market है उसके दो extreme situation एक को हम perfect competition कहेंगे और दूसरे extreme situation को हम monopoly कहेंगे इसके बीच में एक बाजार है जिसके लिए हम सब यूज़ कर रहे हैं दोस्तों imperfect competition अपूर्ण पलत्योगता तो देखो सबसे पहले हम extreme को समझ लें और मैं यह extreme इने क्यों कह रहा है इसको समझ लें फिर जो आपके बेहवारिक जीवन के पास बाजार संरचने उसको समझ लें यह एक बाजार का introduction है आपके लिए ताकि आने वाले lecture को आप बहुत ही आसानी से समझ सको बहुत ही आपके लिए ग्राय हो जाए इसलिए इस lecture को मैं आपके सामने लेकर आया हूँ तो सबसे पहले मैंने कहा कि बाजार जो है जहां पे करेता और बिक्रता एक दूसरे से इंटरेयक करते हैं और किम्तों में एक जो है इस्थिता की परिवित पाई जाती है और एक जगा पे किम्तों में समान करण Equalization की परिवित पाई जाती है उसमें 2 extreme situation की सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे पहले हम बात करेंगे perfect completion की पूर्ण प्रतियोगता की देखिए सब्द से ज़रा ध्यान से सुनिएगा नाम है इसका पूर्ण प्रतियोगता और perfect का मतलब होता है बहुत ज़्यादा पूर्ण इसका मतलब यहां पलतियस पलता बहुत ज़्यादा होगी according to this name इससे यह पता लग रहा है लेकिन अभी अंध में जाके आपको समझ में आ जाएगा कि पूर्ण पलतियोगता एक ऐसी market structure है जिसमें किसी तरह की पलतियोगता नहीं होती क्योंकि आज तक आप यही जानते होंगे कि perfect competition वो competition है जहां बहुत जवरजस्त प्रतियोगता होती है बहुत भयंकर प्रतियोगता होती है perfect competition होता है लेकिन देवी और सजनु perfect competition में कोई competition नहीं होता है तो आईए हम बात करें, सबसे जो है basic इसकी characteristics होती है, large number सा buyer and seller, perfect competition एक ऐसी बजार समर्चता होती है, जहाँ पे जो seller है, बेचने वाला उत्पादक है, और जो खरीदने वाला buyer है, दोनों की संख्या बहुत ही ज़ादा होती है, large number की होती है, बहुत ही ज़ादा, अब देखो, buyers और seller अगर बहुत ज़ादा है, तो कोई भी जो seller है, उसकी supply market की बहुत छोटी भाग होगी, इसी तरह किसी एक जो purchase करने वाला है, कृता है, उसका demand बहुत साथ होगा, तो यह दोनों लोग market price को किसी तरह से प्रभावित नहीं कर पाएंगे, इसका मतलब यह होता है, कि perfect competition म जो कीमत है, वो एकदम से इस्थीर होगी, इसमें किसी तरह का परिवत नहीं होगा, अगर कीमत इस्थीर है दोस्तों, तो आपको मैं perfect competition में सिखाऊंगा, कि अगर कीमत इस्थीर है, तो यहाँ पे AR, average revenue और marginal revenue भी इस्थीर होगे, और इसी के बरावर होगे, और आपको मैं बता चुका हूँ, बताऊंगा आगे वी वीडियो में, कि जो average revenue है, वही demand curve है, इसका मतलब जो यहाँ पे जो demand curve है, producer का, वो perfectly elastic है, पूर लोचदार है, और एक दिये हुए कीमत पे वो सब चीज़, यहाँ पे जितना चाहँ चीज़ों को sell कर सकता है, average revenue यही है, marginal revenue यही है, demand कर भी होता है, और यह जो है, आप देखोगे, xx के parallel है, मतलब पूरता लुचदार है, perfect elastic है, पहली business अब समझ गये कि क्रेता हो भी क्रेता की बहुत जाला संख्या, अब यह कीमत दिया हुए, तो कीमत ना उपर जाएगा, ना नीचे जाएगा, क्योंकि इतना power ना तो क्र देता में कि इसके कीमतों को प्रभावित कर सके, पहली business अब, और यह जो question की, जो इसमें, जो है, मांग वक्र है, उत्पादक का, वो पूरी तरीके से, जो है, perfectly elastic होगी, यह कई बार आपके exam में पूछा जा चुका है, दूसरी चीज, जो यह product produce करते हैं, देवियोर से, जन दूसरा सब बोला हूँ, जो आपके completion में कई बार पूछा गया है, कि यह perfectly substitute होगी, पूढ अस्थानापन होगी, तो क्या हुआ, पूढ अस्थानापन, पूढ अस्थानापन, पूढ अस्थानापन, perfectly substitute होगी, product homogeneous होगा, मतलब एक समान होगा, उसमें किसी तरह के अंतर नही मतलब एक ऐसे बाजार सनचना कि आप परिकल्पना गरिए, मैंने कहा, extreme situation है, जिसमें जो भी product produce हो रहा है, उसमें किसी भी तरह का अंतर नहीं है, ना तो price का अंतर है, ना quality का अंतर है, ना quantity का अंतर है, एक ही तरह के इसी को बोलते हैं, समरूप उत्पाद, homogeneous product, और वह एक दूसरे से perfect substitute हो, तो जड़ाद दोस्तों सोचो, जब perfect substitute हो, तो market price कैसे deviate करेगी, कैसे कोई जो बिक्रेता है, वो ज्यादा पैसे charge कर पाएगा, ये भी नहीं, तो दूसरी तिसरी characteristics आप समझे, इसके अत्रिकती यह होता है, कि free entry or free exit होती है, जो फर्में है, जब चाहें बाजार सरचना है, इसको आप perfect condition करते हो, लेकिन अगर इसके exemption को आपने देखा, और इसके characteristics को आपने सुना, तो आप जड़ा बता हो, कि जो seller से, जो संख्या में बहुत ज़्यादा है, वो एक ऐसे product को बना रहे है, जो की perfectly substitute हो, ना उसके रंग में अलग है, ना रूप में ना cost में, ना quality में, ना quantity में, तो इसका मतलब है, कि जो consumer का preference है, वो एक ही बराबर सभी फर्मों के उपर है, कोई ज़्यादा और कोई कम नहीं, ये भी नहीं कि कोई market में कोई swap attractive, ऐसा कुछ नहीं है, सभी एक समान है, तो ज़्या बताओ, इसमें कौन सी competition हो जाएगी, it means to say there is no competition, is perfect competition, जहाँ पे किसी भी तरह का competition नहीं हो, जहाँ पे competition का पूरता अफसेंसी हो, उसी को हम perfect competition करते हैं, उतपाद समरूप है, कीमते दिवी है, बाहर से लवस बहुत बड़े पैमाने पे हैं, फर में जब चाहें तब आएं, जब चाहें तब जाएं, सब को पोड ग्य इसलिए मैं कहता हूँ कि perfect competition वो है, जहाँ कोई competition नहीं है, और ये एक कालपनिक situation है, आप इसके example को खोज नहीं पाओगे अपने बेवारी जीवन में, कि आप एक ऐसे बाजार में जा रहे हो, जिसमें जो product है, वो एकदम से homogenous हैं, और एकदम से perfectly substitute हैं, किसी तरह का अंतर न बिलता है, ओनियन कुछ जो है, 30 रुपय की जीवी है, 25 रुपय की जीवी है, क्योंकि वहाँ भी quality का differentiation है, तो इतने आसानी से आप भ्यावारी जीवन में perfect competition को नहीं पाओगे, जहाँ पे सिर्फ जो है, homogenous product बन रहे हो, और इसमें किसी तरह का differentiation आपना कर पाएं, दूसरा बाजार सरचना है, जो XT में बेटा, वो monopoly है, monopoly का मतलब है, कि जो बेचने वाला है, वो akela हो, akela विकरेता, monopoly, उसी की जो है, एक अधिकार चला है, एक ही विकरेता हो, मतलब एक product हो, उसका जो है, एक ही विकरेता हो, और जो भी product ये बना रहे है, उसका कोई close substitute नहीं हो, monopoly ए इसका मतलब, यहाँ पे एक ही firm है, और वही उद्दोग है, इसका मतलब, firm और उद्दोग में कोई फरक नहीं है, जो industry demand कर्व होगी, वही firm की demand कर्व होगी, एकला seller होगा, और जो भी product वो produce करेगा, उसका जो है, कोई सफिटूट नहीं होगा, कोई उसकी close substitute नहीं होगे, त दूसरा एक है, कि एक ही seller है, बाकी कोई seller नहीं, जैसे माल लो परिकल्पना करो, यह भी hypothetical है, बेवारी जिवन में आपको पाया नहीं जाएगा, कि माल लो एक सिर्फ BSNL है, और वो सिर्फ communication की एक company है, और वही चीजों को sell कर रहे हैं, उसके कोई भी substitute नहीं है, that is the monopoly, बोलते हैं, monopoly, दूसरे एक हम बोलते है, pure monopoly, जो मैं आपको monopoly में बताऊँगा, pure monopoly वो हो जाएगी, जिसमें जो product होते हैं, उसके कोई भी substitute नहीं हो, यहां पर मैं कहा रहा हूँ, close substitute नहीं, वहां मैं बोलूँगा कोई भी substitute नहीं हो, और ऐसे में जो pure monopoly है, वो सारा का सारा income ज यारप और different exam में, तो थोड़ा सा ध्यान रो, कि यहां जो monopoly है, यहां पर एक आधिकार जो है, यहां पर दो तरक एक आधिकार की बात होगी, एक monopoly की बात होगी, और monopoly के अत्रिक्त आपकी बात होने वाली है, pure monopoly की, यहां पर जो product वो produce करेगा, उसका कोई भी substitute नहीं होगा, और उसकी जो demand curve होगी न, वो rectangular hyperbola होगा, और उसके every point पे जो elasticity of demand होगी, वो unit की बराबर होगी, unitary होगी, तो यह दोनों ही जो market के condition हैं, वो extreme है, बेवारी जीवन में नहीं पाय जाते हैं, आप इसको imaginary situation ही मान सकते हो, market में, जिस देश में market में हम रहते हैं, उसमें यह वाल जो है, स्रीमति जोर रोबिंसन के साथपीस की नाम को आप जोडते हो, मतलब अपूर परत्योगता, यहाँ परत्योगता तो पूर्ण थी, जिसमें कोई परत्योगता है नहीं ता यह है, अपूर परत्योगता, अब imperfect condition में, तीन बाजारसन रचनाओं को पढ़ो गया, एक दूरुषा, पढ़ोगे, oligopoly, alpha-dhikar, और एक पढ़ोगे, monopolistic, एक आधिकारिक परत्योगता, इसको खाते हैं, मतलब, एक आधिकार भी है और पत्योगता भी है, एक आधिकारिक परत्योगता तो आये इसको थोड़ा सा, आपको मैं समझा लो, डूरुपोली के मतलब है जब बेचने वाले सिर्फ दो है जिसमें आप को नोट के मॉडल को पढ़ोगे, चेमबलिन के मॉडल को पढ़ोगे, बर्टरिंड के मॉडल को पढ़ोगे यह जो र appear होती है वो एक दूसरे से स्थंतर की decision लेती है चुकि दो ही फर्मे हैं जो प्रोडूस कर रहे हैं तो उसके उपर पड़ेगा जरूरी इसका असर तो डूपोली में जो सेलर है उत्पादक है उसमें वो दो है दो आधिकार इसलिए इसको बोलते हैं दो काधिकार दो आधिकार मोनोपोली में एक था यहां दो आधिकार हैं यहां दो फर्मे होंगी दो प्रोडूस करेंगी देखिए एक दूसरी मार्केट से रिचन है जिस पर प्रस्थ बहुत ही ज़्यादा पूशा जाता है और मैं देखता हूँ इंट्रिव्यू में भी लोग बहुत ज़्यादा प्र होते हैं यहां पर भी free entry of free exit पाई जाती है वोक्रण तक सबसे important चीज है यहां पर एक ही चीज है जो पर्फेक्ट कंट्रीशन से इसको अलग बना देती देखो कई बार एक प्रस्ण पूछा गया, industry and product group, ध्यान से सुनिएगा, एक मैं कर रहा है उद्ध्योग, उद्ध्योग क्या होता है, ऐसे फर्मों का समू, जो एक ही तरह के उत्पात को बनाए, उसको हम कहते हैं, industry, industry क्या है, उद्ध्योग क्या है, अगर मैं आपको सम्झा जा लो, दो चीजें, एक होता है, industry, यह दब मैं आपको बताऊंगा, perfect completion में, industry, इसको बोलते हैं, उद्ध्योग, उद्ध्योग, और एक होता है, product group, उत्पाद समू, उत्पाद समू, देखो, तो जो industry है, उद्ध्योग है, वो ऐसे फर्मों का समू है, ऐसे फर्मों का समू है, ऐसे फर्मों का समू है, जो homogenous product को produce करते हैं, homogenous, मतलब ऐसे फर्म, बहुत से फर्में हैं, जो मिलेंगी, और homogenous product बनाएंगी, समरूप, उत्पाद बनाएंगी, समरूप, अगर इनके combination को आप देखोगे, तो उद्ध्योग कहेंगे, जैसे आप करत जो की चेंबर लीन सामने दिया था, जो की चेंबर लीन सामने दिया था, चेंबर लीन ने product ग्रूप का concept दिया था, और यह जो concept यूज होता है, product group का, वो होता है monopolistic competition में, monopolistic competition में, मतलम एकदिकारिक परतियोगिता में, एकदिकारिक परतियोगिता में, इसमें जो फर्मे होती है, वो ऐसे product को बनाती है, جो closed altitude हो, मतलम यहाँ पर समरूप नहीं है, closed altitude, नजदी की अस्थाना परना है, like example, साबुन है, तो साबुन में आपके पास लक्स भी है, सिंथाल भी है, और इसमें मुती भी है, पियर्स भी है, और जो कई तरह कि आपके पास सोप है, लाई बवाए भी है, तो आप चाहें, तो पियर्स से आप नहालो, आप चाहे तो लाइब वाई से, लेकिन देखो बेटा, यहाँ पे डिफ्रेंसियेट है प्रोडक्ट, और आपके डॉप की कीमत अगर आप देखोगे, तो वो 50 रुपे है, पियर्स की कीमत आप देखोगे, तो 60 रुपे आपको मिल जाएगी, ले स्वधिसी के नाम पर बाबा ताहलका मझाय पड़े, उनसे सांदार बिजनेसमें दुनिया में कोई होगा नहीं, है कि नहीं, स्वधिसी समान देखे, बेच के, और पुरा, मैं आईस का इंट्रव्यू देने गया था, मुझसे काफी सवाल बाबाराम जे उस पे पूछे ग था, UPSC का इंट्रव्यू मेरा, तो प्रोडेक्ट ग्रूप में जो पास समू है, उसमें ऐसे फर्म हैं, जो कि क्लोस सब्सिटूट को बनाते हैं, मतलब फर्में तो हैं, लेकिन वो लाइब वाय बना रहा है, हमाम बना रहा है, एरेक सोना बना रहा है, तो प्रोड़क्ट लेकिन प्रोड़क्ट अगर क्लोस सब्सिटूट हैं, तो दे काल्ड, मोनोपलिस्टिक कमप्टी समू हैं, और इसमें जो फर्मे होंगी, और वो जो बनाएंगे गलोमेरिसन, तो उसको इंडस्ट्री आप नहीं बोलोगे, उसको आप बोलोगे प्रोड़क्ट ग्रूप, तो पुछा जाता है, product group का concept, उत्पाद समू, इंडी में क्या बोलेंगे, बेटा, उत्पाद समू क्या अधान्या किस ने दिया था, तो उत्पाद समू क्या अधान्या आपको दिया गया था, Chamberlain मोह दे के दवारा Chamberlain ने product group एक आधिकारी competition में दिया है और वो बताते हैं कि जो close substitute product है जो differentiated है एक दूसरे से पट हैं तो close substitute वहला Lux है और Detal हैं हैं तो close substitute नहा लेंगे किसी से लेकिन Detal का अपने brand को उपर monopoly है और Lux का अपने brand को उपर monopoly है तो दोस्तों यह होते हैं product दूपास समूँ तो यह जो बनाते हैं फर्मों के समूँ उनको तो आपको समय में आ गया दो concept एक उद्दोग एक product group का तो उद्दोग का concept आप देखोगे perfect competition में होगा और इसका यूज़ आप समझ जाओगे किसमे होगा monopolistic में तो दोस्तों आप समझ गया होंगे यह वाला चार्ट हमारा कि duopoly क्या है monopolistic, monopolistic में सिर्फ एक ही बड़ा अंतर है यहां perfect competition से कि यहां product जो है समरूप नहीं है, homogeneous नहीं है, बलकि differentiated है और एक दूसरे के close substitute है, आगे यह oligopoly है oligopoly एक ऐसी बजार सरचना है जो हमारे बहवारी जियोन के सबसे करीब है जब फर्मो की संख्या जब फर्मो की संख्या 10-12 हो, जो सेल कर रही हो, और वो एक दूसरे को उपर interdependence हो, तो इसको बड़ा oligopoly हम करते है, oligopoly में क्या होती है एक ऐसी बजार सरचना होती है कि जो, जो की बहुत ही आपके, और हमारे बहवारी जियोन के करीब है, कोई भी product है जिसके फर्मो की संख्या बहुत जादा नहीं है 8-10 है, कुछ है इसलिए इसको बोलते है, competition है मांग फ्यो पुछ में प्रदियोगता, like example, अगर आप से मैं सवाल पूछ लूँ कि आटो mobile industry है आटो mobile industry में आप सो फर्मो के नाम नहीं बतापाऊगे आप टाटा के नाम बताऊगे, टोटा के नाम बताऊगे महिंदरा के नाम बताऊगे, हुंड़ा के नाम बताऊगे और क्या नाम निसान का नाम तो 10 जाते-जाते ठग जाओगे फिर इसी तरह में बोला, communication में mobile के बताऊगे तो तुम ऐसे ही बताऊगे कि वहाँ पे Nokia बता लोगे, Samsung बना लोगे Vipo बता लोगे, OPPO बता लोगे iPhone, तो 10 जाते-जाते हालत घराग हो जाएगी, तो actual में आप ऐसे ही toothpaste ले लो, brush ले लो AC ले लो, पंका, सब कुछ वे ऐसे देखोगे फर्मो की संख्याट 10 के बीच होगे, और competition नी नी के होगा, तो इसको बोलेंगे competition ने मांग क्यों, और यह सबसे बेहवारी को आप डिटर्माइन नहीं कहेंगे, इनके डिमांड कर में जो है, इन डिटर्मिटनेस की स्थिती पाई जाती, और निर्धारता की स्थिती रहेगे, अब जारा सोचो, आपके decision का दूसरे गूपर तुरंद immediate effect होगा, तो how can you decide your demand कर, वो तो change होगा, price वो change करेगा, आपके consumer चले जाएंगे, तो then आप देखोगे कि जो oligopoly है न, उसमें जो demand कर है, वो monopoly और perfect competition के तरीके से आप stable type का नहीं खीच पाऊगे, वहाँ पे indetermine हो जाएगा, मतलब वहाँ निर्धारण नहीं कर पाऊगे, तो बड़ी सांदार जी जाएगे, तो आप समझ पा रहे हों न, यह है हमारा monopolistic competition, तो बेटा, यह जो है बजार सरचना है, इसके अतरिक्त कुछ और भी चीज़े हैं, थोड़ी सी जो आपको जानना चाहिए, देखिए, अब तक क्रेटा कई हो सकते हैं, बट क्रेटा एक ही हो, सिर्फ एक क्रेटा हो, ऐसे बजार को, जिसमें सिंगल बायर हो, उसको हम बोलते हैं मुनुप सुनी, इसके एक्जामपल देना बहुत मुस्किल है, जैसे मेरे छोटे इधर भतीजे बैठे हैं, इनसे मैंने पूछा बहुत क्रेटेज हैं पढ़ने में, बताओ भाई कुछ एक्जामपल खोज के, तो बोले कि Microsoft हो सकता है, Google हो सकता है, नेट पर भी इन्होंने सर्च मारा था, और यह जो चीजे हैं, वो सिंगल, ओके न, यहां पर सिर्फ जो है, मुनुप सुनी, एक ही बेचने वाला है, Walmart का इन्हो अगर आपके पास, अरजुन टैंक, अगर कोई बना रहा है, या फिर आपने वो फोर्स खरीदा, या फिर आपने रॉफिल खरीदा, तो गोवर्मेंट ने खरीदा, एकेले जो है, वो खरीदार है, तो फिर भी इसके एक्जामपल बहुत कटनाई से आपको मिलेंगे, अब बेटा बोलोगे मोनोप सोनी, तो आपके एक्जाम में बेटा पूछा जा सकता है मोनोप सोनी क्या होती, इसको बोलते हैं क्या हो, सिंगल, इसको होते हैं सिंगल ये जो होता है, सिंगल जो है बायर होता है, एक होता बाइलेटरल मोनोप बोली है, जिसमें क्रेता भी एक हो विक्रेता भी होगो, उसको बोलते हैं bilateral, दोनों की अधिकार है, हम बेचेंगे तुम खरीदोगे, तुम बेचेंगे, हम खरीदेंगे मतलब एक तुम, एक हम, तुमारा एक अधिकार, एक हमारा अधिकार ये पती-पत्नी टाइप के हो गया है मामला है गिनी, तो ये दोड़ा सा जो है, कॉंसेप्ट हैं जो बाजार सरचनाओं के हैं, और ये कमप्टिशन के अधार पे बेटा बांट लिए गया है, और इसी से question बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो ये जो पहली मेरी class थी, that is the simple introductory class थी, जिसमें हमने आपको बाजार से परचीत कराया, और जो बाजार के structure आपको पढ़ना है, उससे परचीत कराया, लेकिन ये इसमें काफी जानने वाली चीज़े हैं, और आपके परिक्षा में तो सारा question इसी lecture से ही आ जाएगा, इतना करेंगे perfect competition के भी से में, perfect competition जब करा लेंगे हम, तो फिर आएंगे monopoly के उपर, monopoly के बाद monopolistic और फिर oligopoly, तो ये जो बजार सारचना है, आपको मैं पढ़ाऊंगा, सिखाऊंगा, और आप इसमें master बन जाओगे, तो बस एक ही सर्थ है, हमारी primary condition यही है, कि बस आप इतना करो कि जो कुछ हम लिखते हैं, जो कुछ हम पढ़ाते हैं, उसका self notes बेटा जरूर बनाओ, क्योंकि मैं, मेरा पूरा का पूरा experience है बेटा, जब मैं यो PSC के preparation करता था, और Delhi में, हर, हर coaching के notes time level होते थे, आप 4000 रुपिया खर्च करो, सारे notes आपको मिल जाएंगे, लेकिन वो सारे notes आल मीरा को उपर फेके रह गए, काम नहीं आया, अंत में IES और PCS में काम वही आया, जो बेटा खुद का लिखा हुआ था, जो है, मेरा ये सुरू से concept रहा है, कि जब मुझे पढ़ने में मन नहीं लगता था, तो मैं लिखता था, लिखते रही है, जब लिखिएगा, concept clear होगा, आपके concentration power बढ़ेगी, और even जो diagram आप कभी नहीं बना पाते हो न, उसको बनाना शुरू करोगे, market में तो सबसे ज़्यादा important, आप देखो कि diagram ही होगा, तो बेटा, हर chapter में जो भी diagram होगा, खुद बनाने का परयास करिएगा, अब ये ज़रूरी नहीं है, कि sir आप notes दे दो, वो ही diagram देखेगा, आपको कुछ नहीं समझ में आएगा, फिर आप पर्फेट कमटीजन में भी आप फर्म, जो है, सार्टरन, लांगरन में कैसे, एकिलिविरियम को इस्टबली, वो भी नहीं कर पाऊगे, तो बेटा, हम आपसे फिर से request करते हैं, कि जो अपने आपके उपर पूरा विश्वास बनाए रखिए, दूसरे के उपर निर्फरता को कम करिए, आप खुद ही बहुत परियाप्त हैं, आप बहुत अच्छा कर सकते हैं, थैंक यू सू मच फार वाचिंग दिगविजय एकनोमिका, गौड ब्लेस यू रियर्ट, नमस्का दोस्तों, मैं दिगविजय सिंग, आप सब का बहुत स्वागत करता हूँ, दिगविजय एकनोमिका में, कैसे हैं आप और कैसे चल लएए, आपके जीत की तैयारी, दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ, रिजलाइन्स की और आईसो क्लाइन्स की, बहुत ऐसे बच्चे हैं, जो कि मुझे मैसेज कर रहे हैं, कि सर इसको क्लियर करिए, नेट के एक्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, डिफरेंट क अब तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं, तो दिख भी जाए एकोनामिका को सब्सक्राइब करिए, ताकि एकोनामिक रिलेटेड सबसे अथेंटिक वीडियो और मैटेरियल आपको मिल सके, एकोनामिक्स का मतलब दिख भी जाए एकोनामिका, तो दोस्तों, आएए शुरू कर या फिर समुत्पाद वक्रों को जब आपने पढ़ा तो आपने देखा कि ये जो समुत्पाद वक्र होते हैं आईसो क्वाइंट्स होते हैं basically ये दिखाते हैं labor और capital के उन combination को जिस पे equal quantity प्राप्थ हो like example इसके उपर A point ले लो आप B point ले लो आप C point ले लो प्रोटेंड बात ये है कि in different combination पे जो production प्राप्थ होगा वो हमेशा जो है IPC पे माल लो अगर 100 है तो यहाँ पर भी 100 का production output आपको मिलेगा यहाँ पर भी 100 का output मिलेगा यहाँ पर भी 100 का output मिलेगा यहाँ पर it means to say every point represent equal amount of production equal amount of quantity तो labor and capital की ये ऐसे combinations है दोस्तों जहाँ पे एक ही बराबर के उत्पादन प्राप्थ होते है मैंने आपको ये भी बताया है कि basically जब इसका मैं slope निकाल लूँ किसी points के उपर ISO points के किसी भी point के उपर आप slope निकालोगे तो ये दिखाता है marginal rate of technical substitution को MRTSLK और ये दिखाता है marginal product of labor divided by marginal product of capital मतलब ये सीमानत उत्पादक्ताओं के ratio को दिखाता है और ये भी आप जानते हो कि जब आप ISO points के उपर से नीचे के तरफ जाओगे तो ये जो slope है जिसको मैं marginal rate of technical substitution का रहा हूँ ये continuous decline करेगा तो यहां तक का concept आपको बिल्कुल clear है कि जो marginal rate of technical substitution होगा ये जो है decline करता जाएगा आप अगर नीचे के बिंदू पर जाओगे तो घरता हुआ जाएगा इसका मतलब ये है कि जब मैं किसी भी ISO points से उपर से नीचे के तरफ जा रहा हूँ तो मैं labor को बढ़ा रहा हूँ और capital को कम कर रहा हूँ इसका मतलब आप देख रहे हो कि labor और capital के बीच एक exchange चल ला है बिन में चल ला है एक additional unit में labor बढ़ा रहा हूँ और उस additional unit labor के एवज में कुछ capital को छोड़ रहा हूँ sacrifice कर रहा हूँ लेकिन इसलिए क्योंकि उत्पादन हमको same रखना है पूरे ISO quants के उपर और इसमें एक important assumptions आप ये समझेए ये है कि marginal productivity of capital and marginal productivity of labor will always positive ध्यान से समझेगा ये किताबों में अकसर नहीं मिलता है कि जब मैं ISO quants की बात करता हूँ तो ISO quants में जब मैं downwards ISO quants यहां खीजता हूँ तो ये चीज यहां मानेता है कि जो marginal product of labor है और जो marginal product of capital है ये हमेशा ही positive होगा ये किसी भी कीमत पे negative या zero नहीं हो सकता है अगर मैं यहां से एक-एक unit में labor बढ़ाऊंगा तो इसका मतलब उत्पादन में जो marginal contribution है positive होगा और यहां से गर capital decline होगा तो इसका marginal product है वो decline करता चला जाएगा यहां तक बात आपको clear समझ में आगे अब actually ridge lines क्या है ridge lines आप किसी भी ISO quants के उपर दो ridge points आप खीश सकते हो और different ISO quants को लेके ridge lines की सकते हो तो सबसे पहले हम एक ISO quants के उपर दो ridge points को देखेंगे और फिर मैं बताऊँगा कि actually ridge lines या ridge points दिखाते क्या है तो सबसे पहले आईए हम ridge points को finds out करते हैं किसी एक जो है ISO quants के उपर यहां पे देखिए मैंने एक ISO quants draw कर लिया है एक मैंने ISO quants यहां पे draw कर लिया है यह है ISO quants और यहां पे labor है और यहां पे capital है और यह labor और capital के ऐसे combination को दिखा रहा है जिसके उपर 500 unit का production होगा इसका मतलब मैं किसी भी point पे इस पे आ जाओ दोस्तों तो यहां पे जो production होने वाला है वो 500 का production होने वाला है अगर आप ध्यान से समझो जो दिखाएगा marginal rate of technical substitution L and K को जो बरावर होगा marginal product of labor divided by marginal product of capital को अब जिरह देखो कि इस point पे मैंने L जो है 5 unit लगाई है और K जो है एक unit लगाई है बहुत ध्यान से सुनिएगा यह point पे आप देख रहे हो मैंने labor लगाई है 5 unit और capital लगाई है 1 unit और यहाँ पे जो production हो रहा है 500 unit का production हो रहा है अगर दोस्तों आप यह सोचिए कि मैं सोचता हूँ कि यह जो capital 1 unit पे constant रहे लेकिन labor मैं 5 unit से बढ़ा के अगर मैं यहाँ पे 6 unit कर दूँ या फिर 7 unit कर दूँ तो आप यह देखो कि अगर मैं यहाँ से labor बढ़ाता हूँ तो किसी भी तरह का प्रभा output के उपर नहीं पढ़ा है क्योंकि अगर आप देख रहे हो यहाँ पे मैं labor बढ़ा रहा हूँ तो capital घटा नहीं रहा हूँ actually यहाँ capital भी बढ़ा है तो labor बढ़ा रहा हूँ और capital में किसी तरह की कमी नहीं हो रही है इसका मतलब यह हुआ कि a point एक ऐसा point है जहाँ marginal productivity of labor 0 है और इसके अगर मैं बियांड जाऊँ तो marginal productivity of labor है वो less than 1 हो जाएगा इसका मतलब यह negative हो जाएगा इसका मतलब यह एक ऐसा point है जहाँ पे marginal productivity of labor क्या है 0 है अगर marginal productivity आप देखे यही प्रसंद यार आप में बहुत पूछा जाता है तो यहाँ पे marginal rate of technical substitution अगर आप LK निकालोगे तो चुकि marginal productivity यहाँ 0 है और marginal productivity capital positive है तो इसका मतलब जो marginal rate of technical substitution होगा MRTS LK यह 0 हो जाएगा इसका मतलब यह point ऐसा है जा marginal productivity of labor 0 है और marginal rate of technical substitution भी 0 है इसी को मैं lower reach point कहूँगा ध्यान से समझे इसी point को देवी और सजनो मैं बोलूँगा lower reach point इसी तरह का एक और भी point आप इस reach लेखा के उपर भी प्राप्ट कर सकते हो अगर मैं एक यहाँ से tangent खीच लूँग तो यह tangent क्या दिखाता है कि यहाँ पर जो मैंने labor लगाया है मालो की वो 3 unit लगाया है और capital मैं 5 unit लगाया हूँ और यहाँ पर भी production मालो यह point B है और यहाँ पर भी 500 का production हो रहा है अगर मैं दोस्तों इस capital को यहाँ से बढ़ाऊं और यहाँ से बढ़ाऊं मतलब यह 6 unit करूं 7 unit करूं तो आप देखो कि यहाँ पर जो point मुझे मिलेगा मालो की यह K है और R है यहाँ पर भी production सेम होगा 500 unit का 500 unit का लेकिन इस labor को इस capital को यहाँ बढ़ाने से फायदा कुछ नहीं हुआ क्योंकि यहाँ से देखो यहाँ में labor भी बढ़ा इसका मतलब इस point के beyond अगर तुम जाते हो न तो यहाँ पे कोई फायदा नहीं होगा production में अगर आप capital बढ़ाओगे इसका मतलब जो B point है यहाँ marginal productivity of capital 0 है और यहाँ के बाद अगर आप जाओगे तो K बिंदू और R बिंदू पे जो marginal productivity of capital है वो less than 0 है मतलब वो negative है इसका मतलब यह है दोस्त कि A और P ऐसे technical point है जहाँ किसी producer को production करना चाहिए और labor और capital को इसी area के बीच में substitute करना चाहिए तब ही उसको benefit होगा अगर आप उपर देखो दो reach point मुझे मिल गए reach point उपर वाला B है reach point नीचे वाला A है इसका मतलब दो आपको ऐसे point यहां मिल ला है reach point A और B जहाँ उसके अंदर ही आपको production करना चाहिए वही पे जो factor है वो substitute करना चाहिए ताकि आपको benefit मिले तो यहाँ पे दो हमको points मिल गए पॉइंट A और point B और यह दोनों जो है B point है upper range line A point है lower B point पे marginal productivity of K 0 होगा A point पे marginal productivity of labor 0 होगा अगर यहाँ पे मैं marginal rate आप technical substitution निकालू के L not L के तो MPK divided by MPL यह अगर मैं निकालूं तो तुम देखोगे कि marginal productivity of capital 0 है तो 0 में आप marginal productivity of labor को भाग दोगे तो यह 0 होगा इसका मतलब यहाँ पे marginal rate of technical substitution KL 0 होगा इस point पे marginal rate of technical substitution LK 0 होगा यहाँ पे marginal productivity of labor 0 होगा यहाँ marginal productivity of capital 0 होगा बहुत ध्यान से चीज़ों को समझिएगा दोस्तों थिर से समझ Islands यहाँ पे marginal productivity of labor 0 और marginal rate of technical substitution भी 0 यहाँ पे marginal rate of technical substitution LK भी 0 और उपर वाले point पे marginal productivity of capital 0 और marginal rate of technical substitution KL 0 अगर LK कहोगे तो बेटा वो 0 नहीं होगा फिर वो तो infinite हो जाएगा लेकिन marginal rate of technical substitution KLA 0 हो जाएगा तो दो point हमको मिल गया है B और A कोई भी प्रतियस्थापन LRK का जो होगा वो B और A के बीच होगा इसके beyond करने पे किसी तरह का area ने फाइदा नहीं होगा इसलिए इस दोनों point के बीच में ही substitution होगा तो इसी तरह से आप कई ISO point खीश सकते हो और वहाँ पे आप निकाल सकते हो कि कौन से वो potential point है जिसके बीच में प्रतियस्थापन होगा तो अगर मैं इसी को आगे बढ़ा दूँ तो आप ये देखो मैं ridge lines पे आजाओ ridge point के बार कि मैंने एक ये खीच लिया आपका फिर जो है दूसरा जो है मैंने ये खीच लिया ISO quants फिर तीसरा मैंने ISO quants ये draw कर लिया फिर मैंने चाओ था ISO quants ये draw कर लिया ये सब जो है ISO quants है या ISO product curve है अब ज़रा देखो आप लोग हर जगा पे आपको क्या खीचना है एक tangent खीचना है यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ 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 यह सभी tangent पर दिखा रहा है कि marginal productivity of capital यह 0 है इसी तरह से आप यहाँ पर खीचो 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 लोवर पॉइंट खीचो यह पर तेक बिन पर marginal productivity of labor 0 है अगर अब एक point ऐसा अब अब एक हम एक ऐसा line खीचें कि जो इसके intersection से होके जाता है यह और एक line ऐसे खीचो जो इसके लोकस पॉइंट होके जाता है हो तो आपको यहाँ पर OR1 और OR2 दो रेखाएं मिलेंगी जो लोकस पॉइंट होंगी आपके marginal productivity of capital 0 के और marginal productivity of labor 0 के जो यह आपको रेखाएं दिखाई दे रहे हैं दोस्तों इसको अगर आप कहें तो मैं color change करूँ जिससे की और भी आपको clear हो सके मामला मैं इसको इस color से कर लूँ तो देखो यह जो ridge lines है उपर वाली और यह जो ridge lines है नीचे वाली इसी के बीच में K और L का इसको area of substitution भी कहा जाता है area of substitution मतलब यही इसी area के बीच में labor और capital substitute हो सकते हैं इसके beyond और substitute नहीं होंगे क्योंकि marginal productivity capital 0 है यह आप labor 0 है अपको कोई फायदा नहीं होगा तो यह बेटा OR1 OR2 है इसी के बीच में labor और capital के बीच जो है प्रतियस्थापन होगा और हमेशा जो है beneficiary stage होगा इसके beyond जो है किसी तरह का production नहीं होना चाहिए वो irrational हो जाएगा तो यह जो अब तक का मेना व्याख्यान था मैंने region line पहले प्राप्त की और region lines के locust point से बिंद उपत से जहां marginal rate of technical substitution LK0 है यह marginal rate of technical substitution KL0 है उन सब को मेरा के region line प्राप्त किया है इसी तरह का एक और भी technical concept ह जो आपको problem में डालता है वो होता है आईशो क्लाइंस आईशो क्लाइंस विटा जो है आईशो क्लाइंस यह भी मैं देखता हूं कि net.jr आप और बहुत से परिक्षाओं में बहुत पूछा जाता है आईशो क्लाइंस हिंदी में साहिद इसको सम नतिक रेखाया बोलते हैं जैसे महां लोग यहां पर मैंने खीचा हुआ है different isoquants को यह isoquants 1 है मेरा isoquants 2 है मेरा isoquants 3 है मेरा आप जानते हो को जो product line या scale line होता है आप लोग पढ़े होगे product line product line या फिर scale line यह जो दिखाता है कि एक जो है isoquants से दूसरे isoquants पर movement कैसा होगा यह movement को दिखाता है अगर k और l दोनों ही बदल लाए होते हैं तो यह जो scale line या product line है origin से होके जाता है अगर k और l एक में से constant होगा तो x और y x के vertical हो जाएगा मतलब अगर यह दोनों change होगे तो यह तो origin से होके जाएगा scale line या product line लेकिन अगर एक change होगे तो product line आपका op के जापे kp ऐसे और lp बन जाएगा मतलब अगर एक आपके factor अगर माल लो यहाँ पर आपने capital को constant रिखा तो इस तरह का product line बनेगा और labor को रखा तो अगर दोनों change है तो यह origin से होके जाते हैं तो आपको समझ में आए यह product line है जो isoclines है वो product line ही होते हैं लेकिन वहाँ से वो गुजरते हैं ध्यान product line ही होते हैं लेकिन ऐसे product line होते हैं देवी और सजनों जो उन बिंदों से होके जाते हैं जहां marginal rate of marginal rate of technical substitution technical substitution LK constant होते हैं न की 0 स्थीर होते हैं फिर से सुनिए ऐसे बिंदों से होके जाएंगे MRTS LK स्थीर होंगे constant होंगे न की 0 मतलब अगर आप देखो कि यहां पे जो isoquants कीचे गए हैं और मैंने यहां slope खीचा है मालो TT1 है यहां TT2 है यहां TT3 है तो तीन जो मैंने slope खीचा यह slope बराबर है मतलब अगर अब यहां product line को मैं खीच दूँ जो इन तीनों रेखाओं से होके जाए इस पे इस पे इस पे तो यहां पे MRTS LK इन तीनों बिंदों पे A, B, C पे constant होगा constant और उनको मैं मिला दूँ तो यह जो रेखा मिलेगा that called isoclines. Expansion पत नहीं है भाई, किताबों में गलत लिखा है, किताब के चकर में न पढ़िये, 90% किताबों में लोग वही लिख रहे है कि expansion line है, वही product line है, ऐसा नहीं होता है. थोड़ी, अस्तरी किताबे पढ़ा करिये, थोड़ी, फारो writers को पढ़ोगे तो मज़ा हैगा. यह लोग ऐसे ही लिख दिए, वह इसी को expansion path लिखे जा रहा है, उसी को product line लिख रहा है, उसी को skill line लिख रहा है, नहीं भाई, थोड़ा सा deep study करोगे तो मज़ा हैगा. है ना, तो देखो यह जो अब मैंने खीचा, isoclines, isoclines actually product line है, skill line है, और यह तभी है, वो उन बिंदों से होके खीचा है, जहां पर marginal rate of technical substitution constant है, जब मैं ridge line खीच रहा था, तो वहां marginal rate of technical substitution L के एक जगए 0 था, उपर पर marginal rate of technical substitution KL 0 था, तो दोस्तों आपको समझ में अब आ गया होगा, कि actually मैं ridge lines अलग चीज होती है, और isoclines अलग चीज होती है, इसमें किसी तर आप मेरे टेलिग्राम चैनल दिख भी जाए, एकोनामिका को सब्सक्राइब करिए, वहां पर आईए, जुड़िए मुझसे, मैं यकीन दिलाता हूँ, एकनामिक्स के जितने भी typical concept है, जितने भी problematic concept है, उसको सबसे easy तरीके से आपको मैं बताऊंगा, ये मेरी guarantee है, सबसे authentic material सबसे authentic वीडियो देने का पूरा का पूरा प्रयास करूँगा, आईएस का दो interview दिया, कुछ तो आपको दूँ, जिससे लगे कि कम से कम एक human being होने का, पूरा का पूरा जो उत्तरदाई तो है, भगवान ने मेरे उपर सोपा है, मैं उसे निभा सकूँ, जो ज्यान है, आप तक बान सकूँ, आप लभानवित हो सकें, और आप और आगे generation तक पहुचाएं, कि ये सिलसिला कभी भी रुके नहीं, कभी भी थमे नहीं, thank you so much for watching Digbije Economica, God bless you dear friends, आओ कुछ अच्छा करते हैं, आओ कुछ बड़ा करते हैं, कुछ कर के दिखाओ, कुछ बन के दिखाओ नमस्कार दोस्तों, मैं Digbije Sing, आप सब का बहुत स्वागत करता हूँ, Digbije Economica में, कैसे हैं आप लोग और कैसे चले हैं, आपकी जीत की तेयारी, दोस्तों आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ, मोनोपोली की एकाधिकार की, ये चप्टर important है, exam के point of view से बहुत से question पूछे जाते हैं, और कई चीजे इसमें बारीक हैं, जो सीखने वाली हैं, तो हम उमीद करेंगे कि बहुत concentration से, बहुत ध्यान से वीडियो को बिल्कुर लाक्ष से देखिएगा, जो भी important fact है, उसको नोड़ जरूर कर लिएगा, तो आईए शुरू करते हैं, एक आधिकार monopoly, देखें, सब्ध है monopoly, एक आधिकार, इसका मतलब यह हुआ कि कोई एक product का जो product produce करने वाला उत्पादक है, वो सिर्फ अकेला है, मतलब एक अकेला उत्पादक, monopoly, monopoly जिस product को produce करता है, उसका कोई close substitute नहीं होता है, monopoly एक firm भी है, एक उद्योग भी है, क्योंकि वो सिर्फ अक केला producer है, केला seller है, तो कोई भी अंतर उद्योग में और firm में नहीं हो जाएगा, इसलिए जो monopoly है, वो industry demand का सामना करेगा, क्योंकि monopoly में ना firm और उद्योग दोनों एक ही है, तो यहाँ पे आप देखोगे, कि monopoly जो है, एक ऐसे produce को produce करेगा, ऐसे उत्पाद को बनाएगा, जि कि जो monopoly की cross elasticity of demand क्या होगी, तो दोस्तों जब हमने आपको elasticity बताया था, तो cross elasticity of demand की बात की थी, कि जब बस्तुएं relative हो, मतलब वो substitute हो या फिर complementary हो, तो cross elasticity of demand ये बताती है, कि अगर supplementary या फिर substitute goods के prices में change होता है, तो जो relative goods है, उसके demand में क्या फरक पड़ता है, तो दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल clear समझ लीजिए, कि एक आधिकारी में जो cross elasticity of demand होगी, वो बहुत ही कम होगी, क्योंकि इसका कोई close substitute नहीं है, तो यहाँ पे एक point जो note करने वाला ये है, कि monopoly में जो भी product produce किया जाएगा, monopolist के द्वारा, उसका कोई भी close substitute नहीं होगा, और साथी साथ, जो cross elasticity demand होगी, वो बहुत कम होगी, तो दोस्तों यहाँ पे हम देख रहे हैं, कि monopoly में एक single seller है, एक A-like भी करेता है, और no close substitute, मतलब cross elasticity of demand will be very low, बहुत कम होता है, और एक आधिकारी जो firm है, वो अपने आप में एक कुद्योग है, और एक आधिकारी एक industry demand करवका सामना करता ह इतनी चीज़ें आप समझ गया, अब आपको समझना है कि monopoly में कुछ characteristics हैं, कुछ भी सेस्ता हैं, तो यहाँ पे हम बात करेंगे कि monopoly में important characteristics क्या है, देखें, तीन conditions या तीन सरतें आप कर सकते हो, किसी भी monopoly में होगी, number 1, एक पदात का सिर्फ एक ही उत्पाद की अभिक्रेता होगा, मतलब जो भी product होगा, उसका producer सिर्फ एक होगा, नामी देखो इसका है monopoly, मतलब एक काधिकार, तो एक पदात का सिर्फ एक ही उत्पाद की अभिक्रेता, फर्म द्वारा उत्पादित पदात का कोई भी निकट अस्थानपन, close substitute नहीं होगा, जैसे आप समझ रहें close substitute का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए कि लक्स ने एक सावुन बराया, और दूसरा सावुन हमाम ने बराया, तो हमाम जो है लक्स का close substitute है, यहाँ पर कोई इस तरह का close substitute नहीं होगा, और industry में यहाँ ध्यान दीजिएगा, अन्य फर्मों के प्रवेस पे प्रतिवंद है, इसक चलते हैं, देखें, दो प्रस्ण पुछे गया है, हमने देखा है एक्जाम में, एक पुछा गया pure monopoly के उपर, अगर आप competition में higher level पे चले जाए, तो दो प्रस्ण पुछे जाते हैं, एक pure monopoly क्या है, सुद्धे काधिकार, और दूसरा प्रस्ण पुछा गया है, natural monopoly, practicality के काध सुद्धे काधिकार में, जो product होगा, उसका कोई भी substitute नहीं होगा, ध्यान सुनिए, सुद्धे काधिकार में भी monopoly, जो seller होगा, विक्रेता होगा, जो उत्पादक होगा, वो एक ही होगा, लेकिन यहाँ पे जो product वो produce करेगा, यहाँ पे मैं यह सब्दी यूज नहीं कर रहा वो इस तरीके से होगा, कि सारा consumer का पैसा, सारा जो purchase करने वाले लोग है, उसका पूरा का पूरा पैसा ले ले, ऐसे में आप देखोगे, कि जब उसके product का कोई भी substitute नहीं हो, तो cross elasticity of demand इसकी zero हो जाएगी, तो एक सवाल जो बहुत पूछा जाता है, कि pure monopoly की cross elasticity of demand क्या होगा, अब देखो दो चीजों में अंदर समझ लो, मैंने पहले कहा कि monopoly की cross elasticity of demand बहुत कम होती है, लेकिन अब मैं बता रहा हूँ कि pure monopoly में, जो cross elasticity of demand होती है, वो सुनने होती है, मतलब independent, आपने देखा था न, cross elasticity of demand में, बस तुमें उसके अत्रित कोई है नहीं, substitute करने वाला है नही तो यहाँ पे cross elasticity आप बहुत कम नहीं होगी, बलकि zero हो जाएगी, और जो उसका demand curve है, यह देखिए, वो ऐसा demand curve होगा pure monopoly का, कि वो एक rectangular hyperbola होगा, आयताकार अतिपरवेले होगा, और यह unit elastic होगा, बहुत ध्यान से सुनिए, सवाल कई बार पुछा गया है, देखिए हमने yx पे prices को लिया है, xx पे quantity को लिया है, और जो demand curve यह pure monopoly का खीचा है, उसके every point पे, प्रते एक point पे आप देखोगे, जो price elasticity of demand है, 1 के बराबर है, प्रते एक बिंद पे price elasticity of demand 1 के बराबर है, और यह rectangular hyperbola है, rectangular hyperbola का मतलब होता है, कि अगर किसी भी बिंद को अगर यहाँ से हम मिल आए, और नीचे लेके आए, फिर अगर कोई दूसरा price और quantity कास्टर ले, तो यह सब जगा का जो आप electric area निकालोगे, सबका area एक ही आएगा, आप समझे मैं क्या कह रहा हूँ, अगर एक point मैंने P1 लिया है, और A, P1, E1 और Q, O निकाले, तो इसका जो area होगा, वही area इसका भ इसका मतलब यह होता है, कि जो pure monopoly है, वह इतना ज़्यादा powerful होगा, कि वो परतेक बिंदुपे, उसकी मांगवकर ऐसी है, कि उपभोगता की समझ आए को ले लेगा, और unit elastic होगी उसकी मांगवकर, और यह एक rectangular hyperbola, आयताकार अथपर black होगा, तो देखो, economics में कई बार जिए, rectangular hyperbola में, आपको दुख, मैंने example बता दिया, एक average fixed cast होगा, average fixed cast जब तुम बनाओगे, तो उसमें भी देखोगे कि cast जो है, यह घटा जाएगा, घटा जाएगा, इसके पास तो आएगा, लेकिन यह कभी मिलेगा नहीं, और इसमें भी अगर आप point लोगे, P और Q का गुड़नफल करोगे, तो यह जो area होगा, वही B का area होगा, वही C का area होगा, मतलब P और Q का जो गुड़नफल है, हर जगा जो है area बराबर कर देता है, वो भी rectangular hyperbola का example होता है, आगे आईए, अब यहाँ पे एक और भी सबाल पुछा गया है, प्राक्रितिक के अधिकार के नेचुरल मोनोपोली को पर, देखे नामसी असपष्ट है, कि यहाँ मोनोपोली नेचुरल तरीके से हो गई है, मतलब अगर कोई producer है, और वो बहुत बड़े पैमाने पर product को produce कर रहा है, बहुत बड़े पैमाने पर product को produce करेगा, तो उसको economy of scale मिलेगी, जैसे माल लो, कि हल हल्दी राम भुजिया है, और हल्दी राम भुजिया ने कितनी ज़्यादा डिमांड होई, इतनी ज़्यादा डिमांड होई, कि वो बहुत बड़े पैमाने पर हल्दी राम भुजिया बनाया, तो नो डाउट उसकी जो average कास्ट है, वो decline करने लगेगी, और वो monopoly की situation में आ होते थे, कि उनको एकनामी का फिस्केल, पैमाने की मित्विताय बहुत ज़्यादा मिलती थी, और एकनामी का फिस्केल मिलने कोईस, उनकी average कास्ट घड़ जाती थी, और वो natural तरीके से monopoly हो जाते थे, तो देखो natural monopoly में क्या होता है, जो industry में फर्म है, वही industry वही फर्म है, व निदंतर घड़ते घड़ते, वो खुद ही एक natural तरीके से monopoly की situation में आ जाता है, खुद ही एक natural तरीके से monopoly में आ जाता है, इसी को दोस्तों हम कहते हैं, क्या कहते हैं, प्राकृतिक एकाधिका natural monopoly, तो दो स्वाल मैंने देखा कि competition में बहुत पूछे गये थे, तो हमने आप से चर्चा कर लिया, एक जो है pure monopoly, जिसकी जो demand curve होगी, वो unit elastic होगी, और rectangular hyperbola होगी, और वो भोगता के समगर I को ले लेगी प्रते एक बिंदु पे, इतना ज़्यादा वो powerful होगा, और उस product का कोई भी substitute जो है आपके किनामी में नहीं होगा, close substitute की बात नहीं करना हो, कोई substitute हो जागी, ये चीज़ें आप लोग जरूर नोट कर लीजेगा, ये एक्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, तो मैं समझ सकता हूँ कि आपको दो concept यहाँ पे clear हो गया, एक natural monopoly से संबंदित, और दूसरा concept है pure monopoly से संबंदित, चलिए आगे बढ़ते हैं, अब आईए, average revenue, marginal revenue, आप monopoly में कैसे होगा, देखिए, यहाँ पे बात किया गया है, average revenue, marginal revenue curve, under monopoly, अब हम यहाँ पे यह बात कर रहे हैं, कि जो औसत लागत है, और जो सिमान लागत है, वो कैसे होगा, अब ही आपने perfect competition में देखा, तो आपने देखा कि AR और MR जो है, वो जो है, इस तरह के horizontal थे और यह जो ही P था, इस पे आप लोगों ने पूरा का पूरा perfect competition पे बात किया था, लेगिन यहाँ पे आप देखेंगे, और पहले भी आपको मैं बता चुका था, कास्ट वाले revenue वाले chapter में, कि जो average revenue और marginal revenue curve होगा, monopoly में, उन नीचे के तरफ जो है, गिरता हुआ होगा दोस् इसी को P कर भी आप बोल सकते हो, demand कर हो है, यही P है, price है, average revenue है, यह नीचे गिरता हुआ है, जो marginal revenue है, वो भी नीचे गिरता हुआ है, यह बहुत आसान है, पहले से आप revenue वाले chapter में पढ़ चुके हो, लेकिन समझने वाली बात यह है, कि दोनों के slope में क्या संबंद है, आप मतलब MR की जो slope है, वो AR से दो गुनी है, two times इसकी slope जादा है, आप कह सकते हो कि MR is equal to 1 by 2 AR, जैसे अगर हम एक diagram खीचें, AR और MR का, और इस तरह हम खीचें मोनोपोली में, और इसको हम AR मान लें, और इसको MR मान लें, तो यह दूरी A, B और C, यह बराबर होगी, मतलब यह जो बराबर होगी, वही AR, इसका मतलब जो है, दो MR आ जाएंगे, एक AR में, तो यही चीज कही गई है, कि MR is equal to, जो है, one by half AR, या two MR बराबर आपका सकते हो, एक AR की बराबर होगी, इसका मतलब जो slope होगा, MR का, वो AR की slope से, बिलकुल दूगूना हो जाएगा, यही चीज यहां दिखाया गया है, कि जो slope है, इसके से दूगूना है, खिचने का तरीका मैं आपको बता ही दिया, क्या करना है, कुछ नहीं करना है आपको, यहां से आपको AR, यहां से जो है, AR खिच लेना है, यहां से MR खिच लेना है, और दिखा देना है, कि जो slope है, वो दूगूना होगा तो इसी तरीके से एवरेज भी नू कर्व, मार्जिन भी नू कर्व, हम ड्रा करेंगे तो ये downward sloping होगी, downward sloping एक चीज और भी बताती है कि monopoly अगर कीमतों को घटाएगा, तो वो ज्यादा चीजों को बेचने में सक्षम हो जाएगा और अगर वो कीमतों को बढ़ाएगा, तो कम चीजों को बेच पाएगा इससे ये भी clear होता है, इस मांग वक्र से, देगे monopoly में जो मांग वक्र जो है stable है, दिया हुआ है अभी आप देख रहे, बाब को बताऊंगा, मैं कि वो पोली में जो मांग वक्र है वो अनिधार है, उसको determine नहीं किया जा सकता है, लेकिन monopoly में जो demand curve है, वो आसानी से determine किया जा सकता है downward slope demand curve, देगे जो demand curve है, मांग वक्र है, वही जो है average revenue curve है, there is no different between average, average revenue curve को ही हम मांग वक्र कहते हैं, इसी को हम बाते है मांग वक्र, यही जो है P होता है, कीमत होता है, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हो, कि मांग वक्र downward slope है, जो दिखा रहा है कि अगर monopoly अपने कीमतों में कमी करेगा, तो जादा उतपात को बेचने में सफल हो जाएगा, और अगर कीमत बढ़ाएगा, तो उसके उतपात कम ही बिखेंगे, यद्द पी वो अकेला ही बिख रेता है, तो यहाँ पे आप समझ गए, average revenue और marginal revenue किस तरीके होते हैं, monopoly में, downward sloping होते हैं, नीचे ग्रते होते हैं, और जो MR का ढ़ाल होता है, वो AR का ढ़ाल के दुगुना होता है, इतनी चीज़ें आसान हैं, आप समझ चुके होंगे, आएगे अब आगे चलते हैं, slide number 4 पे आते हैं, देगे यहाँ पे अब हम तीन चीज़ों की बिखे में बात कर रहे हैं, एक marginal revenue revenue का स्वरूप, दूसरा average revenue, मैंने का इसको P भी कहेंगे, और तीसरा elasticity of demand में क्या संबन्द हैं, वह ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि इसके उपर प्रस्ण, आए हर एक्जाम में पूछा जाता है, कोई ऐसा एक्जाम नहीं है, जिसके उपर प्रस्ण पूछा नहीं गया है, क कि मोनोपोली में जो है, MR, AR और प्रस्ण इलाश्टी आप डिमांड में क्या संबन्द होता है, मतलब मांग वक्र जो है उसका average revenue कर, demand curve है, MR कर और प्रस्ण इलाश्टी आप डिमांड उसमें संबन्द क्या है, दोस्तों यहाँ पे जो संबन्द है, ध्यान से सुनिए, यही equation आपको याद करना है, कि marginal revenue is equal to average revenue, और average revenue को हम P भी कह सकते है, is equal to 1, 1-ED, यहाँ पे जो ED है, वो है elasticity of demand, elasticity of demand, मतलब मांग की लोज, यह है मांग की लोज, अब यह equation कैसे आया है, इसको मैं proof नहीं कर रहा हूं यहाँ पे, ना proof करनी क्या हो सकता है, ना means लिखने जा रहे हैं यहाँ पे मैं यह बता रहा हूं कि जो marginal revenue है, और average revenue का जो संबन्द है, वो इसके दोजने धायत है, कि MR is equal to AR, bracket में P मैंने लिखा, क्योंकि अगर आप P भी लिख दोगे तब भी सरेगा, और यह होगा 1, 1-ED, मतलब एक में से 1 by ED, और 1 by ED यह जो, यह है आपका, elasticity of demand, तो जो formula आपके सामने आ गया, MR is equal to AR, और E को हम यहाँ ले आए, तो E minus 1 by E, यहाँ पर ध्यान से समझेगा आप चीजों को थोड़ा, इसको हम, इसका, इसी equation को हम यह भी लिख सकते हैं, कि marginal revenue is equal to P, 1, 1-ED, या फिर हम यह भी लिख सकते हैं, कि marginal revenue is equal to P, और E minus 1 by E, अब एक चीज़ आप समझा देता हूं मैं यही पर, कि यह equation देखिए, यहाँ पर हमको मिल गई, कि marginal revenue is equal to P, E minus 1 by E, इसका मतलब E में से कुछ घटाया गया है, अगर E में से कुछ घटाया गया, इसका मतलब यह जो value है, इससे जो है जादा है, तो इसका मतलब यह हो गया, कि P जो है, P जो है, M R से जादा है, P जो है marginal revenue से, यह देखिए, दस्यों बार यह सबाल पूछा है, ध्यान से समझेए आप चरा, इसी equation से मैं इसको derive कर रहा हूं कि, M R is equal to P, E minus 1 by D, इसकी जो value है, E, 1 minus E, minus 1 by E की value, आप यह बताओ, इसकी value एक से जादा है, या फिर एक से कम है इसकी value, इसका मतलब जैसे माल लो, E की value माल लो 5 है, तो उसका मतलब है 5 minus 1, 4 by 5, इसका मतलब यह हमेशा 1 से कम होगी, इसकी value क्या होगी, lesser than 1 होगी, इसकी जो value 1 से कम होगी, इसका मतलब P में 1 से कम से गुड़ा किया गया है, तो M R आया है, इसका मतलब P जादा है M R से, दे वो MR और MC से ज़्यादा होगा देखो ऐसा था perfect competition में नहीं था perfect competition में हम देखते थे कि P बराबर MR बराबर MC लेकिन यहाँ पे देखिए P ज़्यादा है MR, MC से मतलब संतूलन के बिंदु पे ध्याँ रख लीजिए दस्यों बार सवाल पूछा है संतूलन के बिंदु पे जो P होगा वो बड़ा होगा MR से और P जो है बड़ा होगा MR और MC से लेकिन संतूलन में MR जो है MC के बराबर होगा इसका मतलब perfect competition से एक जो बड़ा deviation हमको देखने को यहाँ मिल ला है कि perfect competition में P जो है MR MC के बराबर होता था संतूलन में लेकिन यहाँ पे संतूलन के अस्तर पे आप देख रहे हो कि P बड़ा है MR और MC से तो क्या आप इस बात को समझ चुके हैं यह बहुत एक important topic था जो आपको में जो बताना था अब एक चीज यहाँ देखो इस डाइग्राम को आपको ध्यान से देखना है यह जो नीचे गिरता हुआ कर्भ है यह demand कर्भ है जिसको AR कर्भ हमकार है दूसरा इसके just आधे में MR कर्भ है अब देखो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि मांग वकर के किस लोच पे एक monopoly production करेगा अगर मैं इसके बीच में आ जाओं और price elasticity of demand एक ले लूँ तो जहाँ पे अगर मैं line खीचूगा वही पे यहाँ से MR जो इंटरसेट करके निकलेगी मतलब यहाँ पे MR जो है zero हो जाएगी और यहीं से MC होके गुजरेगी संतूलन के लिए तो MC भी सुनने हो जाएगी इसका मतलब अगर मांग का लोच एक के बराबर है monopoly में ध्यान से समझिएगा अगर unit elastic की बात की मांग की लोच में तो यहाँ पे MR और MC दोनो zero हो जाते हैं संतूलन के अस्तर पे और एक अधिकारी को यहाँ फायदा होता है तो कुल मिला जुला के यहाँ पे मांग की लोच अगर एक के बराबर है तो marginal cost भी सुने और marginal revenue भी सुने इसका मतलब आप इतना समझ लो दोस्त कि हमेशा जो है monopoly इसके beyond ही अपना production करेगा मतलब जहाँ मांग की लोच 1.5 से जादा हो क्योंकि वहीं पे उसके marginal cost और marginal revenue धरात्मक होगे क्योंकि अगर वो elasticity less than one आया एक से कम पाया तो उसके जो marginal cost है वो भी रेडात्मक हो गया marginal revenue वो भी तो कभी भी कोई उतपादक कभी भी उस label पे उतपादन करेगा है नहीं जहाँ पे MR और MC वो हमेशा वहाँ पे उतपादन करना चाहेगा जहां marginal revenue और marginal cost मतलब एक अतरिक तिकाई बेचनेश से प्राप्त आये और एक additional unit प्रोड्यूस करने की cost positive हो negative में बात ही नहीं करेगा तो आप समझ लो कि अगर ये question पुछा जाता है monopoly में कि price elasticity one के बराबर है जिस मांग वकर पे मांग की लोच इकाई से जादा होगी वहीं एक producer उतपादन करेगा इसके नीचे वो उतपादन करेगा नहीं तो मैं जहां तक समझ पा रहा हूँ इस diagram को आप अच्छे से समझ गये होंगे अगर आप नहीं समझे तो मैं एक बार और भी इसको समझा सकता हूँ कि एक उतपादक मोनपोली में वहीं उतपादन करता है जहां मांग की लोच इकाई से ज़्यादा होती है अगर वो इकाई के बराबर है तो उसके marginal कास्ट और marginal revenue दोनों ही सुनने हो जाएंगे और अगर इकाई से कम है तो वो दोनों ही negative हो जाएंगे marginal revenue भी negative आप ज़्यादा सोचो एक अत्रिक तीकाई बीचने से जो प्राब तो उसको फाइदा होगा वो रिरात्मा होगा तो क्यों वहाँ उतपादन करेगा marginal कास्ट भी तो यह आसान से concept है जो आपको समझ में आ गये होंगे अब देखिए price output determination under monopoly अब देखो अब monopoly में जब हम price output determination की दोस्तों बात करेंगे तो दो तरह की बाते होंगी एक तो बात होगी कि समय क्या है saturn है या फिर long run है इसको थोड़ा सा समझ लो अगर मैं saturn की बात करूँ तो monopoly के पास इतना ज़्यादा time नहीं होगा कि अपने plant के आकार को change करे वो दियेगे plant के उपर ही काम करेगा इसलिए आपको मैं बताऊँ कि अलफकाल में खुब ध्यान से note करके लिख लीजिएगा लोग गलती कर देते हैं saturn में monopoly को loss भी हो सकता है normal profit भी हो सकता है abnormal profit भी हो सकता है saturn में क्योंकि saturn में अगर उसके product की demand नहीं है तो उसको no doubt loss हो सकता है normal profit भी हो सकता है अगर demand है तो abnormal profit भी हो सकता है super normal profit भी हो सकता है लेकि long run में अगर उसके पास इतना time है कि अपने plant को machinery को बढ़ा से के दोस्तों तो हमेशा ही देखो गे monopoly जो है abnormal profit generate करेगा क्योंकि अगर उसको normal profit या loss हुआ तो वो फिर जो है काम नहीं करेगा क्योंकि फिर एक आधिकार में उसको कोई benefit नहीं है तो लेगिन एक चीज और मैं बता दूँ यहाँ पर बहुत important चीज कि जैसे कि हम लोग perfect competition में देखते थे कि long run में जो firm में है वो long run average cost के minimum point पर जाके production करती थी यह चीज आप नहीं कर पाओगे कि monopoly भी जो है long run में long run average cost करके नियुनतम बिंद पर जाके production कर पाएंगी यह जो है उसके बाजार मांग पर निर्वर करेगा कि वो long run average cost के minimum point पर production कर रही है गिरते हुए भाग पर कर रही है या उठते हुए भाग पर कर रहे है minimum point पर production करेंगे कर सकती है लेकिन ज़रूरी नहीं है it depends upon the market demand बाजार की मांग कैसे है मतलब वो अपने जो भी उसके पास infrastructure है जो भी उसके पास plant है उसका optimum utilization कर पा रहा है या फिर access capacity है it not determined by monopoly itself it determined by the market demand ओके इस बात को आप समझ पाएंग रहे होंगे और यहाँ पर आपने यह भी समझ लिया कि monopoly जो है कितना भी powerful हो चाहें वो pure monopoly ही क्यों न हो वो एक साथ उत्पादन और price एक साथ निधायत नहीं कर पाएगा या तो price determine कर ले या फिर वो production अगर वो price determine कर लेगा तो उत्पादन जितना बजार में माग होगी उतना हो बीचेगा या फिर उत्पादन determine कर तो price एक साथ price या पिवो price determinator होता है प्राइस जो है maker होता है जैसे perfect competition में फर्मे price acceptor होती थी मुल्य सुकारक होती है ये सुकारक नहीं होता है निधारक होता है और ऐसे जगह पे कीमत निधायत करता है जिससे इसे profit हो लेकिन एक चीज़ यहाँ पे आप समझ लीजिए कि मोनोपोली में जो है मुल्य निधारक तो होती है फर्मे लेकिन लांग रर में आप ये नहीं बता सकते है कि वो average काश करके minimum मिन पे आई अब देखें यहाँ पे हम यहीं बात कर रहे है price output determination कैसे होगा अब देखें सबसे पहले चीज़ यह आप समझे है कि मोनोपोली में जो फर्म है वो मुल्य निधारक होती है price maker होती है अभी आप अगर compression कर लो यहाँ पे आप लोग perfect perfect completion से तो वहाँ जो है फर्में जो है मुल्य निधारक नहीं थी मुल्य स्विकारक थी लेकिन यहाँ पे मोनोपोली में मुल्य निधारक होती है price maker होती है दूसरा जो अधिक्तम लाग पदान करने वाली मुल्य निधारत करती है इसका मतलब मोनोपोली में जो फर्म होगी वो ऐसी price determine करेगी जिसने उसको लाग को अधिक कर दे तो यह अधिक्तम लाग पदान करने वाली मुल्य निधारत होती है मुल्य निधारत करती है फिर देखें मोनोपोली में मुल्य उल्पादन दोनों का एक साथ निधारान नहीं कर सकती या तो वो मुल्यका निधारण कर देंगी या फिर मात्रा का दोनों के एक साथ ने देखे एक दुचार पॉइंट इसमें बहुत important होता है जो कि मैं आपकी पहले भी बन बता चुका कि monopoly में फर्मे एक साथ देखे कई हो बार इस पर सवाल पूछा गया है इसका MR कर्व है तो देखो या तो वो price determine कर ले यहाँ P और वो Q बेच ले या तो Q determine करे तो price जो है वो नहीं determine पर प्राइट जो market मांग के दुरा तो यहाँ पर वो एक ही चीज कर सकती है या तो price determine कर ले और इस Q को sell करे या फिर वो Q बादर करे तो price अपने आप determine दोनों को एक साथ कभी भी monopoly चाहे वो प्योर monopoly क्यों नहीं इतना powerful हो कि सारे consumer के surplus को ले ले फिर भी बेटा वो determine नहीं कर सकती है तो हमेशा जो है monopoly में एक problem है कि या तो मुल्य determine कर ले price determine कर ले या फिर वो quantity को determine है दोनों का एक साथ जो है determine करना उसके बसकी बात नहीं है और monopoly जो है price maker होती है acceptor नहीं होती है और वो मुल्य हमेशा निधायत करती है जो उसको लापदान करे monopoly में फर्म, मुल्य और उत्पादन दोनों का एक साथ निधारन नहीं हो सकता है या तो मुल्य का कर ले ये अब देखे संतूलन की बात करें कि कब हो equilibrium में होगा देखे दो conditions है जैसे कि आपने perfect condition में भी देखा था पहला condition ये है कि marginal revenue marginal cost के बराबर होनी चाहिए जो अत्रिक तीकाई बनाने की जो लागत है वो अत्रिक तीकाई बेचने से जो प्राप्त हो रही है आए उसके बराबर होने चाहिए आपको simple सा ये formula आपको समझना इससे समझना चाहिए कि कोई भी producer उसी समय equilibrium में होगा जब marginal revenue marginal cost के बराबर हो मतलब एक अत्रिक तीकाई बेचने से तो firm ज़्यादा produce करेगी तब तक produce करेगी जब तक marginal revenue marginal cost के बराबर नहीं हो जाए और marginal cost अगर ज़्यादा हो गई तो कम production करेगी जब तक ये दोनों बराबर नहीं हो जाए तो यहाँ पे सबसे important पहला ही जो आपके equilibrium की जो है कि जो marginal revenue है वो marginal marginal cash के बराबर हो जाए सीमान्त आय सीमान्त लागत के बराबर हो जाए यह इसकी पहली conditions है दूसरा जोए equilibrium में marginal cash की slope MR की slope से जादा होनी चाहिए या फिर MC MR को नीचे से कटना चाहिए यह बहुत ही आसान एक तरीके से आप देख रहे हो कि इनका बाठ है और second criteria है second criteria यह कर रहा है कि एक तो यह पहले equilibrium में कि यहाँ पे कभी भी आपको मैं बताऊं तरीका AR है यही demand curve है MR है कभी भी आपको खीचना है तो यहाँ से आप हमेशा बिना कुछ की MC खीच लीजिए मतलब MR और MC को इंट्रेक काई है सबसे पहले तो यह कि आपको यह प्राइस मिल जाएगा यहाँ पे देखिए कीमत जहां MR-MC इंट्रेक करेगी वही वो कुछ पादन पिप बिचेगा तो यहाँ पे एक चीज यह हो गया कि MR-MC के बराबर हो गया दूसरा कंडिशन यह जो MC की स्लोप होनी चाहिए वो इससे ज्यादा होना चाहिए या फिर यह जो MC है वो MR को नीचे से काटे यह उपर से काटे नहीं यह नीचे से काटे तो देखो दूसरा कंडिशन यह है कि MC की स्लोप ध्यान देखिए कई बार पुछा जाता है कि यह ज नीचे से काटना चाहिए, तो देखें, नीचे से काटना है, तो दो condition एक किलोबिरियम में, एक हो जाए MR बराबर MC, marginal revenue, marginal काश्ट के बराबर हो जाए, एक अत्रिक इकाई बिचने से जो आए है, वो अत्रिक इकाई बिचने की लागत बराबर हो जाए, और जो MA-MC है, वो MR को नीचे से काटे, यह एक दूसरी इसकी बहुत बड़ी जो है, आपकी इकलोबिरियम की बिचने, तो दो इसकी सत्य हैं, संतुलन की इकलोबिरियम के लिए, पहला जो MR-MC होना चाहिए, और दूसरा जो है, MR को नीचे से काटे, या फिर कहिए, MC का स्लोप जादा हो MR से, तो प्रांट को चेंज नहीं कर सकती, तो मैंने बताया कि साट रन में उसको abnormal profit भी हो सकता है, normal profit भी हो सकता है, और loss भी हो सकता है, इसी चीज को यहां पर हम दिखाने का परयास किए इस डाइग्राम में, अब ज़िए देखो साट रन में, यहां पर यह जो डाइग्राम दिखा मतलब जब यहां पर यह MC है और AC है मतलब MC जो है AC को मिनमन बिंद पर कारता है इसका मतलब यह हुआ कि जब AC गिरता है तो MC इसके नीचे होता है यर अद्द पर यह गिर रहा होता है तो यह बढ़ रहा होता है ये बात आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ, कि यहाँ पर देखिए आप लोग, कि जब इसको यही कहा जा सकता है, कि जब MC गिरेगा, तो AC इसकी नीचे होगा, लेकिन जब AC उठेगा, तो MC इसकी उपर होगा, कुल मिला जुला के, जो MC ए AC के, सबसे नीचे ले बिंद पर काटेगा, यहाँ पर यही चीज़ दिखाया है, इस डाइग्राम में, आप देखेंगे संतुलन के लिए, कि यह हमने खीच लिया, आईए फिर से दुबारा दिखा देते हैं आपको, कि इसको कैसे हमने खीचा हुआ है, बहुत ही आसान है, इससे आसान कोई डाइग्राम नहीं होता है, परफेट कम्टिशन और मोनोपोली से, यह बहुत ही आसान किस्म के डाइग्राम होते हैं, जो कि आपको समझने हैं, देखें एक तो आप बीना कुछ किये, यह लाइन खीच दें, और यह लाइन खीच दें, यहाँ से आप लोग एक लाइन खीच लें, एवरेज रिवेन्यू, और यही जो है डिमांड कर्व हैं, मैंने बताया, और सिर्प इसके आदे में एमार खीच लें, कुछ नहीं करना है, दो जो चीज हो गए, अब कुछ मत करिए, यहाँ पर O ले लिजी, यहाँ पर P U ले लिजी, यहाँ पर Q ले लिजी, बस यह हमेशा चलेगा, बस आपको MC को यहाँ कटवा देना है, मतलब जहां MR-MC इंटरेक्ट करेंगे, तो उसको प्राफिट होगा, बहुत सीधी सी बात है, अगर Average Revenue, Average Cash से जादा है, मतलब जो कीमत है पर यूनिट, वो Average Cash और सत लागस से जादा है, तो हमको लाव हो जाएगा, तो देखो यहाँ ऐसा तब होगा दुर्स्तों, कि जब हमारा जो कर्ब मैं ड्रा करूँगा, जो मैं कर्ब ड्रा करूँगा, MC खीच लिया, AC, AC को ऐसा आप ड्रा करो, इसके निचले बिंदू से कटवाते हुए, कि इस तरह की से च्वेसन आए, यहाँ देखिए, मतलब जो P जो है, वो AC के यह अगर बिंदू आर माल लूँ, तो इसके देखो उपर है, मतलब P पर यूनिट प्राइस जादा है, पर यूनिट काश्ट कम है, तो यह पूरा का पूरा जो होगा, यही उसकी प्रॉफिट हो जाएगी साटर में, वही चीज़ देखिए, इस डाइग्राम से भी मैंने दिखाया है, कि यही AR कर्व है, इसी को प्राइस कर्व या डिमांड कर्व को होगे, और ही यह MR कर्व है, तो अब आप देखो, हमने MC को खीचा, तो जहाँ पे MR और MC काड़ते हैं, वही प्रोडक्शन और प्राइस यहां दिखे, डिटर्माइन हो गया, लेकिन एवरेज काष्ट जो है, वो कम है, आदिखे, नमस्कार दोस्तों, मैं दिखविजय सिंग, आप सब का बहुत स्वागत करता हूँ, दिखविजय एकनॉमिका में, कैसे हैं आप लोग और कैसे चल लएए, आपकी जीत की तैयारी, दोस्तों, आज की वीडियो में, मैं बात करने वाला हूँ, इंडिफरेंस कर्व, एनलसिस की, और नधिमान बक्र विस्ट्रेशन की, पूरे वीडियो को बिल्कुल लाज टक, बहुत कंसेंट्रेशन से देखिएगा, बिल्कुल क्लिफ्टल क्लियर कॉंसेप्ट हो जाएगा, दोस्तों, मैं इंडिफरेंस कर्व की बात करूँ, उसके पहले, थोड़ी सी बात में यूटिलिटी की आपसे करना चाहता हूँ, प्रतेक वस्तु में आपको संतुष्ट करने की छमता होती है, और उस संतुष्ट करने की छमता को यूटिलिटी कहते हैं, उप्योगिता कहते हैं, आप बोलते हैं हम पानी पीते हैं, और पानी से मुझे उपयोगता मिलती है, खाना खाते हैं, खाना से उपयोगता मिलती है तो जो ये उपयोगिता है, क्या वो miserable है, ये economics में debate है कि क्या उपयोगिता को मापा जा सकता है, या फिर नहीं मापा जा सकता है इसमें दो तरह के बिचाधारा हैं, utility के measurement को लेके एक है cardinal approach, जिसको हम करते हैं, गर्णा वाचक भी दी हिंदी वाले नूर कर लिजे, गर्णा वाचक भी दी और दूसरा है cardinal approach, जिसको हम करते हैं, करम वाचक भी दी जो cardinal approach है, इसमें basically marsal आते हैं इनका मानना है कि जो utility है, उपयोगिता है, उसको हम संख्यात्मक रूप से, numeric रूप से, quantitative रूप से map सकते हैं, हम map सकते हैं, कि हमको apple खाने से कितनी utility मिलती है, हम map सकते हैं, कि हमको bread खाने से कितनी utility मिल सकते हैं, मतलब संख्यात्मक माप संभव है और इसे हम उसी तरह से मीजर कर सकते हैं जैसे height, weight कितना होता है quantitative रूफ से measurement हो पाएगा दूसरी तरफ से जो Hicks है, Allen है Semelson है, उनका मापता है कि उपयोगिता जो है कभी भी quantitative रूफ से मापी नहीं जा सकती है सिर्फ हम बता सकते हैं order order ये बता सकते हैं कि ये बस्त क्यों पयोगिता दूसरी से जादा है कम है जादा है, लेकिन jet कितनी जादा ये नहीं बता सकते हैं like example, Ardenal के जो मानने वाले बिचाधारा के economist है, वो मानते हैं कि BMW जो है Toyota से अच्छी है लेकिन ये नहीं बता सकते हैं BMW Toyota से कितनी अच्छी है कितनी अच्छी है, तो यहाँ पे सिर्फ हम ये बता सकते हैं कि order क्या है, क्रम क्या है, इसलिए आप देखोगे कि जो Ardenal Approach है, वो एक Relative Approach है, सापेक्स भी दी है, और ये Qualitative Measurement है, लेकिन जो Ardenal के अलावा Cardinal की बात करते हैं उनका मानना है कि ये एक Absolute Method है, मतलब उप्योगता को Exactly Number से मापा जा सकता है और इसे हम Utils में मापते हैं, ये कई बार प्रस्न पूछा जाता है कि जो Cardinal Approach के लोग हैं, वो किस में मापते हैं उप्योगता को, तो इनकी जो Unit है IKI है, वो है Utils और ये एक Absolute Method है और एक Qualitative Method है दोस्तों, जो Utils है जिससे हम उप्योगता को मीजर करने, जो इसकी Unit है वो एक Standard Measurement नहीं है Like Example, जैसे माल लो कि मैं कहता हूँ कि मुझे चाय पीने से 5 Utils की उप्योगता मिलती है तो चाय की पीने की जो उप्योगता है वो गर्मी में कम और जाड़े में जादा होती है तो आप देखो कि जो Utils है वो क्या Change होगा? कि आप बताएंगे कि गर्मी में जादा, जाड़े में कम इस तरह से Utility इसलिए कई बार लोग कहते हैं कि आप Utility को Money में मीजर कर सकते हो जैसे मान लोग चाय पीने से हमको 4 Utils मिले मतलब 4 रुपे की बराबर की उप्योगता मिली तो कुछ लोगों का मानना है जो कि मानते हैं कि Cardinal Approach से हम Utility को मीजर कर सकते है उसे Money में मीजर किया है सकता है तो Marcel ऐसे Economist है जो कहते हैं उप्योगता को मुद्रा में माफ सकते हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा Important एक Concept था कि Utility को मीजर में करें कैसे जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ Indifference Curve Analysis की तो यहाँ पे यही चीज यहाँ से सुरू होता है Hicks और LN ने 1934 में जो Cardinal Approach है उसके अधार पे Indifference Curve को विक्सित किया है Hicks और LN ने 1934 पे जो Indifference Curve को डवलब किया वो इसी Cardinal Approach पे किया मतलब उन्होंने यह माना कि जो OPO किता है उसको करम से हम दे सकते हैं उसका आडर बता सकते हैं कि यह दूसरे से बिटर है दूसरा तीसरे से बिटर है लेकिन हम exact उसको major नहीं कर पाएंगे तो Indifference Curve Analysis को शुरू करें उसके पहले जो Basic Assumptions है उसको बहुत ध्यान से आप सुनिएगा क्योंकि मैं देखता हूँ कि बहुत ज़्यादा प्रस्ट Basic Assumptions पर ही होते हैं तो Indifference Curve Analysis के जो Adjunctions हैं मानेताएं हैं उसके हम बात कर लेते हैं सबसे पहले Number One Adjunctions की जो आपका Consumer है वो एक Rational है वो क्या है? एक बहुत धीक है और हर जगह ही ये माना जाता है कि जो Consumer है वो NLCS होगा पूरे Economics की एक बहुत ही आसान और आपको कोई अगर नहीं समझ में आ रहा होगा एक जमसंत्यार है तो इसको लिख लो कि Rational है जो Consumer है वो Rational है दूसरा Consumer जो है वो जो Utility है Consumer की वो Ardinal Approach है उसका Ardor दिया जा सकता है Cardinal नहीं मतलब Ardinal Approach है उसका Measurement जो होगा बास्केट के निर्भर करेगा अगर बास्केट बड़ी हो गए मतलब वो GoodSense Services का Conjunction बढ़ा दे तो उसकी उप्योगता ज्यादा मिलगी यह बहुत ध्यान से सुनिएगा अगर वो कम बस्तों के उप्योगता तो उसकी Utility कम और वो ज्यादा बस्तों के उप्योगता ज्यादा हो जाएगा तीसरा बहुत ध्यान से सुनिएगा आप तीसरा एजमसंस है जो बहुत पुछा जाता है कि जो बस्तों का करम है कंबिनेशन है उसमें वीक आर्डरिंग के उपर इंडिफ्रेंस करम एनलसिस आधारित है देखें जब हम बस्तों का करम देखते हैं कंबिनेशन का जो है जब आप करम देखोगे आर्डर देखोगे तो दो तरह के आपको आर्डर मिलते हैं एक होता है वीक आर्डर वीक आर्डरिंग जिसको बोलते हैं मतलब निर्बल करम बद्धता और दूसरे को बोलते हैं strong ordering मतलब निर्बल करम बद्धता हिंदी वाले लिख लिजे और ये है सबल करम बद्धता जो indifference curve हमाना आए अनलसी से ये weak ordering पे आधारी थे इसी के उपर आधारी थे indifference curve अनलसी से जबकि strong ordering पे जो स्टेमूल्सन का revealed preference theory है revealed preference theory preference theory वो आधारी थे revealed preference theory strong ordering के उपर ये आधारी थे देखें दोनों में फरक क्या है weak ordering में ये माना जाता है कि अगर आपके पास दो combination है माल लिजे कि बस्तूओं का एक combination A है और दूसरा combination B है तो ऐसा possible है कि A combination से प्राप्त utility B के प्राप्त utility के बराबर हो अर्थात A और B एक ही बराबर के उप्योगिता के हो सकते हैं इस तरीके से हम बस्तूओं का arrange कर सकते हैं strong ordering में क्या होगा जो A combination है ये combination है वो B combination से या तो bit ज़्यादा बढ़ा होगा या उससे कम होगा लेकिन ये बराबर के नहीं होगे मतलब यहां चुनाओ करने में indifference हो सकता है उप्योगता में क्योंकि ये और B दोनों बराबर उप्योगता वाले हैं आपके पास A combination है चार केला है और तीन सेब है और दूसरे जगा जो है क्या है अमरूद है पाँच और जो है चार जो है संत्रे और आप कहते हैं कि इसकी उप्योगता इसकी हमारे ले बराबर है तो हम ये ले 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 या फिर ये मतलब आप उसमें क्या है तटस्त है दो आपके combination को एक ही अस्थान प्राप्त है लेकिन यहां पे आप देखोगे ये या तो 20 से बेटर होगा या फिर 20 से जो है वर्स होगा लेकिन ये दोनों को एक ही अस्थान प्राप्त नहीं होगा तो वीक आर्डरिंग में आप देखोगे जो हमारा इंडिफरेंस करवे नलसी से वीक आर्डरिंग को पराधारित है और जो रिविल्ड प्रेफरेंस थी रही है से मोलसर का वो इस्टान गार्डरि पे नोट करके लिख लीजिए का कई बार इग्याब में आया हुआ है फिर इसकी लास्ट एक और भी बहुत इंपोर्टेंट एजमसंस की अगर मैं बात करूँ तो वो एजमसंस दोस्तों ये है कि इंडिफरेंस कर में आप देखेंगे दो चीजे पाई जाती है ट्रांजिटिविटी एंड कॉंसिस्टेंसी ट्रांजिविटी मतलब होता है सकर्मक्ता और कंसिस्टेंसी का मतलब होता है दोस्तों consistency का मतलब होता है इस्थिर्ता इसको आईए हम समझ लेते हैं दो मानेता है क्या है एक है transitivity transitivity और दूसरा है आपकी consistency consistency हिंदी में इसको कहते है सकर्मक्ता और इसको कहते है इस्थिर्ता ये ज़रा समझ ये कई बात पूछा गया प्रसने transitivity क्या होती है जैसे मान लोग कि a greater than a बराबर b और b बराबर c तो पक्का है कि a बराबर c होगा a बराबर c होगा a b के बराबर है और b c के बराबर है तो a b के बराबर और b के c के बराबर है तो पक्का है a c के बराबर होगा इसको बोलें हम transitivity या फिर सकर्मक्ता A greater than B और मैं कहा रहा हूँ B greater than C मतलब A जो है B से बड़ा है और जो B है वो C से बड़ा है तो पक्का है जो A है वो C से बड़ा है यह आपकी हो गई ट्रांजीटिवी सकर्मक्ता यहाँ पर देख कोई स्ट्रेशनी के मतलब क्या है माल लीजे आपको एक दो combination है combination A और combination B और आप यह बोल ले हो कि A जो है better है B से आप यह बोल ले हो A है better है B से तो कभी भी आपके लिए जब दोनों एक साथ available है तो आप यह नहीं बोलोगे कि B greater है C A से यह तीज ध्यान से समझेगे इसको बोलेंगे consistency like example आपने कहा कि हमको S R R R R और Katrina Cap में Katrina Cap अच्छा लगती है तो ऐसा नहीं होगा कि आने वाले time में आप बोलो नहीं भी आप हमको S R R R R R आच्छी लगती है यह नहीं कह सकते हो आपको यह कहना पड़ेगा कि if A greater than B तो be always जो है little than A अब यह नहीं है कि दोनों एक साथ अब लेवल हो तो आप बदल जाएं consistency नहीं रहें कभी यह अच्छा लग रहा है कभी हम PGT अच्छा लग रहा है कभी जो है हम IS अच्छा लग रहा है PCS अच्छा एक अच्छा target बना कि फ्राप कर लो उसके बाप करते रहो तयारी जो चाहे हो तो हमेशा जो है consistency में अगर A आप बोल रहा होगी B से बेटर है तो A B से बेटर होगा अगर दोनों एक साथ अब लेवल है तो यह नहीं बोल सकते कि B से बेटर है तो यह जो है आप ध्यान से समझेगा कि जो Indifference curve analysis है उसमें एक जो है बड़ी जैजमसंस है Transitivity और जो है आपकी किस की होगी consistency की होगी इन माननेताओं पे इन लोगों ने Hex और Allen ने डबलब किया था Indifference curve को तो आईए आपको बताते हैं कि Indifference curve अनधिमान वक्र होता क्या है देखें हम दो बस्तों के यहाँ पे combination ले ले रहा है यहाँ पे हम Y community ले रहा है और यहाँ पे हम X community ले रहा है और यह हम खीच रहा है Indifference curve Indifference curve को site में हम IC लिखते हैं अनधिमान वक्र इसको कहते हैं आपको मैं ये बताओं कि यहाँ पे माल लीजिए कि Y की 15 यूनिट ली गई है और यहाँ पे X की 1 यूनिट ली गई है 1 यूनिट X की आप इसे X1 बोलिए फिर आप X की दूसरी यूनिट ले लीजिए इसको आप X2 बोलिए X की तीसरी यूनिट ले लीजिए आप X3 बोलिए X X की चौथी यूनिट ले लिजिए, आप इसे X4 बोलिए, और X की आप पांच वी यूनिट ले लिजिए, X5 बोलिए, मतलब हम सिर्फ X की एक एक की काई बढ़ा रहे हैं, 1, 1, 1, 1, 1, तो सुरू में देखो, Y की हमने 50 निकाई ली, जब हमने X2 किया, तो यहाँ पे हो गई Y क बहुत ध्यान से वाब को समझना है, इंडिफरेंस कर्व दो बस्तूओं के कम्बिनेशन को दिखाता है, जिसके प्रतेक विंदू पे उपभोगता को समान संतुष्टी मिलती है, समान संतुष्टी मिलती है, इसलिए इंडिफरेंस कर्व को हम सम आईसो यूटिलिटी देखो, यह है इंडिफरेंस कर्व जो नीचे गरता हुगा है, इसका जो प्रतेक पॉइंट है, अब और हम अ बिन दूपे है, अगर हम C बिन दूपे है, D पे है, आप किसी भी पॉइंट पे आ जायोगे, हर जगा आपको utility एक ही मिलेगी मतलब अगर एक utility यहाँ यू है तो 20 की utility U, C से utility U, D की utility U, E की, मतलब यह utility चाहे नहीं, बराबर संतुष्टी पर एक बिंदू पर मिलता है, आप देखो यहाँ 15 Y और 1 X की संतुष्टी A point से मिलना है, यहाँ पर 8 Y और X2 की संतुष्टी B पर, लेकिन A और B की संतुष्टी बराबर है, इसलिए देखो इसे indifference curve क्यों कहते है, अनदिमान बकर, मतलब दो चुनाओं में वो जो है समझ नहीं पा रहा है कि तपस्त है, जिसको मन करें उसको लेलो, कोई उसके उपर फरक में परता है क्योंकि समान संतुष्टी देते हैं, अनदिमान उसका जो है indifference, मतलब इसमें कोई अंतर नहीं है, किसी भी point पर आएगा उसको समान संतुष्टी मिलेगी, तो यह रहा हम लोगों का indifference कर्ब, जो दो बस्तू के combination को दिखाता है, जिसके परते एक बिन पर उभुकता समान संतुष्टी को प्राप्त करता है, इसलिए इसे ISO utility या indifference कर्ब कहा जाता है अब यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात है कि हम यहाँ X और Y के combination को दे रहे, पहला combination क्या था 1X और 15Y, दूसरा combination क्या था 2X और 8Y, तीसरा combination क्या था 3X और 5Y, फिर चौथा क्या था 4X और 3Y, और पांचवा combination क्या था हमारा 5X और 1Y, अब थोड़ा सा ध्यान से आप समझो, तुम देखोगे कि जब हम यहाँ पे थे हमको बरावर utility मिल लही थे, हर बिंदू पे, हर combination पे, जो भी combination A, B, C, D, E था, 5 और पे हमको समाने utility मिल लही थे लेकिन जब हम एक unit X का यहाँ बढ़ाए, तो इसका मतलब जब 1X हम बढ़ाते हैं, तो Y की देखिए यहाँ पे कितनी unit sacrifice किये हैं, 7 unit sacrifice किये हैं, ध्यान से सुनिए गाइस को, फिर देखो जब अगला हम X का एक X यहाँ पे और बढ़ाते हैं, तो 8 में से 5 खटा दो, मतलब पहले कितना unit हमने sacrifice किया, पहले 15 लेते थे, अब जब दूसरा हमने unit X का एक unit बढ़ाया, तो Y का हमने 7 unit sacrifice किया, अब देखो, X की एक और unit बढ़ाई, तो यहाँ पे 3 Y का हमने sacrifice किया, आप देखिए, और फिर जब एक unit X की और बढ़ाई, तो 2 Y का sacrifice किया, और एक unit X की और Y, तो 1 Y का, कहने का मतलब क्या है, यहाँ आई माल लीजिए कि कोई व्यक्ति है, जो 2 चीजों का conjunction कर रहा है, एक यहाँ पे उसके पास apple है, और यहाँ पे उसके पास है बनाना है, माल लीजिए कि यहाँ पे हमने बनाना की example ले लिया, वो point A पे है, वो 15 apple खाता है, और एक बनाना खाता है, और उसको यह utility मिलती है, कोई क उसको इस apple में से कमी करनी पड़ेगी, ताकि संतुष्टी का अस्तर AOB पे बराबर बनी रहा है, क्योंकि अगर वो कम नहीं करेगा, तो संतुष्टी तो बढ़ जाएगी, लेकिन indifference curve यही बताता है, कि हमारी संतुष्टी प्रतिक बिन पे एक ही बनी रहनी चाहीए, तो देखो दोस्तों, जब वो एक यूनिट x को बढ़ा रहा है, तो 7 यूनिट वो छोड़ दे रहा है क्या, apple को, अब जब एक extra यूनिट और कहा जाता है कि केला ले लो 3 यूनिट, तो अब आप देखो, पहले वो 7 यूनिट छोड़ा था, यहाँ पर देखिए, अब वो सिर् हम दो ही काई यां छोड़ता है, यहाँ से देखो, 3 के बाद, किसके 5 के बाद, वो 3 पाई, मतलब 2 ही काई वो छोड़ रहा है, apple का, और अंत में 1 x के बढ़ाबर, वो 1 की, कहने का मतलब है कि जब हम x बस्तों को बढ़ा रहे हैं, और y को जो sacrifice कर रहे हैं, तो जो marginal rate of substitution का concept आ सिमानदर, इसी को हम कहते हैं, प्रतियस्थापन का सिमानदर का मतलब क्या है, कि जब चुक्यूख भोगता को प्रतेग बिंद पर 1 ही बढ़ाबा utility मिलती है, तो जब हम x की एक अत्रिक्तिकाई बढ़ाएंगे, तो y की कितनी unit sacrifice करेंगे, ताकि हमारा utility वही बनी रहे, तो दोस्तों, जब हम 1-1 unit x जब बढ़ाएंगे, तो y की पहले ज़्यादाई का या हो छोड़ेगा, फिर कम, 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 इसका region क्या होता है, इसका region यह होता है, कि जब हमारे पास किसी product की ज़्यादा unit होने लगती है, अब हमारे पास x की unit बढ़ाएंग होती है, तो x हमारे utility क्या हो रही है, कम हो रही है, और यह चुकि छूट रहा था, इसकी utility बढ़ाएंगे, इसलिए जब आप x की जगा पे y को replace कर रहे हो, तो ऐसे में वो less amount को y को sacrifice करेगा, ताकि वो same satisfaction label पे बना रहे है, इसका मतलब दोस्तों यह है, कि marginal rate of substitution x for y जिसको हम करते हैं, प्रतिय स् decline करेगा, गिरता हुआ होगा, क्यों गिरता हुआ होगा, क्योंकि जब हम additional unit को consume करेंगे, तो y की जो इकाईया है, वो पहले ज़्यादा फिर कम करते जाएंगे, इसलिए एक चीज हमेशा धान रखेगा, कि indifference curve में, जो marginal rate of substitution है, वो गिरता हुआ होगा, वो गिरेगा, वो क इस तरीके से exchange होगा, जिससे की उपभोकता उसी संतुष्टी के अस्तर पे बना रहे, तो थोड़ी सी चीजों को concentration से सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि हम class बहुत important ले रहे हैं आप लोगों के लिए, जैसे माली जी कि यह है आपका indifference curve, यह है आपका indifference curve, यह है indifference curve, delta x हमने बढ़ाया, तो delta y छोड़ा, तो यह जो इसका slope होगा indifference curve का, अगर यहाँ पे हम slope एक खीच लें, तो यही जो 10 theta है, वही दिखाएगा आपका marginal rate of substitution x for y को, अब marginal rate of substitution x for y निकालना है तो क्या करोगे, चुकि हमारे पास यहाँ x community है, यहाँ y community है, x को चुकि हम इसका अर्थ है कि जो marginal utility होगी, marginal utility होगी, x की, वो तो बढ़ जाएगी, लेकिन चुकि y को छोड़ रहे हैं, तो यह क्या होगा, marginal utility अगर आप देखोगे y की जो क्या होगी, वो कम होगी, marginal utility आफ y, यहाँ पे हम चुकि x की, delta x मैंने बढ़ाया, तो utility बढ़ी, तो इसको हमन इस बिंदू पर और इस बिंदू पर ब्रावर utility मिल लेगे, यहना कम तो हो नहीं रहा है, क्योंकि इंड़ फ्रेम्स करब के प्रतेग बिंदू पर क्या होगी, utility ब्रावर होगा, तो मैं लिख सकता हूँ, कि delta x, marginal utility x, is equal to minus y, और marginal utility of y, तो यहाँ से समिक्रण आजाता है, कि marginal utility of x by marginal utility of y, marginal utility x minus delta y by delta x, इसका मतलब यह हो गया, कि जो marginal rate of substitution x for y है, इसका यह फार्मूला हो गया, कि marginal utility of x by marginal utility of y, delta y by delta x, इसका मतलब यही जो है, indifference curve का ढाल है, तो आप यह समझ लें यहाँ पर दोस्तों, कि जो marginal rate of substitution होता है, वो indifference curve का slope होता है, और यह होता है, delta y by delta x, और इसको हम marginal utility x by marginal utility y भी आप कह सकते हो, कि आपको यहाँ तक बात समझ में आ गई, कि marginal rate of substitution x for y घरता होगा, क्योंकि x की काई है, जब हम बढ़ा र है, इसलिए same satisfaction रखने के लिए marginal rate of substitution को गिरना ही पड़ेगा, और गिरता ही है, यहाँ तक आप चीजों को सीख लिए है, परिसान बिल्कुल मत होईएगा, notes आपको मिल जाएगा, और अगर कोई doubt होगा, तो मैं आपको फिर से Google Meet पे सारी चीजों को समझा दूँगा, तो don't worry परिसान होने की बिल्कुल भी आओ सकता नहीं है, अब चलते हैं, हम बात करते हैं, कि indifference curve की कुछ characteristics होती है, वो indifference curve की characteristics क्या क्या है, तो सबसे पहले जो characteristics, यहाँ लिख लेते हैं, characteristics, characteristics, आप indifference curve, सबसे पहला characteristics है, कि indifference curve उपर से नीचे के तरफ गिलता हुआ होगा, ऐस होगा क्यों क्योंकि यहां पे y है और यहां पे x है और इसके प्रत्यक बिंद पे हमारी utility बराबर है तो दोस्तों अगर यह गिरेगा नहीं नीचे सूपर की तरफ तो utility तो change हो जाएगी क्यों यहां पे देखो वो y की 5 unit ले रहा था और x की 1 unit लेकिर अगर मैं यहां पे आऊं और 3 unit x करूं तो y की का यह मुझे घटानी ही होगी नहीं घटाओंगा तो फिर utility तो बदल जाएगी तो पक्का है अगर एक चीज को तुम बढ़ाओगे तो दूसरे को घटाना पड़ेगा क्योंकि प्रतेक बिंद उपयोगता बराबर रखनी है दोस्त तो प्रतेक बिंद उपयोगता तभी बराबर रखी जाएगी जबकि आप इंडिफ्रेंस कर्व को नीचे गिरते हुए बनाओगे अगर आप दूसरे तरह से बनाओगे तो फिर उपयोगता घटे एक नहीं बढ़ जाएगी क्योंकि पहला यह जंशन था कि गूर्ट सेन सर्विसेज का के जंशन बढ़ा तो उसकी utility उसी को पर depend करी हो बढ़ कि जो जो इंडिफ्रेंस कर्व है दोस्त वो नीचे के तरफ गिरता हुआ होगा इससे ये भी चीज़े क्लियर होती है धान से सुनिएगा कि इंडिफ्रेंस कर्व कभी भी ना तो एक्स-क्स के पैरलल होगा यह देखिए हमारा क्या है एक्स-क्स है यह यहाँ पे जीरो है यहाँ पे हमने x गुट को लिया है हमने y को ना ही कहीं इंडिफ्रेंस कर्व y-x के पैरलल होगा यहाँ पे y है यहाँ पे x है यहाँ पे 0 है ऐसा नहीं होगा और ना ही इंडिफ्रेंस कर्व ऊपर के तरफ उठता हुआ होगा तीन चीज़ें आप समझ लिजी फटा-फटे यहाँ पर, अगर मैं ऐसा इन डिफरेंस कर बनाओं, कि यह x x के पैरलल हो जाए, तो यहाँ पर combination है, यह देखें, combination क्या है, y की 4 unit है, और x की 1 unit है, लेकिन अगर मैं यहाँ पर जाओं, तो y की 4 unit है यहाँ पर, लेकिन x की 3 unit हो गए, यहाँ पर आओंगो यहाँ की x क्या गया है, बढ़ती जा रही है, और जब हमने इन डिफरेंस कर बनाया था, तो इसका एक, हमने एंजंसन सी लिया था, कि जो utility है, वो function आफ, किसका है, conjunction आफ, जो bundle है, good sense serviceage के उस पर, तो यहाँ आप देखेगा, जो bundle बढ़ता है, b पे आप देखोगे, क्या हो गया, x बढ़ गया, और यहाँ पर देखेगे, 1 ही था, लेकिन यहाँ पर 2, और यहाँ पर देखोगे, तो और बढ़ गया, तो इसका मतलब a से b और b से, प्रते एक बिंदू पर ज है, 4 है, 6 है, तो a, b, c, इसका मतलब a से जादा b और b से जादा c पे utility है उसकी, क्योंकि यहाँ पर क्या होता जा रहा है, y बढ़ता जा रहा है, तो इसका मतलब indifference कर, ऐसे भी नहीं होगा, ना indifference कर, ऊपर उठता हुआ होगा, अगर उपर उठता हुआ होगा, तो यह द इसा indifference curve downward sloping होगा, negative slope वाला होगा, अब यह चीज़, और भी यहीं पर समझ लीज़े आप, indifference curve दोस्तों, indifference curve दोस्तों, एक दूसरे को intersect नहीं करते हैं, कई बार सवाल यह पूछा गया है, तो थोड़ा सा concentration बना ये, कि अम मैं क्या कर रहा हूँ, मालो की 2 indifference curve दिये अब कह रहा है कि क्या 2 indifference curve एक दूसरे को cut कर सकते हैं, यह मालो indifference curve 1 है, और यह indifference curve 2 है, अब मालो e point पे cut कर रहा है, तो क्या यह ऐसे cut कर सकते हैं क्या, यहाँ पे हमने क्या लिया है, यहाँ पे हमने लिया है y community को, यहाँ पे हमने लिया है x community, उत्तर है कि नहीं, कभी 2 indifference curve intersect करी नहीं सकते हैं cut करी नहीं सकते हैं अब प्रस्न है कि 2 indifference curve एक दुस्थरे को cut क्यों नहीं कर सकते हैं अगर वो cut की है माल लो यहां पे तो क्या problem हाईगी एक line हम यहां पे खीच लेते हैं अब point E हो गया हमारे पास A हो गया और B हो गया देखिए, तीन बिंदू हमको मिल गए, इसको यहाँ मिला लो, और इसको यहाँ मिला लो, चुकि पहले indifference curve IC1 पर आज़ेगे, आप IC1 पर, IC1 पर दो बिंदू है, एक E बिंदू है और एक A बिंदू है, दोनों ही indifference curve IC1 पर है, indifference curve 2 पर भी दो curve है, एक E है और एक B है, इसका मतलब E बराबर क्या हो गया, B हो गया यहाँ पर, क्योंकि इस पर E है और यहाँ B भी है, और indifference curve के पतेग बिंदू, एक ही उप्योगताग दिखाते हैं, तो E बराबर B हो गया, तो चुकि आपको मैं पढ़ा चुका हूँ, उन्हें ट्रांजिविटी, तो E बराबर A और E बराबर B, इसका मतलब हो गया, A बराबर B, यही तो था ट्रांजिविटी में हमने पढ़ा, कि हमयशा क्या होगा a बराबर b और b बराबर c ये? तो a बराबर b होगा इसका मतलब a और b से जो उप्योगिता मिलेगी क्या आप लोग इसे सामत है? उत्तर है बिल्कूल गलत है, नहीं है हमयशा b की उप्योगिता a से जाद होगी क्यों? Y की यहां 4 unit ले रहा है लेकिन X की यहां कितनी ले रहा है? 3 और फिर 5 तो A पे जो उप्योगता है ना उसमें 4 unit Y और 3 unit X लेकिन B की उप्योगता देखो 4 unit Y लेकिन ये देखो बढ़ गया 5 unit इसलिए ये उप्योगता जादा होगे B से इसलिए A बराबर B नहीं होगा A बराबर B नहीं होगा तो इसका मतलब है कभी भी दो indifference का एक दुसरे को नहीं काटेंगे बढ़ा असान है यार इसमें क्या है? हलुआ है? थोड़ा सा ध्यान लगाओ एकदम से समझ में आ जाएगा तो ये दुसरे को काट नहीं सकते हैं अब थोड़ा सा आपको ये सीखना है थोड़ा सम्मझदार चीज़ बताओ मैं कि क्या कभी indifference curve क्या कभी indifference curve linear हो सकता है क्या? linear अब थोड़ा सा समझो यहाँ पे यहाँ पे जो बस्टूए है community वो दो तरह की हो सकती है दो तरह की एक क्या हो सकती है? परफेक्टली सब्स्टिट्ट मतलब पूर परति अस्थापन पूर परति अस्थापन और एक हो सकती है कम्प्लिमेंटरी परफेक्टली कम्प्लिमेंटरी मतलब पूरतया पूरक दो तरह की बस्तों के बात किये एक पूरता सब्स्टिटूट है और दूसरा क्या है पूरता पूरक है माल लीजिए कि आपके पास जो है दो पेन है एक सेलो का है और एक रेनाल्ड का है और दोनों लिखने के काम में आते हैं अगर मैं ऐसे बना दू तो यहाँ पे क्या है यहाँ पे क्या है एक्स और यह लीनियर बना दू तो क्या यह पॉसिवल है देखे इसका मतलब यह हुआ कि अगर मैं एक्स की वन यूनिट बरहाऊं एक एक यूनिट ऐसे बढ़ाता जाऊं एक एक unit ऐसे बढ़ाता जाओं, एक एक unit ऐसे बढ़ाता जाओं, तो जो y की काईया है, exact वो बरावर ही छोड़ रहा है, कम नहीं छोड़ रहा है, मतलब यहाँ पे जो marginal rate of substitution x far y है, वो गिर नहीं रहा है, वो इस्थीर है, जहां से सुनिएगा, इस्थीर है, और indifference curve ऐसे downward है linear है, उतरे सही है, अगर complete, अगर perfect substitute है, मतलब यहाँ पे pin है, pin वो रिनाल्ड का है, और एक pin है, सेलो है, तो देखो भाई, चाहे मुझे रिनाल्ड दे दो, चाहे सेलो दे दो, मैं एक दूसरे से substitute कर दूँगा, तो अगर perfectly substitute होगा, तो नोट कर लिए कई बारी जिया में होता है, क्योंकि वो ज्यादा Y को छोड़ता है, क्योंकि जब X को बनाता है, तो Y की मात्रा पहले ज्यादा, फिर कम छोड़ता है, मतलब घरता हुआ जाता है, लेकिन यहाँ पे चुकी utility X की बढ़ती जा रही है, और Y की तो कोई अंतर नहीं आ रहे है, क्योंकि एक ही अगर बस्तु पे पूरता पूरक है, जैसे मालो पेन है और रिफिल है, खुब ध्यान से सुनना, पेन है और दिखाए दे रहे हैं, पेन है और रिफिल है, मालो हमने यहाँ पेन लिया है, और यहाँ रिफिल लिया है, दो बस्तु है, और मैं कहा रहा हूँ दोनों से संतु यहाँ उपर आ जाओ उपर आ जाओ मतलब मेरे पास पेन तो एक ही है रिफिल दो हो गई तीन हो गई चार हो गई तो भाई यूटिलिटी तो बराबर रहेगी न क्योंकि पेन रिफिल से तो क्यों लिखोगे नहीं पेन भी डालना पड़ेगा तो इसी तरह इसलिए देखोग क्या कर लेगा एक ही तो है उसको आता है नहीं किसी को एक ही बेचारा पड़े रहेंगे तुमारे कंप्यूटर यहाँ पर कुछ नहीं काम होगा क्योंकि एक ही कंप्यूटर जाने वाला तो देखो ऐसे में जो इंडिफरेंस करब है वो लसेफ का बेटा हो जाता है लेकिन एक बार देखो PCS में दे रहा था तो उसमें बड़ा सांदार पसल पुछा था एल से अपना देके पॉइंट लिखा था तो पॉइंट भी सही है अगर मैं सिर्फ पॉइंट इसको बोल दूँ इस पॉइंट पर भी आप देखोगे अगर मैं बोल दूँ कि यह पॉइंट ह रहतायी हो सकता एल भी हो सकता जादा साओं व हो सकता जूइंट ओप विल्कुल से समझझागा क्यों कि देखो एक टाइप राइटर है एक टाइप राइटर है और एक एक TIMा लो हमारे पास कंप्यूटर है अगर कंप्यूटर के संख्या दो 4 6 हो गई लेकिक एकी इक ए कहा एल से भी सही होता है तो इस बात को आप अच्छे से समझ गए कि क्या है सिच्वेशन अब आईए दूसरी चीज को आपको मैं बताता हूं इसको समझने के बात अब आप हेडिंग डाल दीजिए बजट लाइन बजट रेखा क्या होता है थोड़ा सा जो है टेकनिकल है अब आपको मैं बताओंगा बजट लाइन के बारे में हेडिंग डालने जिए देभी और सजनो बजट लाइन क्या हेडिंग डालना है आपको बजट लाइन इसको हम बोलते हैं बजट रेखा बजट रेखा बजट र माल लिजे आपके पास 100 रुपय है और आप दो ही community खरीदना है X community और Y community माल लिजे X community है उसकी एक unit की जो price है वो कितना है 4 रुपया है और जो Y है उसकी एक unit की price है एक रुपया है एक रुपया बोध्याद से समझे कैसे budget line खरीजते है तो देखो अगर तुम्हारे 100 रुपया से सिर्फ मैं X ही खरीद लूँ तो तुम कितना X खरीद लोगे 25, 25 ही काई खरीद लोगे और अगर सिर्फ हम Y ही खरीद लें तो चुकि वो एक रुपय का एक unit है तो 100 unit खरीद लोगे या फिर तुम 100 रुपय से इन दोनों का combination खरीद सकते हो बस तो इन डिफरेंस कर खीचने का जो तरीका होता है सबसे पहले हम क्या ले लेते हैं यहाँ पर Y community यहाँ पर ले लेते हैं X अब Y की unit अगर मैं सिर्फ खरीद हो तो 100 unit खरीद सकता हो तो यहाँ ले लो 100 unit Y और अगर सिर्फ X की खरीद हो तो कितना होगा 25 unit तो यहाँ ले लो 25 unit X और इन दोनों को ऐसे आप मिला दो तो यह आपका आजाएगा budget रेखा क्यों अगर मैं पूरे 100 रुपे को खर्च कर दूँ Y के उपर तो मेरी 100 unit Y आ रही है और सिर्फ X पे खरीद हो तो कितनी unit आ रही है 25 unit आ रही है तो यह जो बन गया line यही है budget line budget line दिखाता है कि आप इस budget के प्रतेक line के प्रतेक बिंदू पे आप अपने सारे पैसे को खर्च कर दोगे X और Y पे और आपका जो money है पूरता ही ग्याश हो जाए बचेगा कुछ नहीं लेकिन आप इस budget line के बाहर चले जाओ मालुक के पॉइंट पे तो यह आपके लिए impossible है आप यहाँ जाए नहीं पाओगे क्योंकि आपके पास इतनी budget ही नहीं है इसके नीचे तुम आओगे तो तुम खरीद तो सकते हैं बंडल को लेकिन यहाँ पर जब खरीदोगे तो तुमारे पास पैसे बज़ जाएंगे budget तो यहाँ भी नहीं आना है आपको इसी लाइन पर आना है अब देखो क्या है चाहे तुम y की 100 unit खरीदो या x की 5 या फिर किसी combination को ले सकते हो like example एक combination हम ले रहे है मालो कि हमने 80 unit खरीद लिया इसका 80 unit यहाँ पर देखो 80 unit तो कितने रुपय खर्च हो गए 80 रुपय खर्च हो गए क्योंकि एक रुपय का तो बचा कितना हमारे पास अब बचा कितना हमारे पास 20 रुपया तो 20 रुपय में कितनी unit आएगी 5 unit तो यहाँ देखो आओ 5 आएगा तुमारा 5 unit अब देखो तो इसका मतलब चाहें अगर आप इस बिंदू पे आएं तब भी आपका सारा पैसा खर्च हो गया आपने 80 unit y का खरीद लिया और 5 unit आपने x का खरीद लिया इसी तरह से अगर मालो कि हम 20 unit खरीद लिया है किसका सिर्फ 20 unit मालो खरीद रहे हैं इसका 20 unit खरीद रहे हैं y का तो तुह पास कितने बच गया पैसे 20 unit तुमने खरीद असी बच गया तो असी बच गया तो असी में तुमको लेना है यह 4 unit का है तो कितना unit लोगे तो 4 से इसमें डिवाइट कर दो तो तुम 20 unit ले लोगे तो यहाँ पे आ जाएगा आपका 20 तो यह भी सही है यहाँ पे चाहे A बिंदु पे आ जाओ चाहे B बिंदु पे आ जाओ चाहे कोई एगर 60 यहाँ पे ले लो तो यहाँ पे कितना करोगे 10 unit कर लोगे तो बस किसी B बिंदु पे आ जाओ अगर आप इसके ऊपर जाते हो, तो आप इसको खरीद ही नहीं पाओगे, यह आपके budget के beyond है, इसके नीचे आओगे तो फीजिवल नहीं है, क्योंकि यह मानता है कि सारे पैसे को consumer खर्च कर देगा, बचाएगा, कुछ भी नहीं, इसलिए यह budget line ऐसे खीचा जाएगा, और इस और वाई के मुल्यों के अनुपात को यह दिखाता है, तो यह आपका concept budget line का clear होना चाहिए, अब एक चीज यहाँ पर बहुत जाड़ा important है, कि यह budget line जो है हमारा, को बच्छे से notes बनाते रहेगा बेटा, एक भी question बाहर आए गरे, एक भी प्रसन बाहर नहीं लोग पूछ प पताना है कि यह budget line बदलता कैसे है, तो हीटिंग डालो यह shift in budget line बजट लाई, budget line जो है यह बदलेगा कैसे, क्योंकि अगर इसके shifting आप नहीं सीखो गए न, तो फिर आपको समझे कुछ कुछ आ नहीं सीखे, तो अब आपको सीखना है, shifting of budget line, budget line shift कैसे होगा, क्या सीखना है? budget line की shifting सीखना है आपको तो heading डाल ले हैं आप लोग देवी और सजनो कि shifting आप budget line shifting तो budget line किसका shifting shifting in BL budget line में अब budget line में दो तरह से परिवत्तन हो सकता है या तो बस्तों की कीमते चेंज हो जाए बस्तों की कीमत में परिवत्तन आ जाए कीमत P में या तो ये बढ़ जाए या फिर ये घड़ जाए या फिर उब्हुकता के income में उसके I में चेंज हो जाए income या तो बढ़ जाए या तो घड़ जाए देखें there are two factors which affect the budget line number one the prices of product X and Y that we consume are change in consumer income अगर उसके income बढ़ जाए तो भी ये चेंज होएगा सबसे हम सिखते हैं कि how can budget line change by the change in price of goods that they consume जो वो consume कर रहे हैं अगर उन बस्तों के कीमतों में बदलाव आ गया तो कैसे ये change होगा ये देखो तुमारा मालो की budget line ये हमारा है ये PL budget line ये थोड़ा से इंपोर्टेंट है ये आपने दोस्तों PL है यहाँ पे हमारा X community है वहाँ पे Y community ये हमने budget line खीचा हुआ है और budget line के पत्ते एक बीन पर सारा पैसा हमारा खर्च हो जाएगा बचेगा कुछ नहीं अब सोचो कि X जो community है जो 4 रुपे में मिल लगी थी अगर उसस्ती हो जाए 2 रुपे में मिलने लगे तो तो तुम्हे एक से ज़्यादा खरी सकते हो तो दोस्तों जब community सस्ती हो जाएगी तो ये budget line ऐसे दाहिने के तरफ सिफ्ट होगा बहुत ध्यान से सोनो मतलब ये कैसे सिफ्ट हो गया यहां से यहां के तरफ सिफ्ट हो गया अगर ये community क्या हो गई सस्ती हो गई तो X के सस्ते होने पे ये जो budget line जो PL था वो PL1 हो गया और ये क्या हो गया राइट के तरफ सिफ्ट हो गया दाहिने के तरफ राइट वर्ड दाहिने के वो तरफ शिफ्ट हो गया और अगर यही यह 4 रूपया से 8 रूपया हो जाएगा तो यह बजट लाइन ऐसे शिफ्ट होगा लेफ्ट वर्ड देखी अब X बस्टू क्या हो जा रही है यह L2 हो जाएगा अब यह महंगी हो गई अब जो प्रस्ट पूछा जाता है कि अगर किसी वस्टू के कीमत में कमी आ गई तो कमी आ गई तो बजट राइन चेंज हो गई तो पूछता है कि क्या उसका ढ़ाल बदलेगा कि नहीं बदलेगा अब देखो सवाल पहले हम कोई कीमत नहीं था तो अब प्रस्ट है कि जो जो स्लोप है बजट लाइन का वो घट गया की बढ़ गया उत्तर इस घट गया देखो यहाँ पर 10 ठीटा आप निकाल लो यहाँ पर 10 ठीटा निकाल लो तो क्या हो गया? 10 ठीटा जो निकालोगे तो यह ढृieza धाल कम हो गया देखो बहुत ज़्यादा टेक्निकली में मैं आपको नहीं ले जाओ, बहुत आसान से समझा दूँगा, धाल क्या है भाई, ये तीन रेखाएं खीची गई है, ये वाली रेखा, PL2, PL, अब सब ज़्यादा धाल कौन है, कम धाल क्या है, आप जानते हैं, आप आते हैं धाल ज पहटती हैं, तो जो बजट लाइन है उसका धाल कम हो जाता है, लिख लो, 200 बार पूछा है, धाल कम हो जाएगा, 200 बार पूछा लिख लो, कि जब बस तु ये सस्ती है, तो बजट लगए दाहिन की तरफ शिफ्ट होगा, उसकी धाल कम हो जाएगी, और दूसरे, जब ये ये महंगी हो जाए, तो ये लेफ्ट वर्ड शिफ्ट होगी, उसकी धाल बढ़ जाएगी, मतलब जब बस तु महंगी होगी, तो धाल भी जादा होगा, धाल जादा होगा, किसका धाल, बजट लाइन का धाल जादा होगा, क्यों, यहाँ से आएगी, और देखो धाल होती है, बजट लाइन लेफ्ट वर्ड शिफ्ट होता है, उसका धाल कम होता है, जब बस तु महंगी होती है, तो धाल बढ़ता जाता है, लेफ्ट वर्ड शिफ्ट होता है, कितना असान है, है कि नहीं, बहुत असा तो यह जो बजट रेखा है, वो रिफ्ट वर्ड और र देखते हैं कि budget line किस तरीके से shift हो जाती है तो shift in budget line by income change अभी तक हमने बस्तों की कीमतों को change करा के budget रेखा में shifting को दिखाया था, अब हम आपको दिखाएंगे, कि किस तरीके से, किस तरीके से, यह क्या हमारा budget line, income change हो गया, मालो हमारा budget line है, यह हमारा क्या है? बजट लाइन है यह है बजट लाइन यह देखो अब मालो किसी यह है PL किसी कंजूमर की इंकम ही बढ़ गई अब यह कैसे चेंज होगा? जब बस्तु की कीमते घट रही थी बढ़ नही थी तो ऐसे चेंज हो रहा था, ओके न? बस्तु की कीमते जो घट इधर गया महंगी हो इधर है, तेकिन अगर इंकम चेंज होगी तो यह सीधे देखो ऐसे चेंज होगा, अब यह हो जाएगा P1, L1, जब आपकी आए बढ़ गई, आए बढ़ गई किसकी आए बढ़ गई, उपभोगता की आए बढ़ गई, उपभोगता की आए बढ़ गई, आए बढ़ गई मतलग, if consumer income increases, then the budget line shift rightward and the second, कि अगर उसकी income घट गई, तो यह leftward देखो budget line नीचे, क्योंकि अब वो अगर आपकी income बढ़ जाती है तो फिर देखो, यही चीज पुछा जाता जो budget रेखा है, इसका ढाल नहीं बढ़ लेगा, ढाल नहीं बढ़ लेगा कब नहीं बढ़ लेगा, जब आपकी आए बढ़ लेगी, तो ढाल नहीं बढ़ लेगा सिर्फ जो है घटी तो क्या होगा, लेफट वर्ड बाएं के तरफ सिफ्ट हो गया, इसका मतलब जो budget राइन है, वो दो तरीके से change हो सकता है बस तो किमेटों भी परिवतन से change हो सकता है और दूसरा ज़र चेंज हो सकता है यह आपके income से, तो income बढ़ी तो यह दाहीने के तरफ शिफ्ट हो गया क्योंकि income बढ़ने से हम combination ज़्यादा ले लेंगे यहाँ पर देखो, इस point पर आ गया है इस point पर थे, तो combination ज़्यादा हो गया अगर नीचे आओगे तो combination कम हो गया तो आए अगर आपकी घरती है तो तुम आते हो left के तरफ और आए बढ़ती है तो तुम जाते हो right के तरफ बस तो दो तरीके से और एक चीज़ जरू नोट करना कि आए बढ़ने पर ढ़ाल नहीं बदलेगा वहाँ देखे कीमतों में ढ़ाल बदल ले थी यहाँ पर ढ़ाल नहीं बदलेगा यह एक बहुत important fact है तो अब तक आपको मैंने यह बता दिया indifference curve क्या है weak ordering क्या है, strong ordering क्या है इसका exemption क्या है, indifference क्या होता है margin rate of substitution क्या होता है margin rate of substitution गिर्टा हुआ होता है प्रस यह indifference curve का slope होता है फिर उसकी business time क्या होती है कब जो है indifference curve जो है एक linear line में होगा कब एक point हो सकता है या else step का हो सकता है और budget रेखा क्या होती है budget रेखा हम बल्लाव किस तरह से होता है इतना आप जानने के बाद आप बहुत आसानी से मैं बता दूँगा कि indifference curve analysis से कैसे हिक्स और एलेन किसी consumer के equilibrium को दिखाते थे कि उपभोकता के संतुष्टी को कैसे दिखाने में वो सफल होते थे तो आईए दोस्तों अब हम बता रहे हैं कि किस तरीके से जो consumer है वो equilibrium में आएगा तो consumer equilibrium आपको चेक करने के लिए आपको दो चीजें बस चाहिए क्या चाहिए आपके पास दो चीजें चाहिए एक चीज चाहिए budget line और दूसरा चाहिए indifference curve का map देखे ये कई indifference curve बनाए गए है ये देखे ये देखे कई indifference curve ध्याद से सुने IC1, IC2, IC3, IC4 चार indifference curve और ये है PL हमारा budget रेखा ये है यहाँ पर X बस्ट यहाँ पर Y अब पुछा जा रहा है कि किस point पर consumer इक्लिविडियम में होगा अब देखो indifference curve क्या दिखाता है दो बस्टू के ऐसे combination को दिखाता है जहाँ भोगता हर जगा पर एक समान utility को पाता है तो इस देखिए और उपर वाला नदिमान बक ज़्यादा utility को दिखाएगा क्योंकि वहाँ पर बस्टू का combination ज़्यादा हो जाएगा और basic हमने एजमसन से लिए है कि combination पर ही उसका utility निवर करता है तो इसका मतलब जो higher है IC1 से ज़्यादा IC2 IC2 से ज़्यादा IC3 और IC4 पर उसके उपयुकता बढ़ रही है और यह है budget rent PL अब देखो बेटा जो सबसे बहतर situation है consumer के लिए point E है क्यों इस E point पर वो सबसे बड़े indifference curve पर है इस indifference curve उसके लिए सबसे बेटर है IC4 लेकि उसके पास budget ही नहीं है क्योंकि देखो budget तो यहीं तक है तो यह चाहते हुए भी ओ combination लेने ही पाएगा अगर आप इस point पर आ जाए IC2 पर तो IC2 पर आप देखिएगा उसका पैसा ही खर्च नहीं हो रहा है यहां भी पैस नहीं खर्च नहीं हो रहा है तो जिस point पर indifference curve उसका जो touch कर रहा अगर वो यहां पर आए तो यह भी उसका equilibrium नहीं है क्योंकि उससे better situation देखो उसके पास यहां पर है क्योंकि वो ज़्यादा उपयोगता वाले पर जा रहा है यहां पर देखे बेटर उसका सोचेशन नहीं क्योंकि इससे better utility उसको IC3 पर मिल ले है IC3, IC2 से better IC1 से better IC2, IC2 से better IC3, IC3 से better IC4 तो सबसे better है कि point E पर आजाए मतलब उपहोगता तब equilibrium में होगा कि जब indifference curve और जो आपका budget line है वो एक दुछरे को asperse कर रहे है मतलब tangent हो मतलब indifference curve पे जब budget line tangent हो asperse करे इसी point पे वो equilibrium में होगा तो इसका मतलब क्या होगा कि संतूलन में आप लिख सकते हो कि slope of IC slope of indifference curve is equal to slope of slope of budget line तो slope of indifference curve क्या होता है मैंने कहा कि slope of indifference curve होता है margin rate of substitution X for Y marginal utility X बटा marginal utility Y बराबर सोर्फ आप budget line क्या मैंने कहा कि P X बटा P Y तो यह देखिए यह होगा यही प्रसना आप से पुछा जाता है कि indifference curve में वो भोगता कव संतूलन में होगा जब indifference curve जो highest indifference curve है जो budget line को टच कर रहा है वहीं पर वो संतूलन में होगा और यहां indifference curve का जो slope है indifference curve का जो slope है वो budget line के slope के बराबर हो जाएगा और marginal utility of X marginal utility Y बराबर P X बटा P Y के बराबर होगा और यहीं पर यह क्या होगा margin rate of substitution भी होगा P Y यहीं पर वो भोगता संतूलन में होगा और दूसरा चीज यह है कि जहां संतूलन में होगा वो indifference curve क्या होना चाहिए यह जो है convex होना चाहिए यह कान के बने तो यह कोई बहुत important चीज़ नहीं है उसकी एक second जो होती है conditions होती है लेकिन यह जो है वो भोगता के संतूलन को आपको दिखा दिया गया indifference curve analysis दोरा तो पहला पार्ट जो indifference curve analysis का है दोस्तों हमने complete कर दिया जिसमें हमने दिखा आया कि किस तरीके से budget रेखा और budget रेखा और indifference curve के intersection के दवारा जहां tangent है वहीं पर consumer का equilibrium determine होता है next जो है इसका part है उस बहुत important है जिसमें मैं आपको income effect के बारे में substitution effect के बारे में बताऊँगा साथी मैं बताऊँगा कि किस तरीके से slaski का और hicks का method है जिससे हम price effect को income और substitution effect को अलग करते हैं तो ये video बहुत ज़्यादा important है कई बात देखिए नुर्स बनाईए और अच्छा करिए माता पीता का असिरवाद लेते रहिए पित भी पे सिर्फ वही हैं जो आपको असिरवाद मन से देते हैं उनका असिरवाद कभी जाय नहीं जाता है रोज उनका आदर करिए रोज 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 हासिरबात लेते रहें कुछ अच्छा करिये कुछ बड़ा करिये आईए कुछ अच्छा करते हैं आईए कुछ बड़ा करते हैं कुछ करके दिखाऊ कुछ बंद के दिखाऊ Thank you so much for watching दिग बिजए एकोनोमिका God Bless you नमस्कार दोस्तों मैं दिख्विजय सिंग आथ सब का बहुत स्वागत करता हूं दिख्विजय एकोनामिका में कैसे हैं आप लोग और कैसे चल लए है आपकी जीत की तैयारी कि दोस्तों क्या मैं audible हूं क्या आप लोग मुझे सब पहरा हैं या फिर नहीं Lives is clear अब कि आप लोग मुझे सुन पहरा हैं रहे हैं कि है आप लुट अल cass City अापलोग मुझे सुन पहर है थो कि गुड़ इवनिंग गुड़ इवनिंग है कि ऑडिवल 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 बहुत अच्छा चलिए आज हम एक इंपोर्टेंट टॉपिक पे चर्चा कर रहे थे बहुत से मेरे विवर्स हैं जो एंजल कर्व के बारे में जानना चाह रहे थे और उनकी क्वैरी जे थी कि ए बहुत ही एक बहुत ही जादा आपके डे टूडे लाइब से सब्मंधित एक इंपिरिकल इस्टेडी की चर्चा करेंगे जो की अर्णेट एंगल ने किया था और यह जर्मन के एक सांख्य की विद्ध थे यह जर्मन इस्टेटिसियन थे इन्होंने 1821 से लेके 1896 आप समझ स लगते हो ने देखा था कि जो लोगों का इंकम है और इंकम से जो उनका कंच्जूमर का जो भी हैं जो खर्च करते हैं उसकी प्रविर्थि क्या है तो यह बैक्स के लिए चेक करना चाहरा रहे थे empirical studies करना चाहते थे कि जो family की income increase होती है उनका budget बढ़ता है तो उनके different goods and services के उपर जो खर्च करते हैं वो किस अनुपात में change होता है तो आज कल आप देख रहे हो एक बहुत ही common सब्सक्राइब है कि आपकी income पिछले 10 साल में अगर आप देखोगे चाहें आप personal income की बात करिएगा क्या फिर individual income के अगर आप बात कर रहे हैं तो income में काफी बढ़ोत्री हुई है चाहें देश की income की लेबल पर बात कर लो या individual income में तो आप देखोगे जो आपके जो खर्चें हैं जो आपका जो income खर्च हो रहा है उसमें जो सबसे ज्यादा जो पूरसन आप खर्च कर रहा हो वह बैसिकली manufacturing goods and services के उपर कर रहे हो एजुकेशन के उपर कर रहे हो आप जो है tourism के उपर कर रहे हो ऐसे चीजहों के उपर खर्च कर रहे हो कि जो की manufacturing है बाकि जो यह से वाली चीजह हैं जैसे फूड़ ग्रेंस है उसके उपर हमारा और आपका खर्च उतना ज्यादा नहीं है जितना की एजुकेशन के उपर है टूरिजम के उपर है तो जो मैनिफ्यक्टर्ड चीजह हैं सब लोग आजकल ऐसे चीजों से घिरे हुए हैं जो बहुत ज़्य लाइक एक्जांपल मेरे सामने DSLR है आपके हाथ में जो एक PC है तो आपका जो खर्च है नो ज्यादा ऐसे चीजों के उपर हो रहा है जो की लग्जेरियस चीजह है तो इस तरह का इन्होंने एक इंपिरिकल इस्टेडी आप सोचो कितने पहले किया था इसको आप बोल सकते यह चीज इन्होंने इंपिरिकल इस्टेडीच की थी और कितना रेलेवेंट है कि आज भी हम इन चीजों का आध्यान कर रहा है tut खुल मिलाज्य cupcake फैमिली की इंकम इंक्रीज हो रही है तो जो प्रपोर्शन साफ इंकम है वो ज़्यादा खर्च होगा लक्जरियस चीजों के उपर मैंनी फाक्चरिंग गूर्शन सर्विसेज के उपर और जो निसेस्टीज वाली चीजे हैं जिससे हमारा जीवन चल ला है जो फुट ग्रें के अने ऊस्त पंप्रम और दूसरी सब्सक्राइब यहांसे समझएम jman कलते हैं झसको सही में जिल रहा बोल सकते हैं या बजसे आंजिल कर बोल सकते हो या बजसे से इंजिल कर बोल या फिर एंजिल कंजम्शन कर इसमें हम यह देखते हैं कि जो लेवल आफ इनकम है हमारी वो क्वांटिटी कितना पर्चेज कर रहे हैं डिफरेंट हमारे लेबल पे कितनी जो है क्वांटिटी परचेज की जाएगी खरीदी जाएगी यहां पर मैं इनकम और एक्सपेंडीचर के बीच एनलसिस नहीं कर रहा हूं मैं यहां जो संबंद देख रहा हूं वो लेवल आफ इनकम एंड क्वांटिटी परचेज जिन बस्तों के ऊपर मैं कंजूम करने वाला हूं उसके बीच अध्यान अगर कर रहा हूं अगर अध्यान आपका यह है कि लेव इनकम कर रहे हैं यहां पर देखो जो हम बात कर रहे हैं वो इनकम और कंजम्शन के बीच या फिर क्वांटिटी परचेज के बीच बात कर रहे हैं इसके अत्रिक्त आजकल जो एनलसिस कर रहे हैं एंजिल एक्सपेंडीचर कर ब के ऊपर बात कर रहे हैं वो देखते हैं कि बढ़ते हुए इंकम का जो खर्च है बस्तूओं के ऊपर यह क्या है इसका मतलब यह हाव दर रियल एक्सपेंडीचर वैरीज विट पर्चेज मतलब हम देखेंगे बस्तूओं की कीमत में उसके मात्राओं से जब आप बुड़ा करोगे तो वास्तवीक रूप से हम देख पाएंगे कि किस तरीके से खर्च बदलना है तो नार्मली जो आपके वहां से कोश्चन्स पूछा जाता है वह एंजिल कंजम्शन कर्ब से पू जिसको हम अखिक्स पूलेगे और दूसरा है इनजिल एक्सेंडीचर कर्व के बारे में जो इंकम और एक्सेंडीचर के बीच दिलेशन दिखाएगा और यह इन्कम एंड क्वांटिटीपा चेंज के बीच बस्तूओं की खरीदी गई मात्रा की भी संबन दिखाएगा इसक हो कि अगर ये किसी कंजूमर का बजट दिखाया 1000 2000 3000 इनकम कंजंशन कर भी ये दिखा रहा है क्या इनकम के बढ़ने पे पर पहले अगर आप इस इंकम और इस कंजम्शन को लेके एक कर्व ड्रा करो तो ये कर्व आपको होगा एंजील कर्व इसको हम बोलेंगे एंजील कर्व एंजील कर्व क्या दिखा रहा है अब मैंने यहां पे x-axis पे community x को रख लिया है और y-axis पे मैंने रखा हुआ है इंकम को ध्यान से समझेगा यहां जब हम इंकम कंजम्शन कर्व का सेडूल बना रहे होते हैं तो इसमें हम community y और community x को लेते हैं और यहां budget को दे रहा है और हम देख रहे हैं कि budget के change होने पे जो consumer है वो दोनों बस्तों के किन मातराओं को consume कर रहा है लेकिन जब हम income consumption कर्व से angel curve विड़्ड़ करेंगे जहां से सजिए डिराइब किसे कर रहे है एंजिल कर्व को हम income consumption कर्व से जब income consumption कर्व से angel कर्व हम डिराइब कर रहे हैं दोस्तों तो आप देखिए y axis पे हमने उसी income को रखा है देखिए यहां 1000 की budget line 2000 की 3000 की वर थाउजेंट की budget line 2000 की budget line और 3000 की budget line इसके according जो community X है यहां पर X1, X2 और Y और X3 consume हो रही है जिस तरीके से यहां पर आप R बिंदु पे equilibrium में थे, S बिंदु पे equilibrium थे, T बिंदु पे equilibrium इसी चीज को देखो हम R, S और T के माध्यम से यहां denote किये हैं मतलब कि अगर 1000 आपकी income है तो आप X1 community consume कर रहे हो जैसे कि यहां पर था, कि आप X1 community consume कर रहे है 1000 बजट पर, आप S consume कर रहे हो 2000 पर, 3000 पर आप T consume कर रहे हैं, यही चीज देखो income और consumption के बीच यहां पर एक हमने curve ड्रॉ किया है, जो दिखा रहा है कि different income पर आपका consumption कैसे change हो रहा है, तो यह है angel curve, अब income consumption कर रहे हैं, यह हो गया angel curve जो दिखा रहा है different income पर community का consumption कीस तरीके से change हो रहा है, अब देखो, अब यह angel curve नार्मल गुर्स के लिए है, या फिर यह angel curve इंफिरियर गुर्स के लिए है, या फिर यह angel curve लग्जरियस गुर्स के लिए है, यह depend करेगा कि इस angel curve का slope क्या है, एक इसे आप नार्मल गुर्स के लिए या नेसेश्टी के लिए angel curve बोलोगे, ध्यान से सुनिएगा क्यों, यह जो angel curve में खीचा हूँ, पहले चीज आप यह समझ लीजिए, कि यह जो angel curve खीचा गया है, वो positive slope का है, यह रिडात्मक धाल का नहीं है, पहले भी मैं आपको बता च चुका हूँ, कि अगर curve ऐसे खीचा जाए, इस तरीके से, तो यह तीनों का ढ़ाल, इस का ढ़ाल या इसका ढ़ाल, तीनों का ढ़ाल क्या है, positive है, अगर curve ऐसे खीच लिया जाए, demand curve के तरीके से, और इसके ऊपर दो अगर curve आप आरफित कर लोगे, तो यह تीनों ही निकेट यहां पर खिशना पड़ेगा टेंजेंट इसका टेंजेंट बढ़ल रहा है बढ़ने का मतलब यह हुआ कि income बढ़ने के साथ सास्त ज्यों ज्यों इसका income बढ़ना है त्यों तो उस बस्तूवों पे जो कि दी गई महात्रा है वह कम हो रही है इसका मतलब जो यह गुर्ट है वो नारमल या नेसेस्टी वाली गुर्ट है बहुत ध्यान से समझिएगा अगर अगर एंजल कर ऊसा है कि जो पॉजेटिव स्लोप का है पहले बात यह द्यान तो इसका स्लोप बढ़ रहा है इसका मतलब income बढ़ने इनकम जेव जेव बढ़ रहा है उस चीज के उपर आप खर्च तो कर रहे हो लेकिन खर्च का अनुपात पहले से कम हो रही इसका मतलब यह जो एंजिल कर्ब है वो नेसेस्टी या नार्मल गूर्स की एंजिल कर्व है तो यहां से हम समझ गए कि एंजिल कर्व को income कंजंशन कर्व से दिराइव कैसे करते हैं और साथी सार साथ इसका जो स्लोप है वो कैसे दिखाता है कि बस्तूवे किस नेचर की है यहां पर आप देखो positive स्लोप का इंजिल कर्व है लेकिन इसका स्लोप जो है वो बढ़ रहा है इनकम बढ़ने के साथ इस एक्स बस्तू पे जो खर्च है उसका जो कंजम्शन है बेसिकली वो कम हो रहा है इसलिए बस्तू नॉर्मल होगी या फिर नेसेस्टी वाली अनिवार और सकता की होगी अगर एंजल कर्व कुछ इस टाइब का बने यहां देखो यह जो था एंजल कर्व यह देखिए कनवेक्स था लेकिन यहां पर आप आप ने जो देख रहे हों एंजल कर्व यह कॉनकेव है और यह भी पॉजिटिव स्लोप वाला है लेकिन इंकम बढ़ने पे जो इसका स्लोप है वह घट रहा है अगर आप यहां से टेंजेंट खीच लो यहां पे टेंजेंट खीच वह यहां पर खीच यहां पर तो इसके उपर जो हमारा कंजमसन है इस वस्तू का उस जादा हो रहा है आप समझ सकते हो कि यह वस्तू होगी लक्जरियस लक्जरियस वस्तू है जिससे आपकी इंकम बढ़ेगी तो आप इंकम बढ़ने पर जादा भाग उसके उपर खर्ज करोगे तो यह जो एंजल कर्ब है वो एक तो और सदान रहेगा यह प्रस्नाइब से पूछा जा शकता है यहां पर जो मैंने दूसरा एंजिल क्या है यह बैक मेंड्डीम यह चलकर वे अब ज़ड़ा देखिए ये एंजिल कर बैकवार्ड बेंडिंग है और इसका स्लोप जो है आप देख रहे हो अब जो है डिमांड कर वाला निगेटिव हो गया अब यहां पर पोजेटिव स्लोप नहीं है यहां पर है निगेटिव का मतलब है देवियों और सजनों कि अगर इनकम बढ़ रही है तो इस बस तो को पहले एक्स वन करते थे कंजूम एक्सटू फिर एक्स त्री इसका मतलब इनकम बढ़ने के साथ इसके उपर जो खर्च है हमारा कंजम सन्हें बिसिकली वह कम होता जा रहा है इसलिए यह इनफीरियर गुट्स की जो है आपका ज इसलिए इसको हम बोलेंगे कि यह एंजिल कर इनफीरियर गुट्स के लिए है इसका जो स्लोप है ध्यान रखिएगा निगेटिव है निगेटिव है आप देखिए यहां डाउनवर्ड आप देख रहा है और निगेटिव इसको बैक्वार्ड बेंडिंग एंजिल कर भी आ कि बोल सकते हो आगे एक ही सामने आपका एक कर्म और यहां दिखाया गया है जहां पर दिखाया गया है कि आपकी इंकम wealth. से टू ठाउजहंद स्थ To Fellow Yo transit यह सब्याएं लहीं जो बस्तु का कंजमसन एंगेटिव रहीं आपकी 8000 लाइक ग्जामपल टाटा नमक बेस का नमक आप जो है गरीब हो अमीर हो अमबानी हो अडानी हो सब के वहां सब्जी में उतनी नमक पढ़ेगी टाटा नमक देस का नमक है उतना ही नमक डालते हैं हम लोग बिलकुल इमानदारी के साथ यह देखो आपके इंकम बढ़ने और घटे पे इसके उपर जो है किसी तरह का प्रभाव नहीं पड़ना यह लिए यह नूट्रल गुर्टस के लिए यहां पे नूट्रल गुर्टस के लिए capital को सो किया गया है इसका मतलाब अगर यह पूछा जाए कि अगर इंकम बढ़ने के साथ in a good जो है क्या हो रहा है इसका स्लोप आप बोलोगे तो इन्फाइनाइट स्लोप का है और यह जो है न्यूट्रल गुट्स के लिए एंजिल कर्ब होगा यहां पर आप देखिए एक ही डाइग्राम में मैंने बताया हुआ है यह भी सवाल बहुत पूछा जाता है आप देखो जो एंजिल कर्ब मैंने खीचा है तो यहां पर आप देखोगे एंजिल कर्ब खीचा हुआ है इसको आप ध्यान से समझेए यहां पर वाई एक्सिस पर इंकम लिया गया है जैसा कि प्रसना पूछ रही है सालिनी और यहां पर इसके एक से कमउनाटी एकस को हमने लिया हुआ है यहां पर देखोगे एसको इंकम के बढ़ने पर आपका कंजम्शन ज़्यादा बढ़रा है और उससे भी जादा कंजम्शन बढ़रा है तो तो ऐसे में A से B तक यह लग्चेरियस बस्टू के लिए दिखाएगा एंजिल कर्व जिसमें की इनकम इलाशिटी ग्रेटर दैन वन होगा अगर आप इसका इनकम इलाशिटी ले लो तो इनकम इलाशिटी क्या दिखाएगा कि इनकम में जतना चैंज़ हो रहा है उससे ज़ाढ़ा उसके चंजम संगे हो रहा तो इसका इनकम में उसका ऋनलाशिटी और ओर ए से बी तक यह लग्जरियस कमूरिटी के लिए एंजल करव है जितनी इंकम बढ़ रही है उससे ज्यादा इसके ऊपर वो कंजूम कर रहा है बी से सी तक अगर आप देखोगे तो एंजल करव पॉजेटिव ही सुलोप का है लेकिन इंकम जितनी बढ़ रही है उतना ज्यादा जो है कंजम्सन नहीं बढ़ रहा है कम पर लिए इसका मतलाब यह नार्मल या निश्यस्टी बस्तू के लिए कंजंशन करव और वी से सी तक जहां से समझ जिये गागा जो मैं बता रहा हूं यह से बी तक मैंने कहा यह से बी तक यह है यह आपके लग्जरियस प्रोड़क् लेकिर इनकम जितनी बढ़ रहे उससे कम बढ़ रहा है हमारा बस्तु एक्स का कंजम्शन इसका मतलब बी से सी तक यह जो है एंजल करव है यह है आवस्यक या समाने बस्तु के लिए या फिर अनिवारे बस्तु के लिए लेकिन आप देखते हो कि आफ्टर पॉइंट सी ये बैक्वर्ड बेंडिंग हो गया है इसका मतलब अभी इसका सुलोप नीगेटिव हो गया है दोस्तों नीगेटिव होने का मतलब आप समझ रहे हैं कि अगर मेरी इनकम इलाश्टि के अधार पर भी आप देख सकते हो कि इनकम इलाश्टि अनिवार या आवस्ट्यक बस्तूओं के लिए एक से जादा होगी जीरो से ज्यादा होगी और एक से कम होगी लेकिन अगर आप देख रहे हो लाश्ट में आपका सी से डी तक तो नीगेटिव आज रहे हो कि यहाँ पर एंजिल कर्ब के माध्यम से जो अर्नेट एंजिल थे वो दिखाना चाहते थे कि परिवारिक बजट बदलने पर इंकम बढ़ने पर जो कंजम्शन बदलेगा उसका बिहेवियर में जो चेंज आएगा वो डिफरेंट गूर्स एंस सर्विसेज के पर कैसा होगा इन्होंने लगबक साथ वर्सों का अध्यान लिया डेटा एनलसिस किया और इन्होंने यह बताया और जो कंक्लूजन दिया वह आज के डेट में उतना ही रिलिवेंट है जितना कि यह 90 के डिकेड में हुआ करता था आप देखो यह कब के इकनॉमिस्ट आप तरह सोचो इसको इसको बड़ा आश्चयर आपको लगेगा कि इनकी इस्टिडी कब से 1821 से लिके 1896 के बीच का अध्यान है तो यह उन्निश्वी सताब्दी का इस्टिडी बट आज भी कितना रिलिवेंट है कि आपकी इंकम जितना जादा बढ़ रही है आप जो है मुबा अध्यान है तो कितना जादा आपका इंकम चला जा रहा है लेकिन चावल डाल सब्जी निमिवा तरोई के उपर खर्च जो है आपका उस प्रकॉर्सन में नहीं वड़ता है तो इनका जो यह इस्टिडी था आज भी उतना ही रिलिवेंट था जितना की यह उन्निश्वी सत जिस्ते हैं जितना की यह पाले हुआ करता था तो इसके उपर कोश्चन भी बहुत पूछा जाता है तो मैं समझ रहा हूं कि आप लोग बहुत अच्छे से इसको आप लोग समझ गये होंगे कि क्या-क्या चीजे हैं क्या-क्या चीजे इंपोर्टेंट है और जो सबसे इसमें मैंने एक composite curve के माध्यम से बताया था कि किस तरीके से ये जो है angel curve जो है ये आपको मैंने draw किया है कि ये angel curve कि किस तरीके से इसका हो सकता है तो आप बहुत अच्छे से समझ गये होगे दोस्तों इसमें कुछ नहीं है आगर ये शुरू में ऐसा है A से लेके B तक और ज इंकम तुम्हारी बढ़ रही है बट उससे कम अगर तुम कर रहे हो तो यह आवस्ट्यक बस्तकों के लिए होगा और यह ही यह बैक बेंडिंग होगा यह जो है इन फिरियर गुर्स के लिए होगा तो इसके भी आदार पर आप देख सकते हो कि अगर इनकम इलासिटी ग्रेटर दैन वन है तो लगजरियस इनकम इलासिटी जीरो से ज्यादा और एक से कम है तो यह आवस्ट्यक या नेसेस्टी और अगर इसकी इनकम इलासिटी लेस दैन जीरो हो गई इसका मतलब इनकम बढ़ने पर आप कम उसके ऊपर खर्च कर रहे है तो यह हो गया आपकी आपकी क्या हो गई inferior goods के लिए एंजिल कर तो मुझे लगता है कि अब आपको inferior कर में inferior एंजिल कर में किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी आसानी से जो भी question आएंगे नेट जारप में किसी भी competitive exam में आप आसानी से कर सकते हो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली तो बस बहुत ही मन से बहुत ही बहुत ही लगन के साथ अपने study को कराते रहे करते रहे आपके जीवन में सबसे जो बड़ा काम है वह इस्टडी लेको आप युवा है और एक युवा की कई प्रियार्टी होती है आपको इसी समय खेलने में अच्छा लगता है आपको इसी समय मूवी देखने में अच्छा लगता है आपको आपको बाहर जाने में इसी समय अच्छा लगता है लेकिन यही आपका टाइम है कैरियर बनाने का अगर आप इस समय अपने प्रियार्टी म में जो available sources है Lucas क्या बोलता है rational expectation में rational expectation में बोलता है कि अगर जितने भी आपके पास available sources है वो previous year के हो या आने वाले सभी sources के अधार पर एक economic agent rationally expect करें तो वो सब कुछ समझ लेता है कि क्या होने वाला है आप एक rational agent हो economics की basic economic की basic conditions है adjustments है कि जो consumer है वो एक rational है अगर आप rational agent हो और आप rational expectation की आधार पर behave करो और जितने available sources है उससे data collect करो तो आप जानते हो कि यह जीवन के आपके जो चार साल है वो आपके आने वाले जीवन को निर्धारित करेंगे या तो आपके जीवन को बहुत उचायों पर लेके जाएंगे या फिर आपको बर्बाद कर देंगे तो एक rational agent क्या क्या decision लेगा आने वाले चार समय का fully utilize और पूरे जीवन को आनंद मैं बना देना एक respectful life देना लोग आपसे मिले उनको अच्छा लगे कि किसी से मिला है जब यह चार साल का समय आप बर्बाद कर लोगे आप अपने आप से अपने ही से नजर नहीं मिला पाओगे उठ नहीं पाओगे आपका self confidence धरातल पर जमीन पर गिदा हुआ दिखाएगा दोस्तों चार साल का समय अच्छा करो पूरे छमताओं का प्रियोग करो आपके अंदर एक प्रतिवा है उसी प्रतिवा को निकालने की आओ सकता है बहुत ऐसे लोग आए इनको लगता था कि मैं प्रतिवा साली करते हो जब आप कटिन परिश्रम करते हो तो बहुत बड़ा से बड़ा लक्ष छोटा लगने लगता है तो मैं सिर्फ आपसे इतना ही कह रहा हूं कि आप अपने ऊपर पूरा विस्वास करो और सबसे बहतर आप अपने बारे में judgment आप कर सकते हो आप कितना positive रूप से लग होगे और आप ही हो जो अपने आपको उन महान रूचाईयों पर लेके जाओगे जहांपर आपके माता-पिता जाने के इंतरा कर रहे हैं समय है अच्छा करो भी positive अच्छे लोगों से बिलो अच्छा सोचो खुछ रहो बश्कुराते रहो आओ कुछ अच्छा करते हैं आओ God bless you dear friend, good night.